को अट कि अच्वानिंग गूड्यल फूर्ट दिंग चलेघ। शुरू करते हैं पीटा तो ख़ल्या की तरह मैं आपको याद दिला दूँ अभी हम मैं इस चेप्टर का नाम है किमेश्टOP chasing वैदूर रसायन और इस चैप्टर में आल्रेडी हमने बहुत सारे चीजे कर ली हैं तो यहां मेशा की तरह चले मैं आपको एक बार याद दिला दूगे अब तक हम लोगों ने कौन कौन से टॉपिक कर लिया है और क्या होना बाकी है तो इस चैप्टर में अब तक जो टॉपिक पढ़ पहला जो टॉपिक है इलेक्ट्रोलाइसिस यह हमने पूरा कर लिया है पहला टॉपिक हमने पूरा कर लिया इसके अंदर इलेक्ट्रोलाइट क्या होता हो देखा था वैदुत अब घटन क्या होता हो देखा था और फराडे के दोनों नियम के बारे में पढ़ा था तो अब तक हम लोगों ने इस चैप्टर में इतना हिस्था कंप्रिट कर लिया है Tamil अब पिछले klas में पिछले क्सितर का हिस्था चुरू किया था और आपको याद होगा कि पिछले कलास में में इस हिस्थे में आपको आपको बता रहा था कि वैदूत रसायनिक सेल क्या होता है और आज बात करेंगे एमफ के बारे में वैदूत वहक बल के बारे में इलेक्ट्रो मोटीव फोर्स के बारे में तो चले फिर आज अकलास शुरू करते हैं बहुत इंपोर्टेंट होने वारा है आज अकलास तो स्पार यादे ना ना औरमल ट्रेंड से हटके जो बैट्री यह तो पताँ पर आपको पिछले कि बता चुका हूं अब ये क्या था इस instrument को इस विवस्था को हम electrochemical cell यानि कि वैदूत रसानिक cell कहते हैं और लाश्ट क्लास में मैंने आपको ये भी सिखाया था कि ये cell काम कैसे करता है ये battery काम कैसे करता है तो हमने क्या देखा था बेटा कि electron एक तरफ से निकल के दूसरे तरफ जाया करता था electron जो है वो एक बरतन से निकल के दूसरे बरतन में जाता था और electron लगातार गती करता था जिसके कारण वैदूत धारा परवाहित होने लगता था और इस circuit में electron flow करने लगते थे तो पिछले क्लास में हमनों ये सीखे थे कि ये जो वैद्दू तरह सायनिक सेल है, ये काम कैसे करता है इसको बनाते कैसे हैं, मैंने आपको बताया थे इसको बनाते कैसे हैं, इस बैटरी को बनाते हैं वक्त, बहुत सारी बाते हमें दिमाग में रखनी होती है जैसे की एक इलेक्ट्रोड विभाव क्या होता है तो मैंने आपको बताया था मैंने आपको बताया थे बिटा कि कोई भी इलेक्ट्रोड कोई भी इलेक्ट्रोड दो काम कर सकता है जैसे मालो मैंने यहाँ पर एक इलेक्ट्रोड ले लिया यहां पर मैंने फिर से एक इलेक्ट्रोड ले लिया तो मैंने आप लोगों को पिछले क्लास में बताया था मैंने आप लोगों को पिछले क्लास बताया था कि किसी भी इलेक्ट्रोड में दो तरह का शमता पाया जाता है दो तरह का विभाव पाया जाता है पहला या तो या तो ये इलेक्ट्रोड इलेक्ट्रोड ग्रहन करेगा तो किसी भी इलेक्ट्रोड के अंदर दो ही तरह की छमताएं पाय जाती है जिसमें से इलेक्ट्रोन दान करने वाले विभाव को छमता को हम आक्सी करन इलेक्ट्रोड विभाव कहते हैं याने की याने की आक्सीडेशन पोटेंशल कहते हैं यह मैं आपको पिछले क्लास से बता चुका हूँ और कोई भी इलेक्ट्रोड अगर इलेक्ट्रोड ग्रहन कर रहा है तो हम कहते हैं उसमें अपचयन इलेक्ट्रोड विभाव पाया जा रहा है याने कि इसमें पाया जा रहा है बेटा reduction potential क्या पाया जारा reduction potential तो अब तक अब तक हम लोगों ने यह समझ लिया कि एक electrode दो ही काम कर सकता है या तो वह इलेक्ट्रॉण करेगा या तो इलेट्रॉण करेगा इसके बाद इसके बाद हम लोगों ने मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड के बारे में पढ़ा था, क्या आप सब को याद है, हम लोगों ने इस तरह से एक हाइड्रोजन का इलेक्ट्रोड तयार किया था, मुझे उम्मीद है आप सब ने पिछला क्लास अटेंड किया है, इस तरह से हम हा यानि कि इसके अंदर आपको सब जगा एच प्लस एच प्लस आयन दिखाई देगा और यहाँ पर यहाँ पर अंदर यहाँ पर अंदर हम लोग हाइड्रोजन का गैस लेते हैं है ना तो यहाँ पर एच टू एच टू आपको दिखाई देगा तो यह जो इस्ट्रूमेट मैंन इसको हम लोग क्यों बनाए थे ताकि इसके मदद से इसके मदद से हम दूसरे इलेक्ट्रोडों का विभाव पता कर सके फिर आपको याद होगा कि एक बार हम लोगों ने एक बार हम लोगों ने जिन्क को इसके साथ जोड़ा था एक मिसा था हां तो आपको याद होगा कि हम लोगों ने जिन्क नाम के इलेक्ट्रोड को इस टेंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड के साथ जोड़ा था यानकी मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड के साथ जोड़ा था ये पिछले क्लास में जो कराया हूँ वही बता रहा हूँ बैटा कुछ नया नहीं है और एक बार हम लोगों ने कि इसको इसके साथ जोड़ा तो एक बार हम लोगों ने इसको जोड़ा था कॉपर इलेक्ट्रोट के साथ मैं उमीद करता हूं आप सब ने पिछला क्लास अटेंड किया होगा और यह जो मैं कर रहा हूं यह आपने पहले देखा हुआ अच्छा तो यह कॉपर था और याद है क्या हुआ था हम लोगों ने हम लोगों ने यहाँ पर वोल्ट मिटर लगाया तो नतीजा क्या आया था आप सब को याद होना चाहिए कि जब जीनक को हम लोगों ने स्टेंडर्रोजन इलेक्ट्रोड के साथ जोड़ा था तो वोल्ट मिटर में मान आ रहा था माइनस 0.76 बोल्ट और जब हम लोगों ने इस टेंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड को कॉपर के साथ जोड़ा तो वोल्ट मिटर में मान आ रहा था 0.34 वोल्ट और फिर मैंने आपको बताया था यह जो मान आप देख पा रहें इसका मतलब क्या है तो मैंने आपको बताया था बेटा मैंने आपको बताया था यह ज से दर्शाते हैं इस मान को E0 से दर्शाते हैं तो अभी अभी आपने क्या देखा कि मैंने जिंक का E0 निकाला कितना है बैटा माइनस 0.76 वोल्ट और फिर मैंने कॉपर का E0 का मान निकाला कितना है बैटा प्लस 0.34 वोल्ट और अब प्रस्ण ये उठता है कि मैंने कॉपर को और जिंक को जब इसके साथ जोड़ा किसके साथ मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड के साथ तो मुझे कुछ वैल्यू मिले इन्ही वैल्यूस को हम क्या बोलते हैं बैटा इलेक्ट्रोड विभाव का मान और जिस प्रकार मैंने जिंक को इसके साथ जोड़ा और उसका इलेक्ट्रोड विभाव का मान निकाला ठीक उसी प्रकार मैंने कॉपर को इसके साथ जोड़ा और इलेक्ट्रोड विभाव का मान निकाला ठीक उसी प्रकार एक बार ऐल्मुन लोगा, और सारे एलेक्टरोडों का ऐसा मान यानिकि value निकाल लोगा और जब मैं सभी एलेक्टरोडोडों का, एलेक्टरोड भीभाव का मान निकाल लोगा तो इसको बिलकुल सुंदर तरीके से एक systematic order में arrange कर दूगा जिससे एक स्रेडि बनके मेरे सामने आएगा और उस स्रेड़ी को हम क्या बोलते है बैटा वैद्दूतरसाइनिक स्रेड़ी यह हम यहां तक पिछले क्लास में पढ़ चुके हैं वैद्दूतरसाइनिक स्रेड़ी इसमें क्या होता है बैटा हम बहुत सारे तत्वों को उसके E-naught के मान के हिसाब से जब एक स्रेड़ी में उसे उतार देते हैं एक स्रेड़ी में उतार देते हैं तो वहाँ जो स्रेड़ी बनके तयार होता है बैटा उसी को हम क्या बोलते हैं वैद्दूतरसाइनिक स्रेड़ी जो दिखने में कुछ इस प्रकार का होता है यह देखिए पिछले क्लास में आपको दिखाया था मुझ अब यह देखो जैसे कि जिंक का जिंक का इनोट का मान 0.000-0.76 अभी लिखवाया था न मैंने अभी मैंने लिखवाया था यह देखो माइनस 0.76 लिखवाया हूँ न तो आप उसको यहाँ पर देख सकते हैं ठीक उसी प्रकार आप अगर उपर जाएंगे ओहो अगर आप ऊपर जाएंगे, तो आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर copper का copper का जो value है वो मिल जाएगा plus zero point three four यह देखोँ यहाँ पर copper का value है बेटा copper copper का value आपको मिलेगा क्या? plus zero point three four, three three है पर three four उसको लिखते हैं तो यह जो values आप देख पा रहे हैं यह value थोड़ा clear आपको नहीं दिख रहा होगा इसलिए आज मैंने क्या किया है मैंने अपने से यह सारे values लिख दिये हैं आपके सामने तो जितने value मैंने यहाँ पर लिखे हैं इतना आपको दिमाग में रखना यह याद नहीं कर करना है प्रश्ण में यह दिया रहता है प्रश्ण में यह दिया रहता है मैंने बस क्या किया यहां पर तो बहुत सारे तत्व हैं तो इतने सारे तत्वों के इन और फोकस नहीं करना है आपको इन तत्वों को ध्यान में रखना है याद रखिए यह आपको याद नहीं करना है यह आपको याद नहीं करना है इसके values प्रस्ट में दिये रहते हैं पर फिर भी आपको मैं एक request करूँगा आप इनको इतना practice करो इतना practice करो कि बस ये पता चल जाए कि इस Sreddy में कौन उपर है कौन नीचे है इस स्रेडी में कौन उपर है कौन नीचे जैसे मैं बोलूँगा ऐलमुनियम और मेगनिसियम तो हमेशा आपको ऐलमुनियम जो है वो नीचे और मेगनिसियम उपर मिलेगा अगर मैं आपसे कहूँगा lead और magnesium तो magnesium उपर और lead नीचे मिलेगा अगर मैं कहूँगा zinc और magnesium, magnesium उपर मिलेगा zinc नीचे मिलेगा अगर मैं कहूँगा copper और silver तो copper उपर और silver नीचे मिलेगा तो बस आप ऐसा थोड़ा practice करो कि आपके आँखों के सामने ये दिखने लग जा कि कौन सा तत्वा उपर हो सकता है कौन सा तत्वा नीचे हाला कि इन सभी values को याद नहीं करना है बस आप इनको लाइन से याद करना की कोशिस करो कि अगर आपके सामने दो तत्वा आ जाए तो बस आप थोड़ा कलपना करो और ये याद करो कि कौन सा तत्वा उपर में हो सकता है और कौन सा तत्वा नीचे में अगर आपको सिर्फ ये याद आ गया कि कौन उपर है कौन नीचे तो भी हमारा पूरा काम बन जाता है और उसके बावजूद अगर याद नेच कर पाओगे माल लो आपको याद नहीं आ रहा है कि कौन सा तत्व इस स्रेणी में उपर है और नीचे तो भी ज़्यादा फरक नहीं परेगा चिंता ना करें कि यह सब वैल्यू प्रश्ण में दिया रहता है यह सब वैल्यू जो है वह प्रश्ण में हमेशा दिया रहता है तो तत्व बहुत सारे थे पर मैंने कुछ वह तत्व यहाँ पर लिखे हुए है जो परशणों में जादा उपयोग में आते हैं तो पहले काम करों बेटा इसका स्क्रीनशॉट ले ले जिए फिर बताउगा इन सभी तत्वों के स्क्रीन शॉट यह फिर आगे बोढ़े डैंजें पर है तो कि इस्क्रीन शॉट ले लें थिक ठिक अब प्रस्व ये उठता है कि इन मानों का इन वैल्यूस का करना क्या है जो इलेक्टरोड विभौ के जो वैल्यूस दिख रहे हैं इन वैल्यूस का करना क्या है इन values का actually में करना क्या है 3.04 वोल्ट ये सब वोल्ट में रहता है तो आखिर इन सभी values को हमें करना क्या है जरा गौर से देखो बिटा लीथियम का सबसे छोटा value होता है फिर धीरे धीरे value बढ़ते जा रहा है सारे values negative है अचानक जब hydrogen में पहुंचते हैं तो hydrogen का E0 का value जो है वो 0 होता है और फिर धीरे-धीरे values positive होने लगते हैं देखो तो पूरे आवर तसारणी में सबसे छोटा इलेक्ट्रोड विभाव का मान होता है बटा लीथियम का इसको दिमाग में रखना और सबसे बड़ा जो इलेक्ट्रोड विभाव का मान होता है वो fluorine का होता है चलिए तो अब हम ये पता लगाते हैं कि ये जो मैंने values यहाँ पन लिखे हैं इनका उप्योग क्या है इनके साथ क्या करने वाले हैं तो अब एकदम गौर से सुनना बेटा आप इस वक्त ये जो इस्ट्रूमेंट देख रहे हैं इस इस्ट्रूमेंट को क्या कहा जाता है इस इस्ट्रूमेंट को बोलते हैं बेटा वैद्यूत रसायनिक सेल और कक्छा ग्यारवी में आपने ये पढ़ा था कि ये बैटरी बनता कैसे है और इसको बनाते वक्त कैसे किन-किन चीजों पर ध्यान रखना है और ये बैटरी काम कैसे करता है हाला कि पिछले क्लास में सिखा चुका हूँ तो पिछले क्लास में मैंने आपको ये सिखाया था कि क्योंकि ये बैटरी है ये बैटरी है तो ये बैटरी बनता कैसे है ये बैटरी काम कैसे करता है इसको बनाते वक्त किन किन बातों का ध्यान रखा जाए ये हमने पिछले क्लास से पढ़ा था और आज के क्लास में हम ये पढ़ेंगे कि अगर ये बैटरी है तो भाई कितने वोल्ट का है ये बैटरी क कितना वोल्ट पैदा करेगा ध्यान सुनना बेटा कोई भी बैटरी कितना वोल्ट पैदा करेगा उसी को उसी को कहते है बेटा एमफ कोई भी बैटरी कितना वोल्ट पैदा करेगा उसी को हम क्या बोलते है बेटा एमफ तो आज के क्लास में हम यह सीखने वाले हैं कि कोई भी बैटरी कितना वोल्ट पैदा करेगा उसे कैसे कैलकुलेट करते हैं तो एक साइंटिस्ट थे बैटा नर्ष्ट एक साइंटिस्ट है इसका हम नर्ष्ट रिक्वेशन पढ़ने वाले हैं नर्ष्ट रिक्वेशन पढ़ने वाले हैं हारा कि यह नर्ष्ट लिखा रहता है मेरे पास कोई बैटरी आ जाए तो मुझे तो पता है कि बैटरी का काम है बैटरी का काम है केमिकल्स के मदद से वैद्यूत उर्जा पैदा करना पर आज मैं यह सीखना चाहता हूं कि कोई भी बैटरी कोई भी बैटरी कितना वोल्ट पैदा कर सकता है वो कैसे पता लगता है तो मैंने कहा, आज ये क्लास में, हम ये सीखने वाले हैं, कि कोई भी बैटरी कितना वोल्ट पैदा करेगा, तो गौर सुना बैटा, कोई भी बैटरी कितना वोल्ट पैदा करेगा, उसी को हम लों EMF कहते हैं, इसका फुल फॉर्म होता है, Electro Motiv Force, लिख लो एक बारा प्लोग कॉपी में EMF का फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रो मोटी फोर्स वैदुत वाहक बल हाला कि इसके बारे में फिजिक्स में भी आप पढ़ेंगे मतलब अगर मैं आपको इसकी परिभाशा बताओ अगर मैं आपको EMF की परिभाशा बताओ तो आपको आपके एक्जाम में EMF की परिभाशा नहीं आएगा कोई आपको नहीं पूछे का EMF क्या होता है उसकी परिभाशा क्या है हाला कि उसका जो परिभाशा है वो बहुत पेचिदा है EMF का जो परिभाशा है वो बहुत पेचीदा है कहते हैं कि It is an electrical potential difference set up between two electrodes which is responsible for flow of current or flow of electron यह जो वैदुत वाहक बल होता है यह एक ऐसा बल है जो electron को एक electrode से दूसरे electrode तक लाने में मदब करता है यह जो वैदुत वाहक बल होता है यह एक ऐसा बल होता है जो electron को एक electrode से दूसरे electrode में आने के लिए मजबूर करता है पर फिर कहता हूँ इसके परिभाशा ज्यादा मतलब नहीं है आपको इसका परिभाशा physics में ज्यादा पूछा जाता है chemistry में इसके परिभाशा के ज्यादा उप्योग नहीं है इसलिए मैं हम ऐसा कहता हूँ चीजे को थोड़ा simple लेके चलते हैं अगर कोई आपसे पूछेगा EMF का मतलब क्या होता है बस आप एक ही बात बोल देना कोई भी battery कितना volt पैदा करेगा कोई भी battery कितना volt पैदा करेगा उसे को बोलते EMF आप सिर्फ कितना volt देना कोई भी battery कितना volt पैदा करेगा उसे को बोलते EMF और अब समय आ चुका है ये पता लगाने का कि कोई भी battery कितना volt पैदा करेगा उसके गढ़ना कैसे की जाती है वो कैसे calculate होता है तो कीसी भी बैटरी का EMF calculate करने के लिए आपको परना पड़ेगा बटा Nust equation एक scientist थे Nust नाम के उन्होंने बताया कीसी भी बैटरी का EMF हम theoretically कैसे calculate कर सकते हैं पर इस हिस्से में आने से पहले आप लोगों को ये जो मैंने स्रेडी बताया था ये जो मैंने वैदूत रसायनिक स्रेडी बताया था इसका उपयोग समझना पड़ेगा इसका आपको उपयोग समझना पड़ेगा इसका क्या मतलब होता है इस value का क्या उपयोग है याद रखना बेटा ये table आप याद नहीं कर पाओगे या बहुत मुश्किल सी आप कर पाओ मैं आपको न वैदूत रसायनिक स्रेडी का अनुप्रियोग बता रहा हूँ यानि की यूज बता रहा हूँ तो गौश सुनेंगे बेटा ऐसा कहा जाता है कि जो धातु जिसका E0 का value कम होगा वो हमेशा एनोड बनेगा और वो इलेक्ट्रॉन दान करेगा और कहलाएगा और कहलाएगा ऑक्सिडाइजिंग एजेंट यानि ऑक्सिकारक ऑक्सिकारक कहलाएगा और जिस तत्व का E0 का value ज्यादा होगा ज्यादा होगा ऐसे तत्व अक्सार कैथोड बनते हैं और वो हमेशा इलेक्ट्रॉन ग्रहन करते हैं ग्रहन करते हैं और यह कहलाते हैं अपच reducing agent कहलाते हैं बेटा reducing agent तो याद रखना आपको ये पता भी तो होना चाहिए न कि आखिर हमने E naught का मान निकाला उसका फायदा क्या है E naught के मान का फायदा क्या है तो गौर से सुनना बेटा जब भी आपके सामने दो तत्व आ जाए तो सभविक सी बात है किसी एक का E naught का मान चोटा होगा किसी एक का E naught का मान बड़ा होगा तो जिस भी तत्व का E naught का मान चोटा होगा वो हमेशा एनोड बनेगा वह हमेशा इलेक्ट्रॉन दान करेगा और वो जाना जाएगा ऑक्सी कारक के नाम पे और जिस तत्व का इनॉट के वैल्यू जादा होगा वह कैथोड कहलाएगा इलेक्ट्रॉन ग्रहन करेगा और वह अपचायक कहलाएगा फटाक से इसके स्क्रीन शॉट लीजिए फिर मैं आगे बढ़ता हूं बेटा अब मत ध्यान दीजिए अगर आप पढ़ने आया हो कोई कुछ भी कमेंट करें उधर मत ध्यान दीजिए आप यहां जो चल रहा है प्लीज उस पर फोकस कीजिए ठीक है हाँ तो चलो अब यह जो मैं लिख आप्टिस्ट ने कैसे किसी इलेक्ट्रोड का विभाव निकालना सिखाया तो उन्होंने एक सूत्र दिया इन्होंने एक सूत्र दिया बैटा गौर सुनेंगे यहां पर इन्होंने एक सूत्र दिया सूत्र था इमफ निकालने का इनौट ऑफ कैथोड माइनस इनौट ऑफ एनोड माइनस आर टी अपान एन एफ नेचरल लॉग एनोड का सांधरता बटे कैथोर्ड का सांधरता कि अपर एक इस त्र दिया गया ये सूधर ननिश्ट द्वारा दिया गया और इस सूधर के माध्याम से पता कर सकते हो की सीपी बैटरी के एम एफ कैसे पता करते हैं तो यहां सुरेंगे इसे सूधर को अगे कुछ इस प्रकार से लिखते हैं बेटा यह EMF है, हाँ, EMF यह क्या लिखा है, E not of cathode minus E not of anode मैं आपको बता दू बेटा, R यहाँ जो R है, वो gas इस्थरांग है और आपको याद होगा, gas इस्थरांग क्या होता है 8.314 Joule per Kelvin Joule per Kelvin अभी 1 काई नहीं लिख रहा हूँ मैं Joule per Kelvin Topman, जब भी आप किसी बैटरी का EMF निकालते हैं, तो Topman को इस्टेंडर्ड लेके चलते हैं यानि कि Topman का वैल्यू होता है 298 Kelvin 298 Kelvin, N क्या है, बताऊंगा F, F मतलब फराडे इस्थरांग फराडे इस्थरांग कितना होता है, बेटा LN लिखा है, बेटा, LN LN, LN का मतलब होता है Natural Log, आप छोटे क्लास से पढ़े होंगे Log के बारे में, LN का मतलब होता है Natural Log, और जब Natural Log को Log Base 10 में करनमट करते हैं Natural Log को जब Log लिखते हैं तो गुड़ा करना पड़ता है 2.303 तो ऐसे में, जो Natural Log है वो लोग बन जाता है, आगे बढ़ते हैं इधर क्या लिखा है, बेटा इधर क्या लिखा है, ऊपर में लिखा है एनोड का सांधरता, इसको हमनों बोलते हैं बेटा, एनोडिक कंसंट्रेशन थोड़ा इंगलीज शब्दों का प्रयोक कर रहा हूं है एनोड का सांधरता, यान की एनोडिक कंसंट्रेशन कैथोड का सांधरता, यान की कैथोडिक कंसंट्रेशन लीजिए, यह सूतर बन के तयार हो गया अब इसको हल करते हैं, बेटा यहाँ देखना इनोड औफ तोड मैनस इनोड औफ एनोड तोड मैनस 0.0591 अगर आप अगर आप इतने हिस्से को हल करोगे तो आएगे बेटा 0.0591 आएगा नीचे में एन लिखा हुआ है एन लिखा हुआ है, आगे बरते हैं लॉग उपर में क्या है एनोड का सांधरता, याने कि एनोडिक कंसंट्रेशन, नीचे है कैथोड का सांधरता, याने कैथोडिक कंसंट्रेशन, और लिजिए, ये एक फॉर्मूला बनके तयार हो गया है, और अब इसी फॉर्मूला के मदद से, इसी फॉर्मूला के मदद से, आप किसी भी बैटरी का इमफ निकाल सकते हैं, अब यह formula यूज कैसे होता है, देखने में शुरू में यह बड़ा पेज चीदा दिखता है, बेटा, जब शुरू शुरू में देखोगे ना, तो यह बड़ा अजीब सा लगता है, पर यह बहुत आसान है, इस सूतर का प्रयोक करना बहुत आसान है, म कि यह सूत्र कैसे प्रयोग करते बताऊंगा भी आपको मैं कि लिख लिया कि पाड़ रहा हूं बैटा अभिशेक तिवारी जी कि पर आम तोर पर आप लोग आपास में बात करते रहते हैं में आपकी बाते क्या पढ़ूं कि नहीं बिल्कुल कमेंट पढ़ता हूं मैं जो संभाव है मैं उसका जवाब भी देता हूं आगे बढ़ते हैं चलिए अब इस सूतर का प्रेयोक कैसे करना बहुत मज़ेदार है ध्या सुनना तो चलिए अब मैं आपके सामने क्या करने वाला हूं अब मैं आपके सामने एक मिनट अब मैं आपके सामने यह बैटरी अब मैं आपके सामने अलग अलग तरह का अलग अलग तरह का बैटरी बनाने वाला हूं और उस को बताने जा रहा हूं कि इस सूत्र के माध्यम से हम किसी भी बैटरी का कैसे एमेफ निकालेंगे तो अब चलिए आगे बढ़ते हैं तो अब मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे किसी बैटरी का एमेफ निकालते हैं एक दम गौर सुनना चले सुरुवात करते हैं सुरुवा तो अब मैं आपको जिंक और कॉपर के बने हुए बैटरी का EMF निकाल के बताऊंगा सबसे पहले आपको चाहिए यहां लिखा है मैंने जिंक का E0 कमान क्या होता है माइनस 0.74 और कॉपर का E0 कमान क्या होता है प्लस 0.34 इसका वैल्यू प्रस्ट निमें दिया रहेगा तो E0 कमान जिंक का है बाइनस 0.76 वोल्ट और इसका है बैटा प्लस 0.34 वोल्ट और सबसे पहले आप क्या करेंगे याद रखे मैं आपको सिखाना जा रहा हूँ कि किसी बैटरी का EMF कैसे कैलकुलेट करते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना है यह जो E0 का मान है उसको ध्यान से देखो और यह पता करो कि जिंक और कॉपर में से कौन एनोड बनेगा कौन कैथोड बनेगा तो बेटा अब भी अभी मैंने आपको सिखाया है कि जिसका E0 का वैलू छोटा होता है वो एनोड बनता है जिसका E0 का वैलू छोटा होगा वो एनोड बनेगा और इलेक्टरौन दान करेगा और copper का E naught के value बड़ा है बड़ा है इसलिए बेटा ये cathode बनेगा और electron ग्रहंड करेगा तो जैसे ही आपके सामने दो तत्व आ जाएं तो सबसे पहले आपको ये पहचानना होता है कौन cathode बनेगा कौन anode बनेगा अब इसके बाद अब इसके बाद क्या करना है चलिए एक एक करके चीजों को समझते हैं सबसे पहले सबसे पहले हम यहां बनाएंगे डाइगराम सबसे पहले हम लोग बनाएंगे डाइगराम डाइगराम कैसे बनाएंगे यहां देखो यह मैंने दो बरतन ले लिया इन दो बरतन के अंदर दो इलेक्ट्रोड लिये जाएंगे गौर से समझेगा बहुत इंपॉर्टेंट इसका निमेरिकल बहुत घुमा हूँ आता है है तो बेटा अब भी अभी सिखा हूँ मैं जिसका इन ओड का मान छोटा होता है वह एनोड बनेगा याने की जिंक एनोड बनेगा और मैं आपको पिछले क्लास में यह भी सिखा चुका हूं कि चित्र बनाते समय हमेशा एनोड को लेफ्ट में लेते हैं और कैथोड को और कैथोड को राइट में रहना है और कॉपर राइट में कैथोड है तो यहां पर कॉपर को लेना है तो क्या समझे यह कौन सा इलेक्ट्रोड जल्दी बताओ जिंक और कौन सा इलेक्ट्रोड बेटा कॉपर तो लीजे डाइगराम बन के तयार हो गया तो सबसे पहले आप पर पहले आप चित्र बनाना है अब सुनों अब सुनों अब समय आ चुका है यहां पर विलियन कौन सा लेना है यहां पर मुझे विलियन कौन सा लेना अब यह सबसे important बात है तो याद रखना जो भी इलेक्ट्रोड आप solution में डुबाओगे आप जो भी इलेक्ट्रोड solution में डुबाओगे बेटा उस solution में उसी इलेक्ट्रोड का विलियन लेना है आपको एक बच्चा कहरा है सर यह तो देख कि हम बता सकते हैं कौन कैथोड़ कौन ऑनोड है बेटा जिंक और कॉपर का यह जो बैटरी है आपने पहले बनाया है पर जब नया बैटरी आएगा तब थोड़ा फ़स सकते हैं इसलिए पहला उदारन मैंने वह वाला लिया है जो आपने पहले पढ़ा है इसलिए अपको लग रहा होगा है तो आसानी से पता चल जा रहा है कौन लेफ्ट में होगा कौन राइट में होगा थोड़ा सा अभी जब एक्जामपल बदले जैसे कि जिंक सलफेट जिंक कार्बोनेट या जिंक क्लोराइड या जिंक नाइट्रेट तो बस इतना याद रखना बेटा जो भी इलेक्ट्रोड आप डूबाएंगे अंदर उसी का विल्लियन लेना है अगर जिंक डूबाएंगे तो जिंक कार्बोनेट जिंक एसिटेट जिंग क्लोराइड, जिंग ब्रोमाइड, जिंग कार्बोनेट, जिंग नाइटरेट बस जिंग का बना होना चाहिए और अगर कॉपर को डुबाए हो तो बैटा कॉपर को जिस विल्लियन में डुबाओगे अंदर कॉपर का बना हुआ ही विल्लियन होना चाहिए यसे कॉपर कोई भी विल्यान ले सकते हैं अगर जिंक का कोई भी विल्यान ले सकते हैं मतब शायद इन सबका कोई रोल नहीं है इन सबका कोई महत्वन नहीं है इन सबका कोई महत्वन नहीं है अगर मैंने कह दिया कि जिंक का बना हुआ कोई भी लेक्ट्रोड ले सकते हैं तो इससे यही को ऐसे याद रखना है कि जो भी इलेक्ट्रोड डुबाओगे अंदर उसी का आयन होना चाहिए जो भी इलेक्ट्रोड डुबाओगे अंदर उसी का आयन होना चाहिए और बेटा क्योंकि एक विलियन है क्योंकि एक विलियन है और यह एनोड कहला रहा है यह एक विलियन है औ उसी के सांधरता को आप एनोड का सांधरता कहेंगे याने की एनोडिक कंसंट्रेशन कहेंगे और राइट वाले विलियन का जो सांधरता दिया होगा उसे आप कैथोड का सांधरता कहेंगे याने की कैथोडिक कंसंट्रेशन कहेंगे तो याद रखना लेफ्ट वाले बरतन मे जो आपने विल्यन लिया है उसके सांधरता को एनोडिक सांधरता बोलते हैं और राइट वाले बरतन में जो विल्यन लिया हो उसके सांधरता को कैथोडिक सांधरता बोलते हैं अच्छा यह हो गया पहला काम अभी आपने क्या निक बनाया डाइगराम बनाया चलो आगे बरत लिखना तो सबसे पहले क्या करते हैं चीतर बनाते हैं फिर सेल रियक्षन लिखते हैं शेल रियक्षन तो बेटा सेल रियक्षन का मतलब होता है रियक्षन लिख के बताओ रियक्षन लिख के बताओ कि इन दोनों में से कौन दान करेगा और कौन गरहन करेगा तो बेटा यह मैं लिख चुका हूँ कि जिंक दान करने वाला और कॉपर ग्रहन करने वाला तो अब आपको रियक्षन लिख के बताना पड़ेगा कि हाँ देखो जिंक जो है जिंक जो है वो दान करेगा और कॉपर ग्रहन करेगा तो ग्रहन करते वक्त कॉपर का अभिक्रिया कैसे लिखते ह देखो यह कौपर की अभिक्रिय और मैं आप सब को यह बता चुका हूं कि हमेशा थोस अवस्था वाले तत्व को अब चलो ये इलेक्ट्रोन और ये इलेक्ट्रोन कट गया है बेटा क्या बचा बोलो तो Zn प्लस Cu2 प्लस gives Zn2 प्लस प्लस Cu लीजिए ये जो लिखाउन बेटा इसे को बोलते हैं Cell Reaction लिखना इसे को बोलते हैं Cell Reaction लिखना अब अगला काम आपको क्या करना है अब आपको क्या करना है अब आपको लेना है बेटा एन कमान एन कमान एन क्या है तो अभी कुछ देर पहले जो मैंने सूत्र बताया था इस सूत्र में यहां एन लिखा है इस सूत्र में यहां पर एन लिखा है तो बेटा यह जो एन होता है इसको सबसे ध्यान समझना यह जो और right side में गया बेटा N का मतलब होता है कितने electron anode से निकल के cathode में जाएंगे तो आप साफ साफ देख सकते हैं कि anode में 2 electron निकला और cathode में 2 electron गरहन हुआ तो N का मान होगा बेटा 2 इस सूतर में N का मान क्या होगा 2 तो N का मान होता है कितना electron निकला और कितना electron गरहन हुआ तो आप देखो आपने यहाँ दो-दो electron काटा है तो यह जो हम electron काटते हैं उसी को N का मान कहते हैं तो N का मान होगा 2 अब आगे बरते हैं अब अगला काम है cell cell representation करना यह और important है अब अगला है बटा cell representation करना cell representation का मतलब होता है अब आपको यह बताना है कि anode में क्या बदलाव आ रहा है और cathode में क्या बदलाव आ रहा है तो cell representation का मतलब होता है बेटा आपको लिखना है anode anode के बदलाव को double slash इस तरफ लिखना है बेटा cathode के बदलाव को कैथोड के बदलाओ को तो अब जड़ा गौर से सुनना जल्दी से बताओ जल्दी से बताओ बेटा ये एनोड है कोई मुझे बताएगा एनोड में क्या बदलाओ हो रहा है एनोड में कौन किसमें बदल रहा है आपको दिख रहा होगा एनोड में जिंक बन रहा है बेटा जिंक आयन है नँ जिंक बना जिंक आयन जिंक बना जिंक आयन और जल्दी बताओ कैथोड में क्या बदलाव आ रहा है कैथोड में क्या बदलाव आ रहा है कैथोड में कौपर आयन बन रहा है और अब आखरी काम है बेटा अब यहाँ पर आखरी काम है पाँचवा काम इमफ निकालेंगे अब इमफ कैसे निकलता है वो देखेंगे यह स्टेप वाइस स्टेप आपको एक्जाम में लिखना है अगर इक्जाम में कोशन आया कि जिंक और कॉपर का जो बैटरी होता है चलो उसका इमफ निकालो तो जैसे मैं लिख रहा हूँ ऐसे ही आपको लिखना होगा पहले स्क्रीन शॉट लो फिर मैं इमफ कैसे निकालते हैं बताओंगो बेटा इसक्रीन शॉट लेंगे इसका इसक स्क्रीन साफ दिखाई नहीं दे रहा है अच्छा चले काम करते हैं थोड़ा सा मैं स्क्रीन को बड़ा कर देता हूं होफुली आपको दिख जाएगा लो बेटा फटाक से स्क्रीन शॉट ले लो फिर मैं इसको और छोटा करने वाला हूं गुद मॉर्निंग चलो अब मैं आ अब से इंपॉर्टेंट हिस्से में आते हैं अब समय आ चुका है क्या निकालने का बेटा यह मैं अब यह मैं कैसे निकालेंगे तो अभी अभी मैंने सूत्र लिखवाया था आपको यह मैं एक्वल टू इनॉट अफ कैथोड इनॉट अफ एनोड 0.0591 बटा एन लॉग एन नोड का कंसेंट्रेशन कैथोड का कंसेंट्रेशन अब चलो इस सूत्र का प्रयोक कैसे करेंगे सुना थ्यां से सुनेंगे ध्यां से हाजी तो अब यह बताओ सबसे पहले आप मुझे बताओ बेटा कॉपर और जिंग मैं से एनोड कौन था कॉपर और जिंग मैं से एनोड कौन था जिंक करेक्ट तो बेटा यहाँ पर E not का मान किसका रखेंगे जिंक का करेक्ट और यहाँ पर E not का मान किसका रखेंगे बेटा कॉपर का करेक्ट आगे बढ़ते हैं भई अब माइनस 0.0591 एन कमान कितना था 2 तो एन कमान हो जाएगा 2 आगे बढ़ते हैं बेटा अब जल्दी से बताओ अनोड का सांधरता अनोड कौन है बेटा अनोड कौन है जिंक तो हम जिंक आयन के सांधरता को यहाँ पर रखेंगे और cathode कौन है copper तो copper आयन के सांधरता को यहाँ पर रखेंगे यहाँ पर रखें copper आयन के सांधरता को अब चलो value put up करें आगे बढ़ते हैं अब emf जल्दी बताओ zinc का e0 कमान कितना है zinc का e0 कमान कितना है minus 0.76 copper का e0 कमान कितना है plus 0.34 आगे बढ़ते हैं 0.0591 0.0591 बटे 2 अब बस बेता आपको ध्यान देना है कि zinc आयन का सांधरता और copper आयन का सांधरता एक्जाम में दिया रहेगा याद रखना सांधरता का मान हमेशा प्रश्ण में दिया होता है कुछ देर के लिए चलो मान लेते हैं जिंक आयन का सांधरता 0.01 M है और copper आयन का सांधरता 0.001 M है तो याद रखना सांधरता का मान हमेशा दिया होगा सांधरता का मान हमेशा दिया रहता है बस उसको पूट अप कर दो तो पूट अप करें पूट अप करें 0.001 बस अब इसको हल करना है अब इसको हल करना है अपने आप आपको EMF कमान पता चल जाएगा तो याद रखना इस सूत्र में बेटा इस सूत्र में इनौट का मान दिया रहेगा, सांधरता का मान भी दिया रहेगा, सब चीज तो दिया हुआ है, इनौट का मान परश्ण में दिया रहेगा, सांधरता का मान परश्ण में दिया रहेगा, बस आपको N निकालने आना चाहिए, और एक और चीज, लॉग, लॉग, तो क्या आप ल प्रश्ण को पूरा आगे हल कैसे करते हैं अभी अभी मेन मुद्दा है कि हम हम इसको देखके इसको देखके वहां तक पहुंच सके तो अभी मैं आपको यह सिखा रहा हूं कि किसी दो तत्व को देखके सिर्फ दो तत्वों को देखके सिर्फ दो तत्वों को देखके यह सार चीजों को systematically नहीं समझें के परिशानी हो जाएगी तो यह कैसे हल करते हैं मैं बताऊंगा फटाक्सिस का स्क्रीन शॉट लीज़े प्लीज लॉग मैं सिखाऊंगा बेटा चिंता ना करें अगले क्लास में सब लोग अपने बगल में रखना अगले क्लास में हर कोई लॉग टेबल अपने बगल में रखेंगे आप कोई भी पुस्तक खोलना पुस्तक के आखरी में लॉग टेबल मिल जाएगा तो लॉग टेबल कैसे कि युजिए मैं आपको अगले क्लास में शिखाऊँगा तो लॉक्त साथ में ले येगा चलो कि ariya sing कि क्या आपने सकी स्कृणिशॉट ले लिया है अब दूसरा उक्जांपल देखोगे clear हो जाएगा यह पहला example है दूसरा example देखते ही clear हो जाएगा screenshot ले लो बेटा इसका बस चीक है कौन से book में है log बेटा physics के पूस्ता के पीछे देख लो या chemistry के पूस्ता के पीछे खोलोगे तो आपको lock table मिल जाएगा चलो अब मैं आपको यह पहला example था जिंक और copper का चलो अब मैं आपको दूसरा example दिखाता हूँ भई जरा गौर से सुनियेगा अब आपके सामने दूसरा example आ रहा है बेटा यह लो अब दूसरा example है मान लो copper और silver का बना हुआ battery किसी ने बोला copper और silver के बने हुए battery का EMF निकालो कैसे निकालोगे चलो स्टाट करें स्टाट करें तो आपको इनौट का मान copper का दिया रहेगा मैं बता दू यह होता है बटा प्लस 0.34 वोल्ट आपको इनौट का मान silver का प्रश्ण में दिया रहेगा प्लस 0.80 वोल्ट बस इतना आपको दिया रहेगा अब इसी से आपको पूरा कहानी आगे ले जाना है चलो ले जाते हैं बटा सबसे पहले क्या पता करना है सबसे पहले यह पता करना है कि इन में एनोड कोन है सबसे पहले पहला काम क्या करेंगे सबसे पहले डाइग्राम बनाएंगे डाइग्राम कैसे बनाएंगे यह देखो मैंने दो बरतन ले लिया इसके अंदर दो इलेक्ट्रोड ले लिये उसके बाद बाहर मैंने इसको एक सर्कीट से जोड दिया बीच में लवन से तू लगा यह जो भी इलेक्ट्रोड लोग नीचे उसी का विल्यन लेंगे तो इहां पर इसका जो सांधरता दिया होगा उसी को बोलेंगे एनोड का सांधरता और इसका जो सांध्रता दिया रहेगा, उसी को बोलेंगे कैफोड का सांध्रता, कुछ देर के लिए मान लेते हैं, कि इसका वैल्यू दिया है 0, इसको ऐसे लिख लेते हैं ॢटीक है? मान लो मान लो इसका सांध्रता दिया है बटटा, 10 to the power minus 2m और इसका सांधरता दिया है 10 to the power minus 3m यह सांधरता का मान है copper का और silver का लीजे diagram हमने बना लिया यह पहला काम था अब दूसरा काम अब चल के दूसरे काम में दूसरा काम क्या था याद दिलाएंगे दूसरा था cell reaction तो अब हम कॉपर को यहां देख के बता रहे हो copper दान करेगा silver ग्रहन करेगा लीजिए copper को दान करवाओ जब copper दान करेगा तो यह reaction लिखेंगे ऐसा और silver ग्रहन करेगा तो यह थोड़ा समय आपको यहां कुछ बताना चाहता हूं कि Тем का वेलेंसी होताहे हुआन करेगा और अगर सिल्वर की बात करें, तो सिल्वर का वेलेंसी होता है बेटा वन, तो जब भी सिल्वर दान करेगा, तो एक दान करेगा, और अगर ग्रहन करना हुआ, तो एक ग्रहन करेगा, उसी प्रकार, अगर किसी ने बोला कि लेड, बेटा लेड का वेलेंसी होता है टू, तो जब भी ल करना पड़ सकता है ग्रहन भी करना पड़ सकता है डिपेंड करता है कि उसका इनाट का मान दूसरे के तुलने में किस प्रकार का है तो याद रखना अब तक हम लोगों ने कौपर को हमें सब दान करते देखा था माफ कीजिए ग्रहन करते देखा है अब तक हम लोगों ने कौ को इलेक्ट्रोन ग्रहन करते हुए देखा था आज पहली बार कॉपर को आप दान करते हुए देख रहे हो तो बेटा कोई विधातू उसको दान करना भी पर सकता है ग्रहन करना ही पर सकता है डिपेंड करता उसका इनॉट का वैलू कित्ता होगा और याद रखना कितना दान क करेगा या कितना ग्रहन करेगा ये उसके वेलेंसी पर डिपेंड करता है तो ये देखो आज कॉपर का इनौट का मान च्छोटा हो गया च्छोटा इसलिंग दान करना पड़ा और उसको बनना पड़ा एनोड जबकि अब तक वो कैथोड बनता था आज कैथोड कौन बन गया इस equation को 2 से गुड़ा कर दो, तो अब बेटा ये भी कर जाएगा, ये भी कर जाएगा, बोल ये क्या बचा, क्या बचा जी, क्या बचा बेटा, Cu, ये 2 से गुड़ा हो गया है, तो 2AG प्लस gives, Cu 2 प्लस प्लस 2AG लीजिए, हमने लिख लिया cell reaction, अब चलते हैं तीसरे हिस्से में, तीसरे हिस्सा क्या था बेटा, मैंने बोला था, तीसरे, N कमान, चलो बताओ, N कमान किता होगा यहाँ पर, 2 होगा, 2 होगा, 2, कैसे 2 होगा, क्योंकि, ये कितना इलेक्ट्रॉन था, 2 इलेक्ट्रॉन था, ये 2 इलेक्ट्रॉन था, और ये भी, 2 से गुड़ा होने के कारण, तू बन गया था ये भी टू ये भी टू तो एन कमान क्या होगा बटा टू एन कमान क्या होगा टू चलिए अब आते हैं अब आते हैं चौथे केस में अब आपको क्या करना है बटा एक दो तीन चरहा अब क्या करना है सेलरी प्रेजेंटेशन ये बताओ सेलरी प्रेजेंटे है एनोड में होने वाला बदलाओ फिर इधर लिखते हैं बेटा कैथोड में होने वाला बदलाओ तो जल्दी बताओ वेटा ये एनोड में अभी क्रिया हो रहा है ये कैथोड में अभी क्रिया हो रहा है तो जल्दी से बताईए एनोड में क्या बदलाओ दीखा आपको दीख रहा है कौपर बन रहा है कौपर आयन और कैथोड में क्या बदलाओ दीख रहा है कैथोड में सिल दिवार लीजिए इसको बोलते हैं बेटा सेल रिप्रेजेंटेशन लिखना और अब आखरी काम और सबसे महत्वपूंड काम अब हम क्या निकालने वाले बेटा इमेफ चलो पहला इसका स्क्रीन्शॉट लो फिर मैं इसको छोटा करूंगा क्योंकि मेरे पास इस्पेस नहीं तो इमेफ निकालने के लिए एमेफ निकालने के लिए क्या सूतर है हमारे पास E not of cathode E not of anode 0.0591 बटे दो ठीक है एन लिख देते हैं भी log उपर anode का सांधरता नीचे cathode का सांधरता चलो value put up करें बेटा अब जल्दी बताओ इमेफ आपको निकालना है E not cathode का जल्दी बताओ ये कौन cathode है copper और silver में cathode कौन है तो बेटा cathode है silver कौन cathode है भई silver cathode है आगे बढ़ते है minus E not of anode यहाँ पर anode कौन है बेटा anode कौन है यहाँ पर copper आज copper anode बना है correct okay minus 0.0591 N कमान दिख रहा है 2 है 2 लिख देते है अब जल्दी बताओ उपर किसका सांधरता रखूंगा और नीचे किसका सांधरता रखूंगा बेटा तो आप देख सकते हैं कि anode कौन है copper और cathode कौन है silver तो बेटा यहाँ पर उपर copper iron का सांधरता रखूंगा और यहाँ पर silver iron का सांधरता चलो value put up करें value put up करें तो यहाँ सुना बेटा कैसे करूंगा मैं यह देखो EMF silver का E not किता दिया है silver का दिया है बेटा plus 0.80 plus 0.34 0.0591 divide by 2 अब यहाँ पर उपर कौन सा मान और नीचे कौन सा मान हमको रखना है तो उपर बेटा copper का मान रखना copper किता दिया है मैंने 10 to the power minus 3 और silver का क्या दिया है मैंने 10 to the power minus 2 अब एक बहुत important बात अब एक बहुत important बात सुनो ध्यांसे यह बताओ मुझे पहले से पता है कि यह anode है यानि इसको मैं anodic concentration कहूंगा यह cathode है तो इसको cathodic concentration कहूंगा जब मुझे पता है कि यहां यहां मुझे anodic concentration रखना है और यहां मुझे cathodic concentration रखना है तो मैं अगर चाहता तो सिधा इन दोनों value को सिधा इन दोनों value को यहां पर रख देता पर मैंने यहां पर पहले क्या रखा पहले मैंने इन आयनों को पहले मैंने इन आयनों को यहां पर रखा है उसके बाद फिर मैंने value put up किया यह गल्ती maximum हम लोग करते हैं कई लोग को लगता है एनोड के आयनों को पता है कैथोड के आयनों को पता है वो सीधा यहां पर value put up कर देते हैं पर ध्यान देना है एक बार कम से कम एक बार इस डिब्बे के अंदर इन आयनों को जरूर रखना क्यों क्योंकि बेटा इधर देखो copper में 2 plus charge है और silver में 1 plus charge है silver में 1 plus charge तो बेटा उपर 2 plus है निचे 1 plus है यह balance नहीं है तो balance करने के लिए इसको square करेंगे आप इसका square करेंगे तो बेटा जब मैंने दोनो आयन को यहां लिखा तब मुझे दिखाई दिया कि उपर 2 plus है निचे 1 plus है यह balance नहीं है पर इन आयनों को अगर मैं नहीं लिखूंगा सीधा इन values को लिख दूंगा तो शायद मैं भूल सकता हूँ को हाँ square करना पड़ेगा मुझे तो square करना के लिए ना भूल जाओ इसलिए पहले iron को लिखते है बेटा यह मैंने क्या बताया एक बाद फिट से रिपीट करते हूँ मैंने क्या बताया अगर माल लो उपर ag plus है नीचे na plus है कोई दिक्कत नहीं है लेकिन माल लो उपर pb2 plus है और नीचे ag plus है तो दिक्कत है उपर 2 plus नीचे 1 plus यहाँ square करना पड़ेगा अगर उपर al 3 plus है और नीचे na plus है balance नहीं है इसका cube करना पड़ेगा और अगर उपर 3 plus है और नीचे 2 plus है कैसे balance करोगे तो बैटा नीचे वाले का cube करेंगे और उपर वाले का square करेंगे तो इसलिए कहते हैं एक बार इस डिब्बे के अंदर आपको आयन को जरूर लिखना है फटाकस इसका screenshot लीचे प्लीज पीछे वाले में ये में सही नहीं लिखा है क्या होगे आयन सब ठीक तो है उपर में एनोड लेना है आज एनोड कौन बना है कौपर सिल्वर नीचे बना है ऐसी करना है ठीक चलो तो अब इसके screenshot लो अब एक प्रश्ण मैं आपको दे रहा हूँ यह तुरंथ दो मिनट में बना के दिखाऊ मेरे को अब आपको क्या करना है अब आपको अब आपको जिंक और ऐलमूनियम का बना हुआ बैटरी का EMF निकालना है इन और कमान मैं बतायता हूँ पैटर जिंक का होता माइनस 0.76 वोल्ट और इन और कमान अलमूनियम का होता माइनस 1.66 वोल्ट यही तो होता है मेरे ख्याल से एक मेरे चेक कर लेते हैं गड़ बढ़ना हो जाए माइनस हाँ ठीक है सही लिखा है हाँ लीजे बटा यह मुझे बना के दिखाओ एक काम करो समय बचाने के लिए सीधा आप मुझे EMF में सूत्र रख्के बताओ इन और ऑफ कैथोड मैनस इन और ऑफ एनोड मैनस 0.0591 उपर जाएगा अनोडिक कंसंट्रेशन नीचे आएगा कैथोडिक बस इस सूत्र में किसको किसको पूटाप करना बस यह बता दो मुझे चलो जब फटाक से चलो ट्राइक करो एक बार मैं भी बनाऊंगा पीछे-पीछे आपके कोई एनोड कैथोड को मान उल्टा नहीं है बेटा ध्यां से देखो वह और सही लिखा हुआ है आप लोग भी ना सही है ये वाले-वैल्यू ये वाले-वैलिव छोटा है तो ये अनोड होगा ये वाला वैल्यू बढ़त तो कैथ्योड होगा उपर नीचे लिखने से क्या फर Plant Tell था जो छोटा है वह एनोड जो बढ़आ है वो ध्य facets sa सहलो Start करो है बना करिका मेरे को और कंफर्म करो रियक्शन पतह है न यहां पर ऐन इन तीन इलेक्टरों निकानेगा क्योंक उसका वेलेंसी होता है तीन और villages интересно ग्रहन करेगा क्योंकि उसका वैलेंसी होता है तू और इलेक्ट्रॉन को काटने के लिए यह तीन है यह दो है कटेगा नहीं तो इसको आप तू से गुड़ा करोगे इसको आप तीन से गुड़ा करोगे तो अब यह इक्वेशन आ जाएगा आपके सामने इसलिए इसलिए एन कमान एन कमान होगा बटा सिक्स एन कमान सिक्स होगा कंफर्म करो एन कमान सिक्स होगा ना एन कमान सिक्स होगा बस सूत्र में रख के बता दो बस सूत्र में चीजों को रख के बता दो तो चलो देखते हैं क्या आपने ऐसी रखा है बटा यह देखो क्या आपने भी ऐसी किया ह यहां होगा कैथोड कैथोड याने की होगा बेटा जिंक का मान यहां होगा एलमुनियम का मान यहां होगा 6 है ना यहां लॉग नहीं लिख पाया हूं मैं लॉग रहेगा लॉग यहां पर यहां पर उपर रहेगा एनोड कौन है धी एनोड एलमुनियम तो यहां एलमुनियम क का सांध्रता लेंगे यहाँ पर जिंक का सांध्रता लेंगे और क्योंकि यह बैलेंस नहीं है इसलिए इसका स्क्वाइर करेंगे इसका क्यूब करेंगे बागी प्रश्ण में प्रश्ण में इन दोनों का मान दिया होगा और प्रश्ण में ये वाला मान भी दिया होगा तो कन्फर्म करो प्लीज कि क्या आपने भी ऐसे किया है बटा नीराज वैभाओ दिनेश अंकीता अरे केके यार बिहारे जी गधा है क्या है बे तू ये छोटा वैल्यू है ने बेटा ये छोटा है तो ये अनोड बनेगा ना अच्छा इसको भूर रहा है यहाँ पर कैफोड मैनस अनोड जिंक और अलमोनिया कैफोड और ठीक तो लिखा था क्या ध्यान दे तो तुमनों समझ नहीं आता मेरे को कि जड़ा कंफर्म करें क्या है फिगर आप रिड़ कर पा रहे हैं अपने अगल बगल में रख लिया है ना वेरी गुड चलिए आगे बढ़ते हैं तो अब यह जो लॉक्टेबल है इसका प्रियोग कैसे किया जाता है मैं आपको बताता हूं फिर से रिक्वेस्ट करूंग जिन लोगों को लॉक्टेबल देखने आता है थोड़ा सयम रखेंगे बटा मैं सब भी बच्चों को साथ लेकर चल रहा हूं अब इस लॉक्टेबल में अच्छा एक बात मैं क्लियर कर दूं कि लॉग और एंटी लॉग यह बहुत बड़ा कॉंसेप्ट है मतलब बहुत ग े लियर कर दों कि जो गड़ित के बच्चे सेलों मैंत्स हें रहते हैं हो कि जो लोग लॉग को और बहुत गहराहिए से पर दे हैं मतलब लॉक्टेबल कैसे यूजँ करते यह सब गड़ित में आप क्लिया कर दूं मैं लौग पढ़ाने यहां पर नहीं आया हो मैं लॉग मे सिर्फ उतना ही बताऊंगा जितना chemistry में use होता है जितना chemistry में use होता है फिर आपको अगर ज़्यादा अच्छे से log पढ़ना है तो आप अपने गडित के teacher को या physicist के teacher को कहिएगा वो आपको बहुत अच्छे से log पढ़ा देंगे तो याद रखना मैं क्यों chemistry teacher हूँ बेटा और log कितना उप्योग होता है भाई मैंने कहा सिर्फ log की मोटी-मोटी पुस्तके होती है अगर आप खरीदने जाओगे मार्केट में तो आपको log का book मिल जाएगा तो log में क्या-क्या पढ़ते होंगे तो याद रखना log table और log के जो property से वो बहुत वाश्ट है पर मैं आपको पूरा log यहां नहीं बताऊंगा मैं सिर्फ log table में इतना सीखाऊंगा आपको कि आपका chemistry पे काम चल जाए कक्छा 11 और कक्छा 12 में जितना भी log use होता है आज के क्लास में आप सीख जाओगे तो मैं यह सब इसलिए बता रहा हूँ कुछ बच्चे जो log को ज़्यादा अच्छे जानते होंगे वो फिर बीच में प्रस्ट करेंगे सर आपने यह नहीं बताया तो याद रखने बटा सबसे पहली बात यह सबसे पहली बात यह कि अगर आप ध्यान देंगे तो लॉग का जो टेबल होता है देखना लॉग का जो टेबल होता है वो 10 से शुरू होता है देखना 10 लिखाया पर 10, 10, 10 लॉग का टेबल 10 से शुरू होता है और आगे बढ़ता है 11, 12, 13, 20, 25, 50, 60, 80, 90, ऐसे तो log table हमें साथ 10 से शुरू होता है 10 से शुरू होता है तो उस हिसाब से अगर हम देखें तो अगर कोई आपसे ये कहेगा कि log log 2 का मान कितना होता है अगर आपसे की पूछेगा एक निर बिटा थोड़ा सा इसको मैं गहरा कर देता हूँ हाँ जी अगर आपसे की पूछेगा कि सर log 2 का मान कितना होता है तो बेटा याद रखना log के table में 2 तो होता ही नहीं है log का table तो 10 से शुरू हो रहा है log का table तो 10 से शुरू हो रहा है तो जब भी कोई बोलेगा जब भी की बोलेगा log 2 हमें बताओ तो log 2 देखने के लिए आपको क्या करना है log के table में 20 का 0 देखो गे log के table में 20 का 0 इधर देखो log के table में यह है बेटा 20 यह है 20 20 का 0 वाला कोलम 20 का 0 वाला कोलम देखेंगे तो log 20 का 0 होता है 3 0 1 0, यहां दिख रहा 3 0 1 0 लिखा है, तो बेटा इसका मतलम log 20 का 0 होता है 3 0 1 0 अब जो answer आया, इस answer को लिखेंगे ऐसे 0.3010, अब ऐसा क्यो लिखे, बताऊंगा ऐसा क्यो लिखे, बताऊंगा, चलो पहले आगे बढ़ते हैं, पहले हम आगे बढ़ते हैं अब दूसरा उदारन देखो अगर किसी ने बोला कि log 12 का मान कितना होता है बता अब सुनना बेटा जब तुम को किसी ने बोला log 2 देखो तो 2 तो होता नहीं है तो अब 20 के 0 देखे अब कोई बोलेगा log 12 देखो तो क्या करोगे ? । थे होगे मैंने कहा लॉट के टेबल में 12 का 0 देखोगे और 12 की गीता होता है __ । 792 आप देख पा रहे हैं आप अपने शीट में देख लीजिएगा 0792 तो यहाँ पर यह हो गया है बटा 0792 और जो आंसर आया है इस आंसर को लिखेंगे ऐसे 1.0792 अब यहाँ वन पॉइंट क्यों लगाया बताऊंगा पहले आगे बरते हैं अब अगर किसी दे कहा चलो लॉग के टेबल में 246 देखो 246 देखो तो अब क्या करोगे अब क्या करोगे आप लॉग के टेबल में 24 का 6 देखोगे ध्या सुनना यहाँ आपने 0 देखा यहाँ आपने 0 देखा पर यहाँ आपने 6 देखा ऐसा क्यों तो गोर्ष सुनना यहाँ पर बेटा एक ही फिगर है एक ही डिजिट है यह यहां पर दो डिजिट है, यहां पर तीन डिजिट है, तो जब तक तीसरा डिजिट ना आए, तब तक हमें 0 यह देखना होता है, देखो यहां पर तीसरा डिजिट नहीं था, तो 20 का 0 देखा, यहां तीसरा फिगर नहीं है, यहां पर तीसरा फिगर नहीं है, इसलिए यहां 12 का 0 देख्baby यहां पर 3 rat आगया आच्छ आ तो जब 3 फीगर आ जाए dość तीसरा डिजिट आ जाए तो सुरू के दो डिजिट का 3 डिजिट देखा जाता है तो 246 का 24 6 देखेंगे और शल्द्धी मताँ 24 यह 24 और तक चीनि시는 1906 वाल तो 24 का अगर आप 6 वाला कॉलम देखते हैं तो आपका आंसर है 3909 3909 तो अब यहाँ पर आप लिखेंगे बैटा 3909 और जो आंसर आया है इसको लिखेंगे 2.3909 अब इसका क्या मतलब है चलो इसको समझ लेते हैं जरा गौर से सुनिएगा होता क्या है होता यह है कि जब एक ही जिजित रहेगा आपके प्रस्ण में तो लिखेंगे बैटा लिखेंगे बैटा जी रो पॉईंट 3010 अगर आफ पास दो डिजीट है तो ली कंगे वन पॉयंट दो डिटी से थो वन पॉयंट ध्यान देना एक डीज़िट है तो. दोइजित ह्याू पॉइंट दो बर दिज टेजू आपको यहाँ पर लिखना होगा पर मैं सर नंबर प्रयोग नहीं करूंगा मैंने पर आपको प्रयोग सहीं आएगा पस इतना सूनना इसको कैसे करते हैं तो इसमें नगा लॉक के टेवल में 24 का 6 देखते हैं और 9 जो है वो मिन डिफ्रेंस होता है अपकर सकते हैं अब को मैठीमेटिक्स आता है तो आप कर सकते हैं फिर भी कुछ बच्चे पूछेंगे सर मिन डिफ्रेंस कैसे करते हैं उनको भी बताइता हुग मैं अगर आपको लगता है मिल्टिफर Audrey फॉल जान नहीं है तो मां बताईता हूं करना यह होता है कि 24 का 6 इसे कितना है 24 इस चितना है 24 is कितना है 24 का 6 था 3909 तुमने 24 का 6देखा तुमने 2429 आपको आपको यह नौ लिख़ा है तो और 9 mean difference में बेटा 16, 16, तो यहाँ पर न, यहाँ पर इस आखरी नंबर में 16 को add कर देते हैं, 16 का हम add कर देंगे और यहाँ पर क्योंकि 4 figure था, तो यह क्या होगा बेटा, 3 point, बस यहाँ पर आपको इसको add कर देना है, यह होता mean difference, लेकिन मैं बताओं, mean difference का प्रयोग मत कीजिए, आपको answer लाने से मतलब है न, सही-सही answer लाने से मतलब है न, बेटा, आपका teacher जो copy check करेगा, वो यह थोड़ी देखेगा कि आपको गडित आता है कि न, वो तो बस यह देखे कि आपने answer सही निकाला है कि न, तो मैं इतने सालों स use करने से मन ही कर देता हूँ, अगर आपको करने आता, तो कर लीजेगा, कोई दिक्कत नहीं है, पर नहीं करोगा, तब भी आपका answer आएगा, तो पिर जबर जबर जस्ती का, जो लोग बायो वाले बच्चे हैं, जो बच्चे mathematics के हैं, उनको तो कोई दिक्कत नहीं है, उनको का answer आएगा, एक काम करो, पहले इसके screenshot लोग फिर आगे बढ़ते हैं, और example कराऊंगा आपको मैं, ओके, चलो और example देखते हैं, चली और example देखते हैं, ठीक है, तो चलो, example आगे बढ़ाते हैं, माल लो, किसी ने कहा, माल लो, किसी ने कहा, कि चलो log, log, थोड़ा छोटा, एक नट न, थोड़ा छोटा कर देते हैं, मुझे भी इसका, इसके मान क्या वशता पड़ी, हाँ, हाँ, किसी ने बोला, log 3, किसी ने बोला, कि चलो, log 3 का मान किता होगा, बताओ, किसी ने पूछ दिया, मान लो, कि log 26 कितना होगा, बताओ, किसी ने पूछ दिया, कि log 2, 1, 7 कितना होगा, बताओ, किसी ने पूछ दिया, कि log 3, 4, 9 कितना होगा, बताओ, चलो बड़ा, ट्राइ करो, एक बड़ ट्राइ करो, मैं भी आपको बताओंगा ही, आप भी एक बड़ ट्राइ कीजिए, कि ये क्या हो सकता है, क्या हो सकता है, ह लॉग 3 कैसे देखेंगे बेटा लॉग के टेबल में 30 का 0 और जो आंसर आएगा उसको 0 पॉइंट के साथ लिखना है 26 कैसे देखेंगे लॉग के टेबल में 26 का 0 और जो आंसर आएगा उसको one point के साथ लिखना है यहाँ पर two one seven है तो लॉग के टेबल में क्या देखेंगे twenty one का seven देखोगे और जो आंसर आएगा उसको two point के साथ लिखना है इसमें कैसे करोगे log के टेबल में 34 का nine देखोगे और जो answer आएगा इसको भी two point के साथ लिखोगे कंफर्म करो ऐसी करना है ने बैटा कंफर्म किजिए ऐसी करना है सबको हाँ लॉग 3 होता है लॉग 3 होता है 4771 करेक्ट लॉग 26-0 किता बताईए लॉग 26-0 किता जल्दी बताओ 4150 4150 है जी 26-0 26-0 4150 हाँ जी 4150 है वेरी गुड बैटा यह है 4150 करेक्ट अब यहाँ 21-7 किता बताओ 21-7 किता है बताओ 21-7 तो 21-7 है 21-7 है 3365 करेक्ट किता है बटा 3365 और 34-9 कितना है 34-9 ओके चेक करते हैं तो 34 है मैंने इतना है लिख के डाख है ऑपने शीट में देख के बता हो 315-9 मिलिए समझाने कने इतना ही इता ही स्कृ tenía था तो आ प्लेटेश मिलिए 34 का 9 34 का 9 किता होता है आंसर दीजिए 34 का 9 किता है बैटा 34 का 9 5428 और कोई विकास जी चंद्रा जी 5428 5428 लग भग वोको ने आंसर दिया है तो आंसर होगा 5428 अब यहां सुलना अगर किसी ने बोल दिया अगर किसी ने बोल दिया कि चलो log log 20 into 15 का मान बताइए log 20 into 15 तो बेटा अब यहाँ पर ना log की एक property यूज़ होगी क्या log m into n होता है log m plus log n correct तो उसी साब से अब यह कैसे हो जाएगा यह हो जाएगा बेटा log 20 into 15 है यह हो जाएगा log 20 plus log 15 अब आपको बस क्या करना है यहाँ पर log के table में क्या देखेंगे 20 का 0 और यहाँ पर क्या देखेंगे log के table में 15 का 0 चलो देखके बता बेटा क्या होगा 20 का 0 होता है 1.3010 और फिफ्टिन का 0 किता होता है देख लेते हैं से फिफ्टिन का फिफ्टिन का 0 1761 1761 1761 1761 बस आपको क्या करना है इसो प्लस कर देंगे तो इसका अंसर आपको मिल जाएगा तो जब भी आपको ऐसा कुछ केस आजा है मल्टिपल के फॉर्म में आजा तो आपको लॉक की यह वाली प्रॉपर्टि लगानी है इसका इसका 1761 करेक्ट मैं बार बार बोल रहूं बेटा जिनको लॉग आता है वो लोग थोड़ा सही ओक करेंगे मैं सभी बच्चों को यह आ जाए इसलिए पूरा बेसिक से बता रहा हूं पर बताऊंगा उतन नहीं जितना के मिश्ट्री में यूज होता है ठीक है क्या पूछा एक बच्चे ने क्या पूछा दो कैसे आगा दो कहा है बटा यहां पर दो नहीं कहीं पर भी ठीक है आगे बढ़ते हैं अब अगले प्रश्न के तरफ चलते हैं अगला एक्जांपल देखो मान लो किसी ने यह पूछ दिया कि सर लॉग लॉग ध्यांस देखना बटा लॉग 2.1 इसको ऐसे कर देते हैं लॉग 10 ती पावर 3 कितना होगा तो अब सुनों इदर लॉग की फिरसे एक प्रॉपटी आपके सामने आरे बटा लॉग एम टुदे पावर एन होता है अन लॉग एम एन लॉग एम तो उस हिसाप से अब यह कैसे दिखाई देगा आपको आपने लिखा है लॉग 10 तो यह हो जाएगा इतना अच्छा इसी में अगर ऐसा प्रशन आ गया कि log log 21 divided by 16 तो अब आप क्या करोगे फिर अब यहाँ पर log की एक दूसरी property लगाओगे सुनो जहाँ से यहाँ log का यह property लगे बटा log m upon n होता है log m minus log n तो आपके पास क्या है आपके पास है log 21 divided by 16 तो यह हो जाएगा बटा log 21 minus log 16 अब बस आपको log table में क्या करना है यहाँ log की врем देखना है 21 का 0 और यहाँ पर देखना लगे टेवल में 16 का 0 चलो देखें, देखें 21 का 0 21 का 0 कि सच Красное 21 का 21 का जिरो था 322 22 322 हैना, यह है बैटा 322 टू और यहां पर 2 डिजिट है तो 1.3 222 हो जाएगा अच्छा जी 16 का 0 कितना होता है 16 का 0 है बेटा 16 का 0 है 2041 2041 मैंने कहा यह है 2041 और यहां पर भी दो डिजिट है तो 1.1 बस आपको क्या करना है इसको माइनस कर देना है लीजिए इस तरह से आपको लॉट की प्रॉपट्य लगानी है तो मैंने आपको बताया लॉट में लॉग के बस ये तीन प्रॉपर्टी आपको यूज करना सारे निमेरिकल बन जाएंगे पहले स्क्रीन शॉट लिजी और कोशन कराता हूं बेटा मैं स्क्रीन शॉट लेंगे ठीक चलो अब और देखते हैं और किस तरह के एक्जामपल हमें देखने को मिलेंगे पहले मैं इसको हटा देता हूँ बेटा चलो तो अब मैं आपके सामने और एक्जामपल रखता हूँ हाँ यहाँ देखना अब अगर किसी ने कहा कि चलो बताओ लॉग टू पॉइंट ट्री इन्टू टेंड़ी पावर माइनस टू कित्ता होगा यह देखो ऐसा वैल्लीव आएगा परिक्षा में ऐसा वैल्लीव आएगा तो आप कैसे करोगे कैसे करोगे सुना बेटा सबसे पहले आप लोग क्या करो इसको सिंप्लिफाइ कर लो ये तो आपका प्रस्ण है पहले सिंप्लिफाइ कर लो सिंप्लिफाइ मतलब क्या मैं 2.3 को 23 लिग सकता हूं 2.3 को अगर मैं 23 लिख दूंगा तो यह 10 के पावर में क्या हो जाएगा बेटा मानस 3 हो जाएगा 10 पावर मानस 3 हो जाएगा अब आपको क्या करना है अब चोब लॉक की प्रापटी लगाओ तो लॉग M प्लस लॉग N यह देखिए मैंने हाँ मल्टीप्लाई का साइन था तो मैंने प्लस का साइन यहाँ पर लगा दिया अब आगे बड़ते हैं इसी क्वेशन को आप ऐसे पह लिशकते हैं बेटा मैंने अभी अभी आपको बताया था जनके पावर में होता मैंनस 0.0591 अपोन एन लॉग एनोड की सांधरता और कैथोर की सांधरता और मैं आपको पिछले क्लास में यह बता चुका हूं कि बेटा कि ई-NOT का जो मान रहता है यह प्रश्ण में हमेशा दिया हुआ होता है डिया होता है है ना यह जो सांध्रता है इसका वैल्यू भी प्रश्ण में दिया होता है और एन कमान एन कमान हमें निकालना आता है निकालना आता है तो अब बस मुझे यह बताओ कि अगर मैं किसी बैदूत रसानिक सेल का सेल विभाग ज्याद करना चाहता हूं कि अगर आप यह सीख जाते हो कि log कैसे देखते हैं जों के जो वैलूस होते हैं उसको कैसे सूटर में अप्लाई करेंगे तो फिर cell वीभाव निकालने में आपको परिशानी नहीं होगी हाला कि पिछले class में पिछले class में तकरीबन आदे घंटी की class हुई थी और light चली गई थी मैंने कुछ हद तक आपको lock table देखना सिखा दिया था तो मैं शुरू से नहीं बताऊंगा बस एक दो एक्जामपल बता दूँगा फिर हम कहानी को आगे बढ़ाएंगा हम बात कर रहें lock table की तो कुछ basic बाते कुछ basic rules मैं आपको lock table के बारे में पिछले class बता चुका हूँ याद आपको मैंने कहा कि मैं lock table के बारे में कुछ basic rules, कुछ basic बाते आल रेड़ी बता चुका हूँ जैसे कि कुछ बाते कि lock का जो table होता है lock का जो table होता है बेटा वो 10 से शुरू होता है lock का table 10 से शुरू होता है और आगे बढ़ता है और मैं आपको यह भी बता चुका हूँ कि mean difference हम प्रयोग नहीं करेंगे बीना इसके प्रयोप के हमारा आंसर सही सही आएगा हाला कि कैसे mean difference देखते हैं ये भी मैं पिछले क्लास में बता चुका हूँ पर आज कहूँगा अगर आप mean difference नहीं करोगे तो भी बात बन जाएगा तो ये lock table मैं थोड़ा से इसके बारे में बता चुका था और चलो फिर से ऑको मैं एक-डु एकजांपल जो हो दिखाता हूँ पेटा मैं एकजांपलáis यह मैं आपको दिखाता हूं जराह गौर से सुनेगा तो यहां सुनेंगे यहां सुनेंगे अगर लॉक के प्रॉपर्टी के बारे में बात करें और कुछ वैलुस लेकर चलू तो बैटा क्या करेंगे याजन आपको अगर आपको लॉग 4 देखना है मैं आपको पिछले क्लास में बता चुका हूँ प्लीज रिक्वेस्ट करों पिछले क्लास अटेंड कियोगा तभी आ अगर कोई बोलता है लॉग 36 कितना होगा तो हम कैसे देखते हैं लॉग 36 आपको याद होगा लॉग के टेबल में 36 का 0 देखेंगे और जो भी आंसर आएगा उसको वन पॉइंट के साथ लिखेंगे ओफुली आपको याद होगा है सब बाते अगर आपको लॉग के टेबल म क्या देखेंगे आप लॉग के टेबल में 32 का सेवन देखोगे और जो आंसर आएगा उसको वेटा टू पॉइंट के साथ लिखोगे याद दिलाओ आपको याद दिलाओ आपको मैंने क्या पताया था अगर एक डिजिट रहता है तो हम यहाँ पर 0 पॉइंट के आंसर इन डिफरेंस हमको फिलाल यूज नहीं करना है यह मैं आपको पिछले क्लास में बता चुका हूं आगे बढ़ते हैं तो इनके वैल्यूस कितने होंगे यह आपको लॉग टेबल देखके आपको बता रहा है यह आपको देखने आता है तो पिछले क्लास में जहां पर क्लास रुका था जहां पर हम अटक गये थे वहीं से कहानी को आगे बढ़ाते हैं ठीक है तो सुने के ध्यास से अगला एक्जामपर आपके सामने आ रहा है मालो प्रश्ण में किसी ने पूछ दिया कि log 2.6 into 10th power minus 3 कैसे देखेंगे कैसे देखेंगे तो पहले आप क्या करना बेटा सबसे पहले क्या करना इसको सिंप्लिफाई कर लो सिंप्लिफाई बोलने का मतलब है लॉग 2.6 है ना उसको 26 लिख दो 26 तो फिर 10 का पावर क्या हो जाएगा मैनस 4 हो जाएगा अब चलो लॉग की प्रॉपर्टी इसमें लगा देते हैं तो लॉग की प्रॉपर्टी इसमें लगाओगे तो क्या होगा बेटा आपको पता है ना लॉग M into N यहां मल्टीप्लाई का साइन है गुड़ा का साइन तो वो प्लस का साइन बन जाएगा तो लॉग 26 प्लस लॉग 10 के पावर में माइनस 4 यह आगे हो गया अब आगे बढ़ते हैं अब लॉग की प्रॉपर्टी फिर अप्लाई करेंगे यहां पर कौन सी प्रॉपर्टी 10 मैंने क्या लिख दिया बटा लॉग M प्लस लॉग N आप देख सकते हैं जो जो रूल था जो फॉर्मुला उसको मैंने हापर अप्लाई कर दिया आगे बढ़ते हैं अब इसी में इसी एक्वेशन को मैं ऐसे भी लिख सकता हूं ना यह देखो लॉग 26 अब मैंने आपको ब 20 अच्व फिरी एंफ लं सबसց लॉग 10 हो जाएंगा मैं पिछले क्लास में बता चुका हूं कि जो पावर में होता हो सामने ग मुझा ट्यख़म्ण पावर में मैनस फॉर तो निची आए जाएगा बिटा टarfर में जो माइनस फॉर है वोग जो 2 वैसक्री इसल ऐगऊ बढ़ 4 को कुछ दिर के लिए hold करो रोक के रखो इसको देखते हैं अब आपको लॉक के टेबल में 26 देखना है अब जल्दी पिता लॉक के टेबल में 26 कैसे देखेंगे लॉक के टेबल में 36 कैसे देखे थे 36 का 0 ठीक उसी प्रकार अगर आपको लॉक 26 देखना है तो 26 का 0 देखोगे देखें देखें 26 किटता होता है बेटा एक मिनाट ओ को दिखाता हूं हूं यह जी है 26 पहर 1 525 लॉट्टेवल को यह से देखते बता चुका है ६ापकोो तो यहाँ पर आप सांसे एक नदें 26 का जीरो कितना बेटा41 50 आगे बढ़े तो पिर उस हिसाब्सें यहाँ पर तो आपने क्या देखा 26 का जीरो और 26 मतलब दो डिजिट होता है दो डिजिट यहां पर क्या हो जागा बेटा 1.4150 फिर बाद में माइनस 4 कर दीजेगा 4 को माइनस कर देंगे आंसर आपके सामने हो तो लीजिए मैंने आपको बता दिया कि इस उदारान को कैसे बनाना है इसका स्क्रिंशॉट लीजिए और इग्जांपल दिखातो है इसके स्क्रिंशॉट लो और इग्जांपल देख पाएंगे आप लो तो पिछले क्लास में यह अधूरा रहे गया था उसी को पूरा कर रहा हूं मैं और रिक्वेस्ट करूंगे कोई भी पिछला क्लास अगर अगर मैंने किया है तो एक बार जरूर देख लें वहीं से मैंने इसको कंटीनू किया हुआ है ठीक है आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं अब अगला एक्जांपल देखते हैं बेटा अब अगर किसी ने पूछ दिया कि लॉग 241 माफ किजिए 2.41 इन्टू 10 दिद पावर माइनस 2 कैसे देखेंगे तो कैसे करो कि बेटा चलो स्टाट करें सबसे पहले को सिंप्लिफाई कर लो तो 2.41 को मैं 241 लिख सकता हूँ न अगर 241 लिखूंगा तो 10 के पावर मुझे आएगा बेटा यह माइनस 4 पॉइंट यहा अगरा तो 10 के पावर मुझे से मैन्स online च वर हो गया अच्छा जी अब इसको अगे बढ़ाएं तो लॉक 2 फोर वं और अब भी अभी बताया था जो 10 के पावर में उत्वर् 9स کो डिचे उतार दो यonne right कर दिया इसको मेनत कर दिया चरबानगे far को अपर को खोब में रहो थोड़ाव सा उसको रोक के रहो अब सबास्ती की 241 कैसे देखोगे तो लॉट के टेबल में देखेंगे 24 का 2 listen मैंने क्या बता है कि अगर आपको अगर आपको 327 देखना था आप आप क्या देखतें थे last सेवन देखे थे ठीक उसी प्रकार ठीक उसी प्रकार आपको यहँआ पर 241 देखना है तो 24 का वन कितना होता है तो 24 का वन चलो चर्ड़ करते हैं बैटा यह देखो यह है यह है 24 का 0 24 का 1 यह है 24 का 1 यह है 24 का 1 तो 24 होता है 3820 और देखो तो बेटा यहाँ पर 3 डिजिट है यहाँ पर 3 फिगर है तो यहाँ लिखेंगे 2.3820 फिर बाद में minus 4 कर दीजिएगा answer आपके सामने होगा लीजिए यह एक उधारन मैंने आपके सामने रख दिया अब एक example और देखते हैं इसी में एक example चलो और देखते हैं बेटा माल लो ऐसा प्रश्ण आ गया यहाँ देखना कि ऐसा लिखा हुआ है log 0.004 कमान कित्ता होगा कैसे करोगे तो पहले काम करो इसको simplify कर लो तो क्या मैं 0.004 को ऐसे लिखेंगे तो हो बेटा 4 into 10 to the power minus 3 पॉइंट यहाँ पर है उसको मैं यहाँ पर ले आया यहाँ पर ले आया तो यह ऐसा हो जाएगा चलो अब आगे बढ़ें तो अब यह कैसे हो जाएगा log 4 क्या बताया था मैं जो 10 के power में बता है उसको सीधा नीचे उतार दो नीचे उतार दो देखिये बताओ 40 के 0 कीता होता बेटा जल्दी बताएंगे 40 का 0 कीता होता है log table देखिये क्योंकि मेरे पास यो lock table है वो मैने सेथ सिर्फ 30 तक रखा हुआ है मेरे पास यो डॉक टेबल है वो सिर्फ 30 तक है मैने यो बता अभि этим अन्हें बताओ लॉक 40 का 0 लॉक 40 कितना हो बेटा कितना होगा हाँ जी चेक कीज़े प्लीज हाँ बताओ कितना कितना दिखा रहा है आप लोगा ओके हाँ 6 0 कितना 6 0 2 0 तो ये होगा बेटा ये होगा ये होगा 6 0 2 0 और मानस 3 तो रहे गहीं अब यहाँ पर लॉक 4 है 4 मतलब सिंगल डिजिट है तो यहाँ पर क्या करेंगे बिटा 0.0 पाइंट करेंगे इसको मारत में मानस 3 कर देंगे चलो एक एक इसापल और देख लेते हैं किसी स्रेडी में चले एक इसापल इसी में और दिखाता हूं मैं आप लोगो ठीक है यहाँ देखना अगर किसी ने बोल दिया लॉग 0.23 इंटू 10 पाइंट पाइंट 6 है इसको कैसे देखेंगे कैसे देखेंगे बहुत इजी है पहले सिंपलीफाई कर लो सिंपल कर लो इसको 0.23 को गर मैं 23 लिख दूँ तो 10 के पाइंट के पाइंट का जाएगा माइनस 8 हुजाएगा अब आगे बरते हैं बटा लॉग 23 माइनस 8 नीचे उतार दिया अब लॉग के टेबल में क्या देखोगे अब आप लॉग के टेबल में देखोगे 23 का 0 जल्दी बताओ 23 का 0 कितना है बेटा 23 का 0 तो 23 का 0 है 3617 3617 यह है 3617 और यहां पर दो डिजिट है तो 1.3617 लिखेंगे और बाद में माइनस 8 कर देना अंसर आपके सामने होगा देखिए मैं पिछले क्लास में भी बता चुका हूं कि हो सकता है बहुं सारे बच्चों को लॉग टेबल देखने आता हो पर प्लीस थोड़ा सा योग कर देखो अब नेक्स्ट आपके सामने आरा मालो ऐसा प्रस्ण आ गया यह देखो ऐसा लॉग 2.6 इंटू 10 पाउर माइनस 3 डिवाड़ेड़ भाई 4.33 इंटू 10 पाउर माइनस 4 चलो इसको हल करो या देखना परिच्छा में ऐसे ऐसी वैल्ली वाएगा अब चलो कैसे करेंगे चलो मैं आपको दिखाता हूं बहुत इजी है बेटा पहले सिंप्लीफाई कर लो सिंप्लीफाई कर लो मतलब 2.6 को अगर मैं 26 लिख दूँ तो 10 के पाउर माइनस 3 हो जाएगा और 4.33 को अगर 433 लिख दूँ तो 10 के पाउर में यह हो जाएगा एक मिनट यह 3 नहीं होगा मैंने पॉइंकका खेंगा यह जैगा और यहांपर दो पॉइंक किसकाया तो मैनस 6 हो जाएगा यह आता ना यह हो पाउर रख फिर भी अगर 4.632 हैं अगर आप इसको 463 लिखेंगे को यहां से यह लाओगे तो 10 के पौद मिनास 3 अगर आप 4.34 मैंनेस टू है अब इसको 432 को को पौइंट यहां से यह ला रहो पहले हो मैनस टू है दो ढूढ़िजिट और clean for मुझे पता है बहुत लोगों पता है पर यकीन करो हिंदी मीडियम के कई स्कूलों में मैंने देखा है कि बच्चे यह वारा केस नहीं कर पाते हैं इनको प्रॉब्लम होता है थोड़ा सब मैं बतायता हूं जिनके बनता है वो तो उनसे बनी जाता है पर फिर भी जिनको नहीं हो तो पॉलू के बाद एक दो तीन डिजिट है तो तेन के पाउर में 10 के पाउर में माइनस ठी अगर यह सब अगर यह सबुआ है इस नहीं इसलिक दोपावर,' तो इसको लिए यह उसको एंसको बिलिग सकते हैं ऐसे सकते हैं 0.004 into 10 for minus 2 तो पॉइंट यहां है पॉइंट को यहां लाओगे तो 4 into 10 आप एक दो तीन डिट खिसका रहे हो पावर मानस 2 पहले से था तीन आपने खिसका है तो जागा मानस 5 तो मुझे मालूम है कि बहुत सारे बच्चों से बन जाता है पर कई बच्चे सच में इसको नहीं कर पाते हैं इसलिए मैंने फटाफट इसका एक एक इग्जांपल दे दिया इसक्रीन शॉट लेंगे फिर अटाता हूं इसको मैं तो बच्चे जो यह सब करने जानते हैं प्लीज नाराज मत हुए कि बटा मैं हर बार कहता हूं कि हिंदी मीडियम में अभी भी कई ऐसे स्कूल है जहां जहां बच्चे प्राब्लम फेस कर रहे हैं जहां बच्चे प्र की हच्ची असे स्कूलों में कि सोउसे नहीं सधी्च करते हैं तो इस ले कहता हूं जो बच्चे जिनको आता है तो थोड़ा सा सьयम रखेंगे थोड़ा सा समय जरूर लगता है पर एक एक चीज थोड़ा से बताएता हूं बेटा चलो तो simplify करते हैं इसको अब कैसे करेंगे तो बेटा यहाँ पर आप लिखे हो यहाँ पर लिखे हो 2.6 तो उसको 26 कर दूँगा तो एक यह बढ़ जाएगा माइनस 4 हो गया और 2 4.33 है 4.33 उसको 433 कर दूँगा दो डिजिट मैंने खिसका दिया तो यह 10 का पावर में माइनस 4 पहले से था दो पॉइंट खिसका तो यह माइनस 6 हो जाएगा अब आगे बढ़ते हैं अब इसमें लोग की प्रॉपर्टी अप्लाई करते हैं कैसे करेंगे याद हैं आपको लोग की प्रॉपर्टी क्या है लॉग M अपान N होता है बेटा लॉग M Minus Log N तो उस हिसाब से अब यह कैसा हो जाएगा तो Log M Minus Log यह देखो यह ऐसा हो जाएगा आगे बढ़े अब इसी को और कैसे लिखोगे मैंने क्या पता है जो टैन के पार मोटा नीचे उतार आता है मैंने डारेट नीच उतार दिया चलेगा को दीकर दी है मार्क्स नहीं कड़ेंगे आपके इसमें तो यहाँ पर यहाँ पर पर तो यहाँ पर आप लॉग के टेबल में टॉन्टी सिक्स का जीरो देखोगे और यहाँ पर लॉग के टेबल में 53.酒 फोर थ्री का 3 देखोगे उसके बाद फिर क्या करना है यहाँ पर 26 का जीरो देखोगे अपक्योंगे यहाँ पर दो डिजिट तो आंसर आएगा वन पॉइंट में पर जो भी आएगा उसमें लाश्ट सिग्सष्ग डेना माइनस-2 तो देखना जो भी आएगा धान देन लिए इसका जिए धर आगे बढ़ेंगे एक्षापल और करेंगे फिर आगे बढ़ेंगे बेटा इसक्राइब लिए अगला प्रस्ट आपके सामने ये देखो एक प्रस्ट और माल्लो ऐसा कोश्टन आ गया कि log 4 into 10 power minus 3 है इसको हम divide करेंगे 0.0001 से कैसे करोगे चलो solve करें कैसे करोगे बेटा log 4 into 10 power minus 3 इसको कैसे लिए सकते हैं 10 power minus 4 point यहां था यहां से यहां लाऊंगा 10 power minus 4 यह हो जाएगा अब इसके बाद इसको log की property apply करो 4 into 10 power minus 3 log m minus log n यह ऐसा हो गया आगे बढ़ते हैं अब इसके बाद अब इसके बाद क्या करोगे log 4 minus 3 नीचे उतार दिया यहां पर बेटा यह जो सामने आ जाए गए माइनस 4 log 10 बज गया और आगे बरते हैं जल्दी बताएं यहां लॉक के टेबल में क्या देखोगे यहां लॉक के टेबल में देखने वाले हमनों 4 है तो 4 कैसे देखते हैं बेटा 40 के 0 जल्द देखे बताओ अपने लॉक टेबल में देखके बताएंगे 40 का 0 कितना है बेटा 40 का 0 कितना है बताएंगे कितना होता है हाँ 6020 यह होता है यह होता है 6020 और यहाँ पर 4 था 4 यानिकी एक डिजिट तो आंसर क्या आएगा 0.0 में आएगा माइनस 3 आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर लॉक 10 तो 1 होता है तो बस यहाँ पर माइनस 4 रहेगा बस इसको हल करना है बेटा हल करता ही आंसर आपके सामने होगा लीजिए तो इस तरह से लॉक का टेबल का प्रयोग किया जाता है और अब चलो यह जो कुछ मैंने सिखाया है इ देखेंगे चलो तो अब आते हैं मेन मुद्दे पर जिसके लिए यह सब्च कर रहे हैं हम लॉक टेबल देखना क्यों सीख रहे हैं लॉक टेबल के यूज क्या है चले अब उसकी बारे बात करते हैं तो गौर्द सुनेंगे चलिए एक प्रस्ण आपको दिखाता हूं कैसे प्रस्ण आएगा वो देखना बेटा कैसे प्रस्ण आता हूं देखना मालों एक्जाम में प्रस्ण आया की की ऐसा लिखा है Zn, Slash, Zn, 2 Plus, 0.01m, Double Slash, Cu, 2 Plus, 0.1m, Slash, Cu, देखो, ऐसा लिखा हुआ आएगा, इसको क्या बोलते हैं? इस तरह से लिखने को क्या बोलते हैं? अब आपको प्रश्न में कुछ दिया हुआ है, तो आपको प्रश्ट में दिया हैं, क्या दिया है? E0 का मान, Zinc का होता है, मायनस 0.76V, और E0 का मान, कॉपर का होता है, प्लस 0.34V. तो याद रखना, प्रश्ट में हमेशा ये वाला value दिया रहता है. हमेशा ये value दिया रहता है तो आगे बढ़ें तो चलो अब किसी ने बोला चलिए एम एभ गयात कीजिए एम फ कमान गयात कीजिए इसल वीभाव गयात कीजिए तो बेटा इस वक्त आप के सामने जिंक और कॉपर का बना हुआ एक बैटरी है जिंक और कॉपर का बना हुआ एक बैटरी और कोई आपसे कह रहा है चलो इस बैटरी का विभाव ग्याद करो EMF ग्याद करो कैसे करेंगे चलो सिखाता हमें आपको आरा कि यह जानते हैं मैं करा चुका हूँ कैसे करोगे बेटा EMF E naught of cathode minus E naught of anode minus 0.0591 upon n log anodic concentration upon cathodic concentration चले कुछ बातों को समझ लीजिए पहली बात कि जिस element का E naught का value छोटा होता है वो anode होता है समझ गये ना यह आपको करवाया जा चुका है पिछले दो क्लास पहले यह मैं करवा चुका हूँ आपको और जिस element का E naught का value positive होता है बेटा वो cathode होता है यह आपने पढ़ लिया है और शाथी साथ आपने यह भी पढ़ा होगा यह भी याद होगा आपको इस double slash के left में जो होता है वो हमेशा anode होता है और इस double slash के right side जो होता है वो हमेशा cathode होता है याद आया left में हमेशा anode right में हमेशा cathode तो बेटा तुमने कहा कि इस double line के इस तरफ anode होता है तो इसका यह मतलब निकला कि यह जो सांधरता का मान दिया है इसे को आप anode का सांध कहो ग네요 आपने Right Side Right Side को कैफोड का है तो यह जो सांध रता का मान दिया इस इस्वाप कैफोड का सां रता यानल कि कैफोडीक कंसंट्रेशन कहोगे चलिए वेल्यू पूटाप करें बैली पूटाप करें क्या होगो देखना इम्य कैफोड और कौन है пох Cheese कौन है बटा तो तो कैथोड है copper अनूड कौन है जिंक एन कमान आप निकाल ही लोगे और बताओ उपर किसका सांधरता अनोड का सांधरता अनॉड कौन है जिंक तो यहाँ जिंक आयन का सांधरता लोगे यहां पर कॉपर आयन का सांधरता लोगे चलो वैलू पूट अप करें कैसे वैलू पूट अप करेंगे बैटा यह देखो यह में कॉपर का इनॉट किता दिया है प्लस 0.34 जिंक का माइनस 0.76 अब जल्दी बताओ 0.0591 एन कमान किता होगा इस प्रश्ण में एन कमान कितना हो जल्दी बताएंगे एन कमान किता होगा यस टू टू होगा एन कसे निकालते हैं यह भी सीखा चुको हूँ मैं लॉग आगे बढ़ते हैं अब बैटा जिंक आयन की सांधरता किति दी भी है जीरो पोइंट जीरो वन और कॉपर की सांधरता 0.15 अब इसको आगे हल कर दें कैसे करेंगे मैं कैसे हल करने दीखाता हूं तो आप पहले क्या करो आप पहले क्या करो जल्दी पाऊ इसको इसको पहले घटाओ कितना रहा बता हु जह 0.34-0.761 को फार अ को इसका मान कितना रहा पताने है यह 1.1 के आसपास आएगा अभर गाई इसको भाग करो 0.0591 को 2 से भाग दोगे 2 से भाग दोगे ये करीब आएगे बटा 0.02955 के आसपास आता है करेक्ट आगे बढ़ते हैं जी अब आपके पास क्या है बटा लॉग उपर में 0.01 लिखा है तुसको मैं ऐसे लिख सेकता हूं क्या 10 to the power minus 2 और 0.1 को 10 to the power minus 1 कर सकते हैं आगे बढ़ते हैं अब इसी को मैं और कैसे लिखूंगा आगे बढ़ते हैं यह देखो कैसे करेंगे 1.1 minus 0.02955 बेटा इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं क्या लॉग 10 to the power minus 2 minus log 10 to the power minus 1 ऐसे लिखेंगे न आगे बढ़ते हैं 1.1 0.02955 अब जल्दी बताओ यह 10 के power में होता है सामने आता है तो नीचे उतार दिया log 10 to 1 होता है यह इसको भी सामने लाइए क्या हो जागा अब यहां पर कित्ता बचेगा यहां पर चिता बचेगा यह तो 1.1 0.02955 तो यहां पर बचेगा 1 तो बस अब आपो क्या करना है सिर्फ इससे इसको घटाना है और आशार आपके सामने होगा चलिए इसको इबर हल करो बचा इसको बताएंगे यह दिख रहे कि नहीं थोड़े नम बड़ा कर दूंगे स्क्रीन को पर पहले स्क्रीन ले लो इसका वोफुली दीख रहा होगा दीख रहा है मेरे ख्याल से यह दीख रहा है जिद्धार बेटा 1.07 क्या सपसाएगा 1.07 वोल्ट तो क्या समझे जिंक और कॉपर से बना हुआ बैटरी का जो यह मेफ है यानि कि सेल भी बहुत 0.07 वोल्ट होगा तो देखिए इस तरह से लॉक टेबल का प्रयोग करना पड़ेगा हारा कि यह लॉक टेबल देखना नहीं पड़ी फिर भी कैसे करना मैंने बता दिया चलो और एक्जांपल करेंगे तो आज एक लास में हम सेल भी बहुत निकालना सिखेंगे बेटा इसके स्क्रीन शॉट लीजिए फिर अगला एक्जांपल देखते हैं कि फोड़ा स्क्रीन बढ़ा कर दूं ओके इस तरफ को सामने आ रहा है कुछ इस प्रकार का दिख रहा है बेटा ऐसा दिख रहा है प्रश्ण में लिखा हुआ है कि जेडेन स्लैस जेडेन टू प्लस यहां लिखा है टेंट पावर टेंट पावर माइनस थ्री एम डबल स्लैस यहां लिखा है बेटा एजी प्लस टेंट पावर मा सेजी और अब प्रश्ण काह रहा है चलो इस सेल रिप्रेजेंटेशन के लिए एम फ कमान गयाद करो कैसे गयाद करोगे तो आपको क्या दिया रहे प्रश्ण पता है न आपको हमेशा इनाट का मान दिया हुआ रहेगा इसके लिए परेशान नहीं होंगे तो जिंक का मैनस 0.76 वोल्ट होता है और इनाट का मान कॉपर नी इसिलवर है ना तो सिलवर का इनाट का मान होता है जिरो पॉइंट एड जिरो वोल्ट यह हमें सब प्रस्न में दिया रहता है चलो इस्टाट करें अब किसी ने बोला EMF ज्याद करो चलो ज्याद करते हैं भई को दिकत नहीं है EMF यहां क्या लेंगे कैथोड का E0 यहां एनोड का E0 0.0591 यहां N कमान यह देखिए यहां पर क्या लेंगे एनोड की सांधरता यहां पर कैथोड की सांधरता चले पूटप करें सारे वैल्यूस बहुत इजी है यह चलो करते हैं बटा तो EMF कैथोड कौन है इस बार तो मैं आपको पहले ही सिखा च चोटा होता है वह एनोड होता है और जिसका वैल्यू बड़ा होता है वह कैथोड होता है या यू कहो कि इस डबल लाइन के इस डबल लाइन के लेफ्ट में जो होता है वह एनोड होता है और राइट में जो होता है वह कैथोड होता है तो मैंने कहा इस डबल लाइन के साइड साइड है तो यह कहला है बटा कैथोडी कंसेंट्रेशन लीजिए कहानी को आगे बढ़ाते हैं यहां कैथोड को नभई कैथोड है सिल्वर एनोड को नभई जिंक 0.0591 एन कमान निकाल लेंगे कोई बहुत बड़ी बात नहीं है लॉग जल्दी बताओ उपर किसका सांधरता जाएगा उपर जाएगा एनोड यानिकी जिंक आयन का सांधरता और नीचे सिल्वर आयन का सांधरता अब याद दिला हूँ आपको पिछले के पिछले क्लास में आ आपको एक बात बताया था कि बेटा आपको भले ही ये पता है कि जिंक का सांधरता यहां रहेगा और सिल्वर का सांधरता यहां रहेगा यह जानके सिधा इस वैल्यू को और इस वैल्यू को पूटप मत कर देना वहना भटक जाओगे कैसे भटक जाओगे देखो बेटा उ आपको दो क्लासेस पहले बताया था कि इस डिब्बे के अंदर कम से कम एक बार इन आयनों eerste एक बार इन नो को जरूर रखेंगे तो रह धिया अब चलो फूट आप जल्दी बताओ, silver का value किता है भई, silver का E0 का मान है, 0.80, zinc का मान, minus 0.76, 0.0591, अब बताबटा, n का मान किता होगा, इस प्रस्ण में, n का मान किता हो, जल्दी बताइए मेरे को, इस प्रस्ण में, n का मान कितना होगा, zinc है और silver है, n का मान किता होगा, 2, 2, आपको मैंने 2 classes पहले सिखाया था, n का मान कैसे निकालते हैं, फिर भी एक shortcut बताता हूँ, फिर भी एक simple shortcut बताता हूँ, n का मान कैसे निकालते हैं, सुनो, अगर आपके पास 2 धातू है, जिसमें plus 1, plus 1 charge है, तो बटा, n का मान होगा 1, अगर किसी धातू में 2 plus charge है, और दूसरे धातू में 2 plus charge है, तो n का मान होगा 2, अगर किसी धातू में 2 plus charge है, और किसी धातू में 1 plus charge है, तो यह balance निहीं है, तो बैलेस करने के लिए, इसको 2 से multiply करते हैं तो ये भी N कमान क्या हो जाएगा 2 अगर किसी धातु का M कमान 3 माम कीज़े valency 3 प्लस है और एक में 1 प्लस है तो N कमान होगा बटा 3 लेकिन अगर किसी धातु में 2 प्लस चार्ज है और एक में 3 प्लस चार्ज ये balance नहीं है तो balance करने के लिए इसका हम cube करेंगे इसका square करेंगे तो N कमान क्या हो जाएगे बटा 6 तो अगर आपको N कमान direct देखना है तो ऐसे भी याद रख सकते हो आप N कमान अगर direct देखना चाहते हो तो ऐसे भी याद रख सकते हो बेटा कि अगर 2 प्लस है और 1 प्लस है 2 प्लस है और 1 प्लस तो n कमान क्या होगा 2 तो आप इसका भी प्रयोग कर सकते हैं ये शॉटकट है मतब डायरेट देख के आप बता सकते हैं n कमान कीता होगा आगे बढ़ते हैं तो मैंने कहाँ इस प्रषण में n कमान होगा 2 अब value आगे बढ़ाते हैं बेटा लॉग बता जिंक का सांधर रता कितना है 10 to the power minus 3 और सिल्वर का सांध रता बेटा 10 to the power minus 2 पर आपको square करना भूलेंगे नहीं square करना है square करना है चलो आगे बढ़ते हैं अच्छा इसको हटाएता हूं किता रहा है बेटा 1.5 करेक्ट यह आएगा बेटा 1.5 के आसपास आगे बढ़ते हैं इसको divide करने से क्या आता है इसको divide करने से क्या आता है कि यह थे ना कितना 0.0295 0.0295 यह आएगा 0.0295 अच्छा मैं आपको एक सलाह दूँ एक सलाह दूँ बेटा n कमान आप जितने भी प्रश्ण आपके पुस्तक में दिये हुए हैं गौर सुनना जितने भी प्रश्ण आपके पुस्तक में दिये हुए हैं सभी प्रश्ण में n कमान या तो एक होगा या दो होगा बस बहुत रेर केस में ऐसा होता है कि n कमान 3 होगा या n कमान 6 होगा तो याद रखना आपके प्रश्ण में आपके पुस्तक में आपके सिलेबस में जितने प्रश्ण दिये हुए हैं सब में n कमान या तो 1 होगा या कि जब आप जब आप एन कमा तू लेटे हो तो तो जिरो पॉंच फाइफ नाइब वन को जब टू से डिवाइट करते हैं तो जिरो पॉंच जिरो टूरन फाइफ इसको याद कर लो एक्छुलिंच चाहता हूं कि सब याद कर लो कि मुझे पता है की 90 प्रतिसत नब्ब प्रत प्रश्णों में एन कमान टू ही होगा एन कमान टू ही होगा तो जब मुझे पता है कि एन कमान लगभग टू होगा तो क्यों नहीं सीधा 0.0591 डिवाइड़ बाइट टू का वैलू ही आद कर लू ताकि बारबर मुझे भागित करने में परिशानी ना हो तो याद रखना कमान टू प्रश्णों में ज्यादा देखा जाता है तो कहें माथा पाची करों कि अल гол तो सीधा याद कर लेना जादा चरहेगा सीधा आप इसको याद कर लिए आपका समय बच जाएगा आपका समय बच जाएगा अब आगे बढ़ते इधार क्या लिखा है इसको कैसे हैं चलिए आगे बढ़ते हैं फिर तो क्या होगा बैटा यहां लिखा 1.5 0.02955 अब इसक ऐसे लिखो गया लॉग 10 के पावर में माइनस 3 3-2OP-2 लॉग 10 के पावर में माइनस 4 चलो और आगे बढ़ाते हैं यह क्या हो जाएा बीटा माइनस 3 और माइनस 4 तो पता यह किता हो जाएक अंसर इसका यह न बेटा इसको जब हल करोगे तो इसका जाएगा वन तो चले फिर इसको पूरा हल करके मुझे फाइनल आंसर मुझे बताएंगे मैं उपर से नीचे कैसे आ रहे हैं मैंने सिखा दिया अब इसको फाइनल आंसर आपको बताना है बेटा ट्राइ करो चलो बनाएए मैं भी पीछे आएगा क्यों यह तो वन आएगा है ना चलो तो बस इसको माइनस कर दीजिए आंसर आपके सामने होगा आंसर बताईए मैं भी आपके पिछे पिछे आंसर बताता हूं 1.5 तो यह 1.47 बोल्ट के आसपास आएगा करेक्ट बताईए ऐसी होगा ठीक चलो अब अगला आपके सामने है बेटा इस बर आपके सामने आया है कॉपर कॉपर टू प्लस इसको ऐसे लिखते हैं ठीक है एक काम करते हैं एक दूसरा तरीका है देखो सीउगे प्लस ए जी प्लस 10 कि पवार मायनस 4m जीबस सीउटimme प्लस ए मधी लिजिए एक प्रस्टन आगया है और आपको मैं इनोर्ट का मानदे देता हूं चाहता है लिए-शीजिआभ और यही norm in अब सबसे पहले आप मुझे बताओ इस प्रस्थि में cathode anode कौन होगा ? वैटा cathode anode कौन होगा तो पहचानने का तरीका क्या है जिसका i0 का value छोटा होता है वह क्या रहता है एनद और जिसका i0 का value बड़ा होता है हो क्या होता है वैटा Cathode यह नोट कमान दिया है उससे आप जान जाओगे जिशका वैलू छोटा है वो एनोड जिसका वैलू बड़ा है वह कैथोड। इसके लावा एक तरीका और है कि किसका आक्सी करन हो रहा है किसका अपचैन हो रहा है देखो कॉपर कॉपर में 0 चार्ज है और अब यहाँ कॉपर में 2 प्लस चार्ज आ गया यानि कॉपर इलेक्ट्रॉन दान कर रहा है और दान कर रहा है कॉपर इलेक्ट्रॉन दान कर रहा ह एनोड यादा गया सिल्वर में प्लस वन चार्ज है और यहां सिल्वर में कोई चार्ज नहीं है तो बेटा प्लस वन से तुम जीरो में जा रहे हो याने कि सिल्वर ग्रहन कर रहा है और ग्रहन करने वाला कैथोड होता है तो यह तरीका यह भी है कौन इलेक्ट्रॉन दान कर कर रहा है कौन इलेट्रॉन ग्रहन कर रहा है इसके माध्यम से भी आप पता कर सकते हो कौन कैथोड कौन एनोड है लेकिन मैं आपको हमेसा कहता हूं एक सिंपल तरीका अपनाएंगे ताकि गलती ना हो और हर बच्चा समझ सके तो अगर आपको कैथोड एनोड के वैल्यू को बीना देखे अगर यह पता करना कि कौन एनोड है कौन कैथोड है एक लॉजिक बस क्या जो लेफ्ट में होगा वह एनोड जो राइट में होगा वह कैथोड बस इतना ही याद रखना जब भी आपके सामने कोई प्रस्ण आएगा जो सबसे लेफ्ट में होगा जो सबसे ले होता है वही एनड होता है इस पूरे अभिक्रिया में सबसे लेफ्ट कौन है कौपर तो जो सबसे पहले दिखता है जो तत्व औस अबसे पहले में लेफ्ट में लिखा जाएगा तो चिंता ना करें अगर आपको cathode anode पहचाने में परिशानी हो रही है जो चाहे अभिक्रिया हो चाहे अभिक्रिया दिया हो चाहे cell representation दिया हो जो सबसे left में दिखेगा जो सबसे पहले दिखेगा वही anode होगा जो सबसे पहले दिखेगा वही anode होगा और मुझे सबसे पहले copper कॉपर दिखा तो कॉपर ही एनोड होगा और सिल्वर कैथोड तो उस हिसाब से फिर तुमने कहा कि कॉपर एनोड है तो कॉपर का सांधरता एनोडी कंसंट्रेशन कहलाएगा और सिल्वर कैथोड है तुसके सांधरता को कैथोडी कंसंट्रेशन कहेंगे फिर से रिपीट करता हूँ अगर कॉपर एनोड है तो कॉपर का जो सांधरता है वो एनोड का सांधरता कहलाएगा पर कॉपर का सांधरता उस तरफ दिया है तो इससे फरख नहीं परता कहां पर दिया है तुमने सूतरे में लगा दूँ चलो मैं कितने तुनहें नोटिस किया होगा मैं जब भी आपको नुमेरीकल कर वाता हूं तो जितने बार मैं numerical कर बाता हूँ हर बार सूत्र को जरूर लिखता हूँ तो मुझे सूत्र याद है मैं direct value put up कर सकता हूँ पर आपको मैं हितायत दे रहा हूँ यह समक करना जितने बार numerical बनाओंगे उतने बार सूत्र लिखना तब तो आपके दिमाय में च्छपता जाएगा दिया देखना तो अब यहां देखना क्या करोगे कौन क्या थोड़ा भई si si liver कौन अनुद कोपर कोपर जल्दी बता ओ राख कहाँ एन कमाननरा चाहीं यहां 1 प्लस है यहां 2 प्लस है जब 2 प्लस 1 प्लस रहते है तो एन कमांड टू होता है जल्दी बताओ एनोड कौन है कैथोड कौन है तो बेटा एनोड है एनोड है कौपर तो यहां कौपर आयन को रखेंगे यहां सिल्वर आयन को रखेंगे बस फिर क्या है चलिए वैल्यू पूट अप करते है चलो बता जल्दी से सिल्वर का मान किता है बेटा 0.80 कौपर का मान किता है बेटा 0.34 इसको डिवाइट करेंगे टू है तो 0.02955 लॉग कौपर का सांधरता किता दिया है टेंड पर मैनस टू सिल्वर का सांधरता टेंड पर मैनस फोर पर एक बात जो मैं भूल रहा हूं और आप भी भूल सकते हैं स्क्वायर करना भूलेंगे नहीं उपर टू प्लैस से निचे बैलेंस करने के लिए स्क्वायर करेंगे बस फिर आगे आपको पता यह बटा क्या करना चलो फिर हल करके बताओ मुझे क्या असार होगा इसका हल करके बताओ 0.80 0.34 यह कैसे हो जाएगा अंत में कैसे होएगा यह हो जाएगा बटा मैनस टू मैनस एट आप छाहू तो हो तो पिछले इगजामपल देख सकते हो मैंने कैसे किया पिछले क्छले एगजामपल में कैसे किया था न से वसी करते था थोड़ा शॉटकट मार दि या डारेट ऐसे कर सा तो लीजिए तो आप इसको हल करके बताओ बैटा क्या अंसर आएगा चलो फिर भी मैं भी ट्राइक करता हूं इसको मैंस करो तो 0.80 और 0.34 किता आएगा मैंस करेंगे 0.80 माइनस 0.34 किता रहा बैटा 0.46 क्या सपस आएगा 0.46 आगे बढ़ते हैं 0.02955 अब जल्दी बताओ इसको हल करो किता आएगा यह आएगा बैटा 6 कितना आएगा 6 अब जल्दी से इन दोनों को गुड़ा करो किता रहा है गुड़ा किता रहा है 0.02955 गुड़ा करेंगे 6 से मैं अभी के समय बचाने के लिए यह से कल कुलेटर का यूज कर रहा हो अगज जाए इसको आप गुड़ा करोगे बैटा जीरो पॉइंट56 है श्यों गुड़ा करने से इन सर्थ आ रहा है मैं भी यहां करता हूँ आप भी वहां किजिए 46-0.1773 यह आंसर आ रहा बेटा 0.28 वोल्ट के आसपास इसका आंसर होगा अच्छा आपने एक चीज़ नूटिस किया यह सब बैटरी हैं यह सब बैटरी है और किसी का भी वोल्ट बहुत ज्यादा नहीं आ रहा है 0.5, 0.7, 1.2, 1.3 पर किसी के 10 वोल्ट नहीं आया एक भी 15 वोल्ट नहीं आया तो देखना बहुत छोटे छोटे वैल्यू आ रहे हैं तो प्रस्ट नहीं यह वैल्यू इता छोटा क्यों आ रहा है तो बेटा क्योंकि आप यहां पर जो सांधरता लिया हो यहां पर देखो ना ह हमने यहां पर जो सांधरता लिया हुआ है यहां पर हमने जो सांधरता लिया है बहुत कम है तो हम जो बैटरी बनाते हैं हम यहां पर जो बैटरी बनाते हैं यह बैटरी कितना वोल्ट पैदा करेगा वो इस बास से तै होता है कि एनोड का सांधरता और कैथोड का सांधरता कितना है जितना ज्यादा सांधरता लोगे उतना ही ज्यादा EMF का मान आएगा पर देखो ना जितने प्रश्ण मैंने आपको बताए सब में सांधरता का कमान बहुत कम है सांधरता का मान बहुत कम है आप देख सकते हैं यहां पर 10 to power minus 2 10 to power minus 4 इसका value इतना कम होता है इसलिए EMF कमान बहुत छोटा आता है यहां जो आप क्योंकि सारे आपके पूस्तक के ही प्रस्ण है तो आपको जितने निमेरिकल जितने निमेरिकल आपको प्रस्ण आपके पूस्तक में मिलेंगे सभी प्रस्ण में ऐसे ही सांधरता दिये जाएगा 10 पर मानस 4, 10 पर मानस 2 या ऐसा लिखा हुआएगा 0.01, 0.01 ऐसा टैप का value लिखा हुआएगा तो लीजिए अब मैंने आप लोगों को सिखा दिया कि किसी भी बैटरी का, किसी भी बैटरी का, किसी भी वैद्यूत रसाइनिक सेल का EMF कमान कैसे ग्याद करते हैं तो बैटर सूतर मैंने आपके सामने लग दिया सूतर प्रेयोग करना बहुत आसान था बस आज के क्लास में हमने एक्स्ट्रा क्या सिखा log कैसे देखते हैं तो यहां कुछ भी मान आएगा, अब यहां कोई भी याद रखना बोर्ड एक्जाम में लॉक टेबल नहीं मिलता, तुमको क्या रगता है, बोर्ड एक्जाम में परिच्छा देने के लिए तुम किसी दूसरे सेंटर में जाओगे, तो वहां सेंटर वाले एक प्रस्ट्रा के लिए आपको लॉक टेबल बाटेंगे, ऐसा भी सकता है, नहीं भी मिल सकता, इसलिए प्रस्ट्रा में बगल में लॉक का वैल्यू दिया हुआ आता है, लॉक का वैल्यू दिया हुआ, तो माल लो यहाँ पर आया 10 पर मैनस 2, 10 पर मैनस 4, तो यहाँ तो खर लॉक का टेबल प्रयोग में नहीं आया, यहाँ पर लॉक का 10 पॉर मायनस 3 का मान इतना होगा ऐसा लिखा हुआ था आपके प्रश्ण में आता लॉग 4.33 इंटू 10 पॉर मायनस 4 का लॉग का मान इतना होगा तो प्रश्ण में लॉग का वैलू दिया हुआ था फिर क्या बचा जब लॉग का वैलू दे ही देगा जब lock का value दे देगा तो बस मैं यहां और यहां put up कर दूँगा answer मेरे सामने होगा अगर lock का value प्रस्ण में दिया हुआ आएगा तो बस यहां और यहां रखके minus करूँगा answer अपने मेरे पास आ जाएगा तो चिंता ना करें lock table देखने तो आपको आना चाहिए फिर भी अगर आपको lock table कोले के चिंता है कि भई board exam में कैसे करेंगे तो आसान सा जवाब है lock का value प्रस्ण में दिया रहता है तो अभी मैं जब इस chapter को जब हम खतम करेंगे तो chapter को खतम करने के बाद जब मैं आपको प्रस्ण करवाऊंगा देखना उस प्रस्ण में lock का value आपको दिया रहूंगा उसे समय बच जाएगा और वो ऐसा ही प्रस्ण आता भी है तो अब मैंने बेटा आज एक लास में आपको सिखा दिया कि lock table कैसे देखते हैं और उसके मतंसे हम कैसे EMF जाद करते हैं पूरे चप्टर में हम किस चीज के बारे मेंmy पढ़ रहे हैं हम पढ़ रहे हैं बेटा इलेक्ट्रोलाइट्स के बारे में याने कि वैदुत अभघ cooks के बारे में कि जब से चेपटर दर सुरू होगा है तब से हम इस चेपटर में एलेग्ट्र headlines की बारे में पढ़ रहे हैं जो वैधुद अभघर्टे हो उसके बारे में पढ़ रहे हैं अब वहुत कुछ हमने सीख लिया है अब तक बहुत कुछ हमने सी करते यह हमारे आम जीवन में किस तरह से सामिल होते हैं यह सारी बाते इस चेप्टर में हम सीख रहे हैं तो अब तक हम लोगेने क्या सीखा पयला जो टॉपिक था उस टॉपिक के अंदर हम लोगेने यह सीखा कि जब किसी वैदोत अब घटिये यानि कि उलेक्ट्र आइट का हम एलेक्ट्रो लाइसीस करते हैं यानि कि वैदुत अब घटन करते हैं जब उससे हमें तत्व बंते हुए मिलते हैं यहाँ पर किलोरीन गैस बनेगा यहाँ पर सोडियम धातुब मिलेगा आपने पहले टॉपिक में यह पढ़ा था कि यह जो वैदुत अब घट्य होते हैं इलेक्ट्रोलाइट होते हैं इनसे हमें क्या फाइदा मिलने वाला है तो हमने देखा कि वैदुत अब घटन के माध्य हम से यानि कि electrolysis करके हम इन electrolytes के थूँ कुछ elements हम बना सकते हैं अभी element कितने बनेंगे कितने देर में बनेंगे सब पढ़ चुके हैं उसके बाद इस chapter में हमने क्या पढ़ा उसके बाद हमने इस chapter में ये पढ़ा कि कैसे कैसे ये वैदुत अब घट हमें electricity पैदा करके देंगे देखिए कितने फायदे मन होते हैं ये electrolyte कितने फायदे मन होते हैं electrolyte आपने यहां electrolyte लिया फिर आपने यहां electrolyte लिया था आपको याद होगा बेटा फिर आपने यहां electrolyte लिया था तो आपको याद होगा एलेक्ट्रो लाइट North chercher तो आपने पहले टॉपिक में यह सीखा कि कैसे हम किसी फ्रेक्टो लाइट से तत्व का निरौाढकर सकते भुंप बना सकते दूसरे आप में यह सीखा कि कैसे हम इन एक्ट्रोयट को आध्यां से इस एक्टिक के माध्यम से एक्टिसीटी जन्रेट कर सकते हैं यानि कि तूरित हम यहां पर एक्टिक्प कर रहे तो आप समझ सकते हो कि इलेक्ट्रोलाइट कितने काम के चीज है, हमारे लिए कितना कुछ करके दे रहा है, कितना कुछ करके दे रहा है, हम किसी इलेक्ट्रोलाइट के माध्यम से तत्व बना सकते थे, किसी इलेक्ट्रोलाइट के माध्यम से बिजली उत्पन कर सकते थे, इनमें और किस प्रकार के गुर्धर्म होते हैं आज के क्लास में हम यह सीखने वाले हैं कि यह जो इलेक्ट्रोलाइट होते हैं यह जो इलेक्ट्रोलाइट होते हैं तो आज क्लास में हम क्या पढ़ने वाले हैं बेटा प्रापर्टिस ऑफ इलेक्ट्रो लाइटिक सॉल्यूशन याने की वैद्यूत अब घटनी विल्यान जो होते हैं वैद्यूत अब घटनी विल्यान जो होते हैं आज हम उसके प्रापर्टिस करेंगे मैंने क्या बोला बेटा आज एक लास में हम जो वैद्यूत अब घटनी व million होते हैं उनके गुड़ धर्म पढ़ेंगे उनके प्रापर्टिस पढ़ेंगे तो क्या पढ़ने वाले हैं चले देखते हैं तो मैं एक चीज पूछता हूं आप लोगों से कि बेटा गौर सुनेगा मैं क्या बता रहा हूं एक मिनाट ना एक मिनाट एक मिनाट एक मिनाट एक मिनाट हाँ यह पताओ यहां पर व्यादुद अब घटन हुआ तो इलेक्ट्रोलाइट तत्व बनाके दे रहे हैं आपको यहां पर बिजली बनाके दे रहे हैं पर आपको पता है बेटा इन दोनों चीजों में एक चीज क्या वैदुधारा प्रवाहित करने का छमता इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करने का टेंडेंसी बेटा अगर आप इस कंटेनर के अंदर ग्लुकोस को लिये होते तो कोई फायदा नहीं होता अगर आप इनके अंदर ग्लुकोस को या शुगर को लिये होते तो बिजली नहीं बन कंड़ esconduct किया यह अपने अन्दर से व्यदुद्धारा Πरवाहित होने का मौका देते हैं तो बेटा यह electrolyte जो कुछ कर पाया यह electrolyte जो कुछ कर पाए सिर्फ एक वजह से कर पायक इनके अंदर अपने के अदर व्यदुद्धारा कर सकते हैं तो मेरे कहने का मतलब है कि इस पूरे चैप्टर में देखना हर दिन हम जो भी टॉपिक पढ़ते हैं कहीं कहीं उसका संबंद इलेक्ट्रिसिट्टी कंड़क करने पर है तो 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 मेरे कहने के यह मतलब है कि आज हम प्रॉपर्टिस ऑफ पढ़ते आ रहों कि कोई भी चीज अगर इलेक्ट्रिसिटी कंड़क्ट करेगा तो उसे हम चाला क्या करते हैं अच्छा अब यह बताओ किस तरह की चीजें किस तरह की चीजें इलेक्ट्रिसिटी कंड़क्ट कर सकती हैं किस तरह के चीजों में वैदुधारा अपने अंदर स प्रूंद छोली अवस्था में होगा या फिर वह लिक्वीड अवस्था स्थां याद रणा गैस ए Серफ एलेक्ट्रिसिटी नहीं करता तो मैं क्या बता रहा हूं मैं क्या हम कहते हैं मैटलिक कंड़क्टर क्योंकि मैटल्स ही मैटल्स ही थोस अवस्था में इलेक्ट्रिसिटीक कंड़क्ट करते हैं बस ग्रेफाइट को छोड़ दो ग्रेफाइट उसका ड्रावबेक था तो घौर सुनना अगर कोई चीज थोस अवस्था में हैं और अगर वह इलेक्ट्रिसिटीक कंड़क्ट कर रहा है तो कंफा में कि मैटल हो घातु होगा और इस ताइप के चालक को इस तरह के चालक को हम क्या बोलते हैं लिकविड है तो बताओ कोई भी लिकविड कप करेगा इस अगर वह होगा इलेक्ट्रो लाइटिक सॉल्यूशन याने की वैदुद अब घटनी विलियन तो गौर सुनेंगे चालक दो ही प्रकार के होते हैं बेटा पिन केता चुछ हर दो ही टैप के होते हैं या तो मेटली कंडटर या तो इलेक्टिलाइटिक कंडटर अब जब समस्ते में चाहता हो यह देखो मैंने यहां पर मैंने यहां पर एक धातु ले लिया और इस ढाटु को मैंने बाहर एक सरकीट से जोड़ दिया इसको एक सरकीट से जोड़ दिया और अब यहां से मैं इलेक्ट्रिसिटी दूंगा तो प्रस्ट यह उठता है कि यह जो मैंने धातू लिया है यह जो मैंने धातू लिया है क्या यह धातू electricity गंड़क्ट करेगा हम जी करेगा तो जब भी कोई धातू electricity कंड़क्ट करता है तो हम बोलते हैं वह metallic conductor है क्या है metallic conductor और अब देखना इस बार में क्या करूंगा इस बार मैंने बरतन ले लिया उस बरतन में मैंने पानी ले लिया और पानी के अंदर मैंने वैदूत अभगट डाल दिया यालिक तर दो यानि कि इलेक्ट्रोड डाल दिया और उसके बाद उसके बाद इसके अंदर मैंने दो इलेक्ट्रोड लगा दिये और अब मैं यहां से इलेक्ट्रिसिटी दूंगा तो प्राश्ण उठता है कि क्या यह विल्लियन इलेक्ट्रिसिटी कंड़क्ट करेगा हाँ जी करेगा तो धा सुना बेटा कोई भी चीज अगर इलेक्ट्रिसिटी कंड़क्ट कर रहा है तो वह दो ही चीज हो सकता है या तो वह धातु हो सकता है या तो वह धातु हो सकता है इसको बोलते हैं बेटा मैटैलिक कंड़क्टर और इसको बोलते हैं ही इलेक्ट्रोलाइटिक कंड़क्टर अब भeटा धातूरिक जो चालाक होते हैं इसके बारे में हम चीज़ों को आगे बढ़ाऊंगा तो आज के class में हम ये देखने वाले हैं कि जो वैद्द अब घटनी विल्यान होते हैं यानि कि electrolytic solution होते हैं क्योंकि वो एक चालक है क्योंकि वो एक चालक है तो आखिर इस तरह की विल्यान में और क्या गुड़ धर्मा होता होगा मेरे दिवाग में प्रश्ण आ रहा है कि भई धातू भी एक चालक है और यह जो विल्यान है ये भी एक चालक है तो दोनों में क्या समानवाटे होती होंगी दोनों के गुड़ धर्म सेम होते होंगे हाजी सेम होते हैं बेटा एक धातू अगर एक चालक है तो उसके जितने properties ह होते हैं वहीं सारे प्रोपर्टेस इसके भी होंगे घरता मैं सिर्फ एक ही फैर है क्या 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 की की जद धातु होते हैं वो अपने अंदर से वैदू-धारा प्रवाहित हुने देते हैं due to free electron due to free electron inhib impact electron कारण कोई भी धातू कियो वैदू-धारा अपने अंदर से प्रवारा हुने क्योंकि उसके अदर मुक्त इलेक्टॉन होते हैं और कोई भी विलिएन अपने अंदर से क्यों electricity कंड़क्ट होने देता है due to PSS free ions इन में आयांस होते हैं तो याद रखेंगे याद रखेंगे इनमें सिर्फ एक ही फरक है कि दहातू इलेट्रोनों के कारण वैधुत धरापरवाहित होने देता है और विलिएन आयांस के कारण बाकि इन में सब कुछ सेम होता है, सब कुछ सेम होता है, तो अब मैं यहाँ से आपको ये सिखाने वाला हूँ, कि एक वैद्यूत अब घटनी विल्लियन में क्या-क्या गुड होते हैं, और क्या इसके गुड इससे मैच करेंगे, कि हाजी करेंगे पहले इसका फटाक से स्क्रीन शॉट ले लो बेटा फिर आगे बढ़ते हैं बेटा सैम्यूल टेनेसली पॉसिबल नी है कि एक साथ में दो चेप्टर पढ़ा सकूं जो भी चेप्टर चलते जा रहा है उसको एक दम अच्छे से पढ़ते जाईए आप चिंत चेप्टर का अभी हम दस्वे लेक्चर में हैं अभी चेप्टर के हम दस्वे लेक्चर में हैं और अभी कम से कम और पांच-छे लेक्चर आने वाला है अभी और पांच-छे लेक्चर मुझे कराना है तो एक चेप्टर सोच रहे हो एक चेप्टर को पूरा करने में मुझे 12-15 lecture लेने पड़ रहे हैं 12-15 lecture देना पड़ रहा है जबकि मैं चाहता तो 7-8 lecture में भी chapter खतम हो सकता है दिखना इस्कूल में teacher क्या करता है 7-8 दिन में लगबग एक chapter खतम कर देता है तो इस कैसे संभव है तो मैं चाहता हूँ बेटा कि आप हर एक चीज को थोड़ी गहराई से समझो syllabus भली थोड़ा लेट में हो सकता है खतम होगा एक आत में डिले हो सकता है बिल्कुल हो सकता है लेकिन यकिन कीजिए जो सीखा के जाऊंगा वो यहाँ छप जाएगा तो थोड़ा सही होग करना पड़ेगा आपका मैं चाहता हूँ कि बोर्ड एक्जाम में आप जब उतरेंगे तो सबसे बेस्ट परफॉर्मेस दें आप तो इसलिए इतने लंबे-लंबे क्लासेस कैसे हो सकते हैं 10-15 क्लास एक चैपटर को पूरह और में 10-15 क्लास कैसे लग सकता है कच्छा 11 क्लास ले रहा हूं कर्णा 11 क्लासWow परमानुत-स्षरचना मिं ostr 22 अर्फ ट्रमानुश्चन तो मैं जो कुछ जानता हूं सब आपको बता आदू סब आपको बतादू इसलिए ठोड़ा टाइम लग रहा है पर थोड़ा कॉपरेट करेंगे यकीन मानिये जनवरी तक आते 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 आपका केमेस्ट्री बहुत स्ट्रॉंग हो चुका होगा बस आपको थोड़ा सपोर्ट करना होगा मेरा ठीक है तो हाँ तो अब वापस चलते हैं पर तुम्हेरे खाल से आपने इसके स्क्रीन शॉट ले लिया होगा बैटा तो अब मैं आपको यह बताने जा रहा हूँ कि आखिर इस वैद्यूत अब घटनी विल्यन में किस तरह के गुण होते हैं किस तरह के प्रॉपटी होते हैं तो अब स् अब घटनी विल्डियन के गुण, मैं आपको अब इस विल्डियन के गुण सिखाने जा रहा हूँ, प्लीज ध्या सुनना, पहला प्रापटी आपके सामने आ रहा है बेटा, पहला प्रापटी है प्रतिरोध, पहला प्रापटी है रजिस्टेंस, पहला प्रापटी रजिस् सिटी कंड़क्ट करता है तो करेंड के फ्लो को रोकने के लिए उसे अपोस करने के लिए उसके अंदर एक फिनोमीना पाया जाता है एक गुर पाया जाता जिसको बहुते प्रतिरोध है यह आपने पढ़ा है लोवर क्लास में मैंने कहा जब भी किसी वस्तू से वैदुद्ध प्रवाहित होता है करेंट फ्लो होता है तो करेंट के फ्लो को रोकने के लिए उसके अंदर एक प्रापर्टी पाया जाता है उसको बहुते हैं प्रापर्टी यह प्रापर्टी यह प्रापर्टी अंदर भी होता है और यह प्रापर्टी इलेक्ट्रोलाइटिक अंदर भी सबढ़ होंगे न तो वेटा पहला परापर्टी आ रहा ऊंगे तहेंगे आप से एक प्रश्ण मों सब्सक्राइवे कि यह देखो माल एगसा तो है मैं और ये एक धात्यू है कि बताएगा में इसे किसमें प्रतिरोध जादा होगा किस धातु में प्रतिरोध ज्यादा होगा जल्दी आसर दीजिए सही है बी वाले में आपको पता है ना जिस धातु के लंबाई ज्यादा होती है यानि कि लेंथ ज्यादा होता है उसमें प्रतिरोध ज्यादा होता है यानि कि प्रतिरोध यानि कि रजिस्टेंस लेंथ के समा जानुपाती होता है बेटा अच्छा एक दूसरा उदारण मैं आपसे पूछ रहा हूं C और D का यह देखो एक धातु है बेटा और एक और धातु है बताओ इस बार किसका प्रतिरोद ज्यादा होगा किसमें प्रतिरोद ज्यादा सी वाले का यानि कि इसका ज्यादा प्रतिरोध होगा जो मोटे जो ज्यादा एरिया वाले चालक होते हैं उनमें प्रतिरोध कम होता है जो पतले होते हैं उनमें प्रतिरोध ज्यादा यानि कि आप ऐसा कह सकते हैं इसका एरिया कम है इस वाले का एरिया ज्यादा है यानि कि प सिर्फ धात्विक चालक में नहीं होता वैदूत अब घटनी चालक में भी यह नियम लागू होता है क्या जरा यहां देखना गौर से देखना यह देखो बेटा मैंने एक कंटेनर ले लिया एक बरतन ले लिया और इस बरतन के अंदर इस बरतन के अंदर मैंने दो इलेक्ट्र लगा दिये और उसके बाद उसके बाद मैं इसके अंदर मैं इसके अंदर मैं इसके अंदर मैं इसके अंदर पानी ले लिया इसके अंदर मैंने पानी ले लिया और इसके अंदर फिर मैंने डाल दिया बैटा वैदुद अब घट यह कोई भी एक वैदुद अब घट यह डाल तूम मुझे बताओ कि क्या यह विल्यैन वैदु-धारा अपने अंदर से पर वाहित करेगा टो प्रतीरोध भी होका रजीस्टेस भी ज्यादा होगा और इस बरतन की चौणाई जितनी ज्यादा होगी एविया जितने ज्यादा होगा रजिस्टेस उतना ही कम होगा यह नियम यहां भी लागू हुआ यहां भी लागू हो रहता तो उस हिसाब से मैं ऐसा कह सकता हूं कि रजिस्टेस जो होता है वो लंबाई के सम प्रफल के वित्क्रमानुपाती होता है और अगर मैं और अगर मैं इस समानुपाती की चिंड को हटाऊंगा तो इस थरांक की रूप में इस साइन को दूँगा यह जो इस थरांक आप देख पारे हैं इस इस थरांक को रो कहा जाता है जो कि इस वक्त एक इस थरांक है और तो अब बताओ कोई आपसे पूछेगा किए प्रती रोद क्या है प्रती रोद क्या है तुम कहना किसी भी वैद्यूद अफ़ घटनी विल्याण में मैं वैद्यूद चालकता को रोकने का या अभोस करने का जोtles गुण पया जाता है उसी का क्या प्रतिरोध बोलते हैं प्लिज्स इसका स्क्रीन्षोट लेंगे फिर आगे बढ़ते हैं दिव्यांस जहां राजु के आरिया राजकुमार विवेक अंकीता है ठीक बढ़ते हैं ये पहला घुड़ था ये पहला घुड़ था क्या प्रतिरोध आगेब रस अब दूसरे होते हैं बेटा प्रतिरोध अलग चीज है और प्रतिरोधकता अलग चीज दोनों में फरक है दोनों में फरक ध्यान दीजेगा वहाँ पर वो क्या था रजीस्टेंस था इसको बोलते हैं बेटा इस स्पेसिफिक रजीस्टेंस इस इसको बोलते हैं इसको बोलता है इस पर बेटा यहां देखो फिर से मैंने यहां पर एक बरतन ले लिया एक कंटेनर ले लिया इस container के अंदर अब मैं फिर से दो clock लगा दूंगा ये देखिए मैं ने यहां से दो clock लगा दिया और अब इसके अंदर मैं पानी ले लूंगा और फिर उसके बाद इसके अंदर ढाल दूगा वैद्ध अफगहट ये तो यह देखो बेटा मैंने इसके अंदर एक वैदुत अब घट डाल दिया, क्या डाला हूं बताओ, क्या डाला हूं चलो बताओ, मैंने इसके अंदर कौन सा वैदुत अब घटे लिया होगा, सबको पता है सबको पता है NACL correct मैंने इसके अंदर NACL लिया अब तुम मुझे एक बापताओ बेटा अब तुम मुझे एक बापताओ इस पूरे विलियन में इस पूरे विलियन में प्रतिरोध होगा ना मैं यह नहीं जानना चाहता कि पूरे विलियन में कितना प्रतिरोध है बलकि मैं इस पूरे बरतन के अंदर एक खास जगह एक विशिष्ट इस्थान चुन लेता हूं तो यह देखो बेटा मैंने इसके अंदर एक खास जगह बना लिया मैंने इस बरतन के अंदर एक खास जगह बना लिया यह देखो मैंने इस बरतन के अंदर एक विशिष्ट इस्थान जो है चुन लिया जानते बेटा यह जो मैंने एक विशिष्ट इस्थान चुना है इस आयतान है बेटा वन सेंटीमिटर क्यूब तो गौर से सुनिएगा मुझे पता है पूरे विल्यन में प्रतिरोध है पूरे विल्यन में रजिस्टेंस है लेकिन मैं यह नहीं जानना चाहता कि पूरे विल्यन में कितना प्रतिरोध है मैं तो यह जानना चाहता हूं कि मैंने ज पूरा होगा सबतरफ होगा रजिस्टे सबतरफ होगा पर मैं यह जानना चाहता हूं सिर्फ इतने हिस्से में कितना रजिस्टेस होगा तो गौर सुनना तुम से पूछेगा विशिष्ट प्रतिरोध क्या होता है तो तुम कहना एक सेंटीमिटर क्यूब जितने हिस्से में कि कि इतना र्जिश्टेश होगा के बोलेघे क्या विश्ष्ट प्रतीरोध फिर इपीट करता हूं एक विश्ष्ष्ट स्थान 555 भाधिया कippy प्रतीरोध होगा उसी को प्रतीरोध रखता यह वीश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष प्रतिरोध कहते हैं और मैं आपको यहां से अगर मैं रोक वलग कर दूँ तो पते क्या मिलेगा, row equal to आर ए बाई एल तो यूँ समझ वो यह है सूत्र क्या निकालने का, विशिष्ट प्रतिरोध निकालने का और कोई आप से पूछेगा इसकी इकाई कितनी होगी इसकी इकाई कितनी होगी तो क्या होगा इसकाई काई यह देखो तुमने रो लिखा है उपर में रजिस्टेंस रजिस्टेंस की इकाई क्या होती है ओम एरिया काई-काई होता है बेटा cm² और लंबाई की इकाई cm तो कुल मिला के इसकी इकाई क्या बन गई नी ओम सेंटीमीटर तो लीजेए ये है विसीष्ट प्रति रोध की ऑकाई तो फिट से बहुआ रिपिट करतू कि क्या होता है तो तुम कहना एक विसीष्ट की स्थान में जो आपने चुना है और मैंने कट इतना मैंने कौन सा विशिष्टी स्थान चुना है एक सेंटीमिटर क्यूब तो मैं कहूंगा एक सेंटीमिटर क्यूब जीतने हिस्से में कितना रजिस्टेस पाया जाएगा उसे क्या बहुत इस्पेसिफिक रजिस्टेस प्रिस इसकी शॉट लेंगे इसका भी ओम मिटर दिया है हां यहां ओम मिटर भी ली सकते हैं इसे 不知道 किया है क्या मेंず की में कैमेश्टी में अक्सर देखनाँ हमों सेंटीमिटर ज़ाधा प्रेव crease होता है इससे में साश कारण नहीं है बस ऑन् Fragen निरिकाल दिया है देखना मिललय चयप्टर पढ历 थे विलियन तो इसमहें लोग सेंट सेंटीमीटर क्यूब लिगते थे तो इसका मुझे भी काता कि मिलाते हैं तक मैं आपको इस क्छ क्छीयर कर दूं अगरते हैं तो अब ये नियुस्ट फिस्ट प्ंतीरोद प्रतिरोद क्या था पूरे विल्यान में जो रलिस्टेस होगा उसे प्रतिरोद बोलेंगे और सिर्फ इतने हिस्से में जो रलिस्टेस होगा उसे बाएगे कि आपको ये तो पता है ना कि जिस चीज में रजिस्टेंस जादा होगा प्रतिरोद जादा होगा उसमें चालक्तव कम होगा ये तो सीम्पल सा लॉजीक है ने बेटा कि जिस विलियन में जिस विलियन में रजिस्टेंस जादा होगा उसमें कंडक्टेंस कम होगा तो कंडक् जो होता है वो रजिस्टेंस के याने की याने की याने की प्रतिरोध के विद्करम होता है याने की रेशिप्रोकल होता है याने की रेशिप्रोकल है बेटा रेशिप्रोकल मतलब अपोजिट रेशिप्रोकल मतलब अपोजिट में सिम्पल सा लॉजिक है अगर प्रतिरोध ज इसकी इकाई क्या होगी तो तुम लिखो बेटा 1 by R, R मतब रजिस्टेंस, तो 1 by Ohm तो यह क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा Ohm Inverse, Ohm Inverse, इसको ऐसे भी लिखते हैं, इसको मोह भी लिखते हैं, ध्यान देना Ohm Inverse को मोह भी लिखते हैं, और इसी को Capital S से भी दर्साते हैं, बे में कहीं पर भी अगर आपको Capital S लिखाव दिखें, इस चेप्टर में कहीं पर भी आपको Capital S लिखाव दिखें, समझ आना बेटा, वो Ohm Inverse है, याने की चालक्त्व का इकाई है, प्लिस कॉपी करेंगे इसको, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अब और, अब और important property आपके सामने आने वाला है, बेटा, अब next property है, next property है, चालक्त्व या विशिष्ट चालक्त्व, अब यहाँ देखें हैं, बेटा, अच्छा, यहाँ पर चालक्त्व लिखा है, यहाँ पर क्या लिखा था? हाँ, conductance था न, इसे, एक मिर्ट न, यह नहीं रहेगा, इसे हम कहते हैं, बेटा, विशिष्ट चालक्त्व लिखा है, याने की, याने की, specific conductance, specific conductance, या इसको conductivity भी कहा जाता है, अब इसको समझाएं, यह ज्यादा important है, यह थोड़ा ज्यादा important है, पर है बहुत सरल, important जरूर है, पर बहुत easy है, यह, बहुत easy है, चलो मैं आपको दिखाता हूँ, फिर से मैंने एक बरतन ले लिया, फिर से मैंने इसके अंदर दो इलेक्ट्रोड लगा दिये, फिर से इसके अंदर मैंने पानी ले लिया, और इसके अंदर फिर से मैंने एक वैदूत अब घटे डाल दिया, लाइक NACL, ओके यह देखो बेटा, यह मैंने इसके अंदर ले लिया, एक विलियन, अब मुझे बताओ, यह पूरा का पूरा विलियन, चालकता दर्शाएगा न, पूरे विलियन में, पूरे विलियन में चालकता पाया जाएगा, पूरे विलियन में चालकता पाया दाया है लेकिन till फिर से यहां पर during सब्सक्राइब का असने से पिर से सूनते मैं समझ गया कि पिर से मुझे इस बार इसके अंदर एक विसे इस तांट चुनना होगा तो लीजी चालकता क्या होता है तो मैं कहूंगा कि चालकता तो पूरे बरतन में है चालकता तो पूरे कंटेनर में है पर सिर्फ इतने हिस्से में सिर्फ इतने हिस्से में कितना चालगता होगा उसी को बोलेंगे बटा विसिष्ट चालगता तो कोई आप से पुछेगा विसिष्ट चालगता क्या है तो तुम कहना एक सेंटीमिटर क्यूब जितने हिस्से में जो आयंस होंगे वो आयं कितना इलेक्टिसिटी कंडट करेगा उसको बोलेंग बटा विसिष्ट चालकता फिर से repeat करता हूं मैंने क्या बोला मैंने बोला एक सेंटीमीटर जितने हिस्से में जो आयन आपको दिखाई दे रहे हैं वो आयन कितना वैदुधारा प्रवाहित होने देगा उसी बोलेंग बटा विसिष्ट चालकता फिर जो आयस होंगे उसके चालकता को क्या बोलेंगे बेटा विसिष्ट चालकता बोलेंगे और और इसको दर्साया जाता है इस साइन से बेटा इस साइन को कपा कहा जाता है इस साइन को कपा बोलते हैं बटा एक के नहीं है यह के नहीं है यह ऐसे बना हुआ यह ऐसे बना है तो तुम कहना तुम कहना एक सेंटीमिटर क्यूब जितने हिस्से में कितना चालागता होगा वह कहलाएगा विस्षिष्ट चालागता अच्छा जी अब इसे कैलकुलेट कैसे करूंगा अब तुम मुझे एक बाब बताओ जब गौर सुना बेटा हुआ कि आपने ध्यान दिया रिटि dedicate अ के गंडक्टेल बेश्टिन्स के रेशीप रोकल है और सुनना इस रजीष्टेलिश्टेलिश्टि के रेशिप रोकल है तो फिर विसपेसिफिक कंडक्टेंस इस्पेसिफिक है अरे भाई अरे मैंने कहा जब चालकता प्रतिरोद के विटकुरम है तो फिर विशिष्च चालकता विशिष्ट प्रतिरोद के रेसी प्रोकल होगा है ना है ना और जलदी बताओ यहां पर की यह जो मान क्या है वेसा बन जाकर और यह सूत्र बन के तयार हो गया और यह सूत्र विशिष्ट चालक्ता घ्याद करने का अचा इस सूत्र को बटा ऐसे भी लिखते हैं इस सूत्र को ऐसे भी लिखते हैं कि यहदेखो इस एल भाई ए है ना एल वाई एको जी इस्टार से भी दर्स आते हैं lumay кошki star से बीदर साते हैं जहां पर जहां पर इस ë यहां पर इसल Vylaegen втор से मिनट यहां पर कि दो इसे बोलते हैं लिदा से इस तर आंग यानैं की सैल कॉंस्टेंट सैशल इस तर रांक यानि कि सेल कॉंस्टेंट कहते हैं इसल कॉंस्टेंट कापा की तो बिटा क्या होगा इसका का का एकाई क्या होगा यहां देखना का वश्चिक तर र कुछ दिर पहले बता चुका हूँ कि हम ओम इन्वर्स को capital S से भी दरसाते हैं यह हो जाएगा capital S प्रती सेंटीमिटर तो लीजिए किसी ने अगर आपसे पूछ दिया कि चलो बताओ भई चलो बताओ कापा का यानि की विशिष्ट चालकता क्या है तो आप कहेंगे बटा इसकी काई होती है ओम इन्वर्स सेंते मिटर इन्वर्स या पिरिषक को लीज़ सकते हैं सीमें पर सेंटी मिटर सीमें पर सेंटी मिटर नुचलियर एक बार फिर से यह मुझे बड़ा न हो पाया दीख रहा है बटा ये नहीं दीख रहा है क्या थोड़ा डल गलर में तो मुझे ठीक है ठीक है है आगे बढ़ते हैं अब कहानी और दिलचस्प होने वाला है बेटा अब कहानी जैद है और दिल्चस्प होने वाला चली आगे बढ़ेंगे अब पहुंसते यहाँ पर मोलर चालकता अब अगला जो टॉपिक है बेटा यह है मोलर चालकता अब यह क्या चीज़ है तो अब एक चीज़ बताओ इतने देर से इतने देर से मैं यह बरतन बना रहा हूं इतने देर से इसके अंदर मैं इलेक्ट्रोड लगा रहा हूं इसके अंदर मैं विलियन ले रहा हूं वैदुत चालक का विलियन इलेक्ट्रोलाइट का विलियन पर बेटा आपने नोटिस किया अभी तक मैंने एक बार भी यह नहीं बताया है कि आखिर इसके अंदर आप में जो वैदुद अभगटे लिया है यानि कि जो इलेक्ट्रोलाइट लिया है वो कितना है अब तक बस हम लोग क्या करते थे बस यह मैंने बरतन मना दिया यह बरतन मना दिया यह बरतन मना दिया पर अभी तक मैंने एक बार भी आपको यह नहीं बताया कि इस बरतन के अंदर जो मैंने इलेक्ट्रोलाइट डाला है, वो कितने मातरा में डाला है, कितने मातरा में डाला है, जब भी आप किसी विल्यन में, जब भी आप किसी विल्यन में, एक मोल इलेक्ट्रोलाइट लोगे, यानि कि ऐसा इलेक्ट्रोलाइट जि मोलर चालकता क्या होता है मैं बता दू इसको हम बोते हैं बेटा मोलर कंड़क्टेंस मोलर कंड़क्टेंस और इसको हम इस चितर से दर्शाते हैं यह देखो इसको इस चिनने से दर्शाते हैं असलम यह लेम्डा ही है यह लेम्डा है बस इसको बोते हैं बेटा हाफ लेम्डा half lambda कहते हैं इसको इस चिनने से दर्शाया जाता है तो मैंने कहा कि molar चालागता है सुन कहीं समझ में आ रहा है molar, molar, molar यानि की mol, molar यानि की molarity equal to 1 तो कोई आपसे पूछेगा molar चालागता क्या है तो तुम कहना एक mol electrolyte द्वारा जितने भी आयन बनाए जाएंगे गोर से सुना में क्या बहुरा हूँ बैटा एक mol electrolyte द्वारा जितने भी आयन बनाए जाएंगे उन सभी आयन के चालागता को molar चालागता कहेंगे एक mol electrolyte द्वारा जितने भी आयन बनाए जाएंगे उनके चालकता को molar चालकता कहा जाता या फिर ऐसा भी कह सकते हैं it is the conductance of one molar electrolytic solution जिस electrolytic billion की molar एक हो उसके चालकता को molar conductance कहते है मैंने क्या बोलो बटा आप कह सकते हैं it is the conductance of conductance of one molar one molar electrolytic solution किसी भी billion का जिसका molar जिसका molar एक हो उस विल्यन के चालकता को molar चालकता कहा जाता है और बेटा molar चालकता जो होता है अच्छा पहले इसका screenshot लीजे तो इसकी शोट लेंगे बेटा इसका यही molar चालकता अरे भई एक विल्यन एक विल्यन है जिसकी मोलर्था का मान एक है तो मैंने कहा कोई भी ऐसा बिलियन जिसके मोलर्था का मान एक होता है उसके चालख्ता को मोलर्था बोलते हैंrieben सोisoft और वह सिम्पल भाषा में एक मोल इलेक्टロलाइट द्लारा जो भी आयस बनाये जाएंगे कि उसके चालकता को मुर्ण चालकता कहा जाएगा है कि k टी कहां हो फ्रक्त यह हाँ परिभाशन जहाने दिया को थे नहीं कर थे थोड़ा सा गळबड़कर करे दिते हैं कि सीब्लयन के मौनार चालकता पादारत के एक ग्राम मोल को यह एक घन सेंटीमेटर एक घन सेंटीमेटर लिखा है यह एक घन सेंटीमेटर है एक सेंटीमेटर है एक सेंटीमेटर क्यों है इसका मतलब इसका मतलब है एक सेंटीमेटर क्यों एक सेंटीमेटर क्यों एक सेंटीमेटर क्यों है आपर मोलर्त था कमान एख होगा न मिटा है वो ऐसा लिखा हुआ है ठीक आगे बढ़ते हैं अब चीजों को आगे बढ़ाते हैं अब मैं आपसे प्रश्न पूछ रहा हूं अच्छा अच्छा मैं बताना भूल गया पहले रुको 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 यह जो मोलर चालकता होता है इसको भी हटाई देता हूं यह जो मोलर चालकता होता है पेटा मोलर चालकता को ग्याद करने के लिए इस प्रिष्ट चालक्ता और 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 इसकी काई होती है इसकी काई होती है मुलर चालक्ता की सीमेन सेंटीमेटर स्कॉयर प्रतिमोल इसको बिलिक लो बेटा इसकी काई होती है सीमेन सेंटीमेटर स्कॉयर पतिमोल इस पर एक सवाल दिया जाए ठीक है राजकुमार जी बिल्कुल सवाल करवाएंगे आपको इसका बिल्कुल इसका मैं सवाल करवा रहा हूं आपको कैसे बने गए एक उधारन के रूप में मैं बिल्कुल आपको एक एक्जाम्पल देता हूं ठीक है आप चिंता ना करें एक एक्जाम्पल दिखा रहा हूं आपको अब यहां सुनों चलो राजकुमार जी ने कहा है कि प्रश्ण बना लिया जाए एक अपने तरफ से मैं एक हाइपोठरिकल प्रश्ण देता हूं आपको करवा के बता रहा हूं अब प्रश्ण में यह लिखा हूब है कि बरतन इस बरतन का जो एरिया है वटु सेंटिमिटर क्यूब है और जो और सो 20 ohm है सुगंए इस विल्झ्यन का रगिस्ट Caiyaào memorize लिया है इस विल्ल्यनका मोलरता कि मोलरता का मान है 0.1 मोल प्रतःलिक्तर टो चलिये इस विल्णका इस विल्ल्यनक मोलर चालगता ग्याद कीजिए इस विलियन का मोलर चालकता ग्याद कीजिए बहुत इजी है बेटा ऐसी प्रस्ण आएगा ना ऐसी प्रस्ण अब ये प्रस्ण लिखा हुआ होता उसी को मैंने बस ऐसे डाग्रमेटिकली बता दिया आपको अब यहां सुनना कैसे करेंगे अब आपको मोलर आपकाल ग्याब करना है सूत्र हम कांपा इन्टू थाहुजड्ण अपॉन मोल रिटी आप इस सूत्र में इजक्त सूत्र में मोल दा मांन किता दिया है जीरो पॉइंट वन अब मेरे पास अब मेरे पास कापा का मान नहीं है तो कापा कैसे निकालते हैं मुझे अभी अभी आपको बताया है वन बाई आर इंटू एल बाई ए लीजिए सब कुछ आपके सामने है रजिस्टेस किता दिया है बैटा रजिस्टेस है सो ओम लेंठ यहां इंट लंबास कितना है वन सेलिमीटर एरिया कितना है एरिया है टू सिर्टि मिन इसकार दिकाल लेन उसका के मान को यहां रख देना तो दिन तो फिर मूला चॉस्टा जायगा एक बार इसको हल करनो चारतेहं पटतर कितना रहा है यहां ने अपने हिसाब से कुछ भी प्रश्ण बना दिया है अब ट्राइक करो कितना हो गए कितना अंसर आ रहा जल्दी बताईए फटाक से रामकृष्ण जी ने आंसर दिया है 50 और कोई वैस्णभी ने आंसर दिया है 50 विकास ने भी आंसर दिया है 50 और कोई बेटा आयूश आरिया राजकुमार वैस्णभी दीपक निखिल विकास देवांश सुष्मा सही बेटा इसका अंसर होगा कि इसका अंसर होगा 50 सीमेन 강 Km² पर मोल इस प्रकार से प्रश्ण वोथ पूछा जाएगा भी प्रश्ण यहीं आपको बता दुदिया को जना प्रा यहीं आपको प्रश्ण्य में बताए का यहीं आपक के सामने लिखा हुआ को यहीं Ow अब को आप लोगों से प्रश्न पूछता हूं अब मैं आप लोगों से प्रस्ण पूछता हूं इसका समाधान आप निकाल के घर में तोड़ा सा समाधान निकालेगा और उसको फिर अगले क्लास में डिसकस करेंगे मैं आपसे प्रश्न पूछ रहा हूं मैं आपसे प्रश्न पूछ रहा हूं बैटा कि एक विल्लिया प्लीज ध्यां समझें बहुत इंपॉर्टेंट एक बहुत इंपॉर्टेंट कोश्चन मैं आप लोगों से पूछने जा रहा हूं यह इलेक्ट्र कि यहां देखेंगे मैं आपसे प्रश्ण पूछ रहा हूं थोड़ा जवाब अच्छे से समझ के इसका अंसर निकाल के रखेगा यह देखो हाँ तो अब सुना बेटा इस विल्लियन में इस विल्लियन में यह देखो मैंने हापर इस बरतन के अंदर मैंने पानी ले लिया और इसके अंदर मैंने वैदुत चालक याने के इलेक्ट्रोलाइट डाल दिया अब यह जो इलेक्ट्रोलाइट है जानते हो मैंने कितना लिया है इसके अंदर हाँ इसके अंदर मैंने लिया है एक मोल इलेक्ट्रोलाइट गौर सुनेगा इस बरतन के अंदर मैंने एक मोल इलेक्ट्रोलाइट लिया है और इस विल्लियन का इस विल्लियन का आयतन है एक स सेंटीमिटर क्यूब तो अब आपको यह बताना है बेटा इस विलियन का जो चालकता है उसका क्या नाम होगा इस विलियन के चालकता को आप क्या कहेंगे यह मोलर चलकता कहला यह वीशिष्ट चलकता कहला क्योंकि आपको यह तो पता है झाल ao kWh लेते हैं एक सेंटीमेटर की लेते हैं तो उसके चलकता को विसिष्ट चालकता कहते हैं और एक मोल इलेक्ट्रोलाइट लेते हैं तो उसके चालकता को मोलर चालकता कहते हैं तो यहाँ पर इस विलियन का जो चालकता होगा उसका क्या नाम होगा उसका क्या नाम होगा है जी यह है इस पेसिफिक कंड़क्टेंस यह है molar conductance तो इस william का contexto क्या नाम होगा कॉशन ही समझ में नहीं नहीं आया विकाजी थोड़ा ध्यान दीजिए मैंने बोला बेटा एक मॉल जबािक्ष डालते हैं volume में तूज के चालकตा को molar चालकन्क कहते है और एक एक सेंटीमेटर क्यूब विल्यन के चालकता को विसिष्ट चालकता कहते हैं तो आपको ये बताना है इस विल्यन का जो चालकता है उसका नाम क्या होगा इसे आप मोलार चालकता कहेंगे कि विसिष्ट चालकता कहेंगे मैं ये पूछ रहा हूँ अच्छा एक बार पताओ क्या इस विल्लियन का गौर सुनना क्या इस विल्लियन का मोलर चालकता और विस्षिश्ट चालकता बराबर होगा इसका मान एक होगा क्या इस विल्लियन का मोलर चालकता और विस्षिश्ट चालकता का मान एक ही होगा हाँ लेकिन अब कहानी में एक छोटा सब बदलाव है अब कहानी में एक छोटा सब बदलाव आया जरा गौर से सुनना में क्या बता रहा हूं अब ये जो विल्यन है बेटा इसके अंदर भी एक मोल इलेक्ट्रोलाइट है और इसका आयतन एक सेंटीमिटर क्यूब है तो इसका मतलब दोनों तो सेमी हुआ तो इसका मतलब इस विल्यन का भी मोलर चालकता और विसिष्ट चालकता बराबर ही होगा एक ही तो है सब कुछ लेकिर अब देखना मैं क्या करने वाला हूँ अब मैं इस विल्यन में बेटा अब मैं इस विल्यन में पानी मिला दूँगा याने की जल मिला दूँगा याने की डेल्यूशन कर दूँगा तनुता बढ़ादूंगा तो अब मैं क्या करूंगा इस विलियन में जिसका मोलर चालक ता और वििसिस चालक ता दोनों बराबर था यहाँ पर जो आयन थे वो आयन कुछ आयन तैर की उपर चले जाएंगे देखिए अब कुछ आयन तैर की ऊपर चले गए कुछ आयन तैर की ऊपर चले गए तो अब मैंने इस विलियन में पाई डाल दिया जल मिला दिया तो अब आपको बताना है कि क्या अब भी क्या अब भी मुलर चालकता और विस्ष्ट चालकता बराबर होगा और अगर नहीं होगा तो क्या होगा ये आपको सोच करके रखना है यही मैं अगले क्लास में आपको बताऊंगे बैटा तो जैसी मैंने पानी मिलाया तो अब आपको बताना है क्या मुलर चारकता और विस्ष्ट चारकता अब भी बराबर होगा और अगर नहीं होगा तो बताईए इन दोनों में से किसका मान बदलेगा और किस तरह से बदलावाएगा तो ये आप थोड़ा सोच के रखेगा इसके स्क्रीन शॉट लेलो अगले क्लास में इसी को मैं डिस्कस करूँगा बेटा ये देखो मैंने पिछले क्लास में क्या प्रश्ण पूछा था मैं इस बरतन के अंदर मैंने ये देखो मैंने पानी ले लिया मैंने पहले इस बरतन के अंदर पानी ले लिया और फिर उसके बाद इसके अंदर मैंने वैदूत अब घट डाल दिया था ये देखो मैंने इसके अंदर वैदूत अब घट डाल दिया था ये देखिए और कौन सा वैदूत अभगट ये हैं, कौन सा इलेक्ट्रोलाइट है, हर बच्चा जानता है, क्या है, afecte NACL, ओके, तो बेटा, पहले वाले case में क्या हुआ था, मैंने हापर एक विल्लियन लिया था, इस विल्लियन का आयतन है, इस विल्लियन का आयतन था, वन सेंटिमेटर क्यूब, औ और इस विल्यान के अंदर यह जो मैंने वैदुत अफगाटे डाला है वो कितना था एक मोल तो आपको याद होगा पिछले क्लास में हमने एक मोल इलेक्ट्रोलाइट यानिकी एक मोल वैदुत अफगाटे डाला था फिर मैंने आपसे प्रश्ण पूछा था कि चलो बताओ इ इस विल्यान के चालकता को क्या नाम देंगे बैटा क्या नाम देंगे मतलब विसिष्ट चालकता कहेंगे या मोल चालकता कहेंगे क्योंकि आपको शायद याद होगा कि एक सेंटीमिटर क्यूब एक सेंटीमिटर क्यूब जितने हिस्से में जो चालकता होता है उसे बोलते तकी इस केस में आया थे धिन यहां पर ले लिया भी जैने TWPI फेर Healing मॉल इलेक्ट्रलाइट यह पर पूछूंगा आपके कि इसी ओ कि फुर्ख कहाई चाए का इस विलियन का जो चालकता है उसे आप क्या नाम देंगे विसिष्ट चालकता कहेंगे या मोलर चालकता कहेंगे तो आप कहेंगे सर यह दोनों तो सेम ही है तो उस हिसाब से उस हिसाब से मोलर चालकता अगें इक्वल टू स्पेसिफिक कंड़क्टनेस फिर से देखिए दोनो तो एक दूसरा की equal हो गया है, फिर कहानी में बदलाओ kaoha पर आया था, कहानी में बदलाओ यहां पर आया था, कि दोनों सेम है, दोनों container सेम हैं, सब कुछ सेम है, अब मैं यहाँ पर एक नया कहानी में more लाता हूँ, और मैं क्या करता हूँ बेटा, इस विल्लियन के अंदर, इस विल्यन के अंदर मैं जल मिला देता हूँ याने के solution को dilute कर देता हूँ dilution कर देता हूँ तो जैसी आप पानी डालोगे इसी विल्यन में जैसी आप पानी डालोगे तो पानी डालते ही बेटा आयतन तो बढ़ जाएगा लीजिए आयतन बढ़ गया और आयतन बढ़ेगा तो ना सिर्फ आयतन बढ़ेगा बलकि यहाँ पर जो आयन थे यहाँ पर जो आयन थे वो उसमें से आधे आयन तैर की उपर चले जाएंगे आधे आयन तैर के उपर चलेगा यह देखो आधे आयन तैर के उपर चलेगा तो अब आप देख सकते हैं कि आयतन जो है वो बढ़के एक सेंटिमेटर और हो गया तो मैंने आपसे आखरी में जाते जाते एक प्रश्ट पूछा था कि बेटा यहाँ पर तो आपने कह दिया कि मोलर सांधरता मैं आप कीजिए मोलर चारकता और विशिष्ट चारकता दोरों का मान बराबर है पर यहाँ पर अब क्या होगा तो मैंने आपसे पूछा था कि क्या अब भी ये दोनों बराबर होंगे किया अब भी ये दोनो बराबर होंगे और अगर नहीं होंगे तो बताएक किसका मानवाणबदलने वाला है याने कि विस्ष्ष्प चालकता का मान बदलेगा या मॉलर चालकता का मान बदलेगा तो उत्तर है बेटा, सुनना पहले कितना इलेक्ट्रोलाइट था एक मोल अब भी कितना इलेक्ट्रोलाइट है एक मोल और एक मोल इलेक्ट्रोलाइट के चालक तक बोलते हैं बेटा मोलर चालक तो पहले भी एक मोल था अब भी एक मोल यानि कि मोलर चालक तक हमान नहीं बदलेगा मोलर चालक ता अभी भी भी उतना ही होगा जितना पहले था लेकिन जरा विशिष्ट चालकता के बारे में सुनो बेटा विशिष्ट चालकता क्या होता है एक सेंटीमिटर क्यूब एक सेंटीमिटर क्यूब जितने हिस्से में जो आयन होते हैं उसके चालकता को आप कहते हैं बेटा विशिष्ट चाल तो पानी डालते ही, क्या हुआ? पानी डालते ही, क्या हुआ? एक सेंटीमिटर क्यूब जितने हिस्से में जो आयन थे, आधे आयन तैर के उपर चले गए, यानि कि एक सेंटीमिटर क्यूब के अंदर अब आयन कम हो गए, एक सेंटीमिटर क्यूब के अंदर आयन कम हो गए, यानि विसिष्ट चालकता का मान कम हो जाएगा, विसिष्ट चालकता का मान कम हो जाएगा, तो जैसी आप जल मिलाएंगे, तो बेटा, मोलर चालकता, जो मोलर चालकता है, वो उतना ही रहेगा, पर विसिष्ट चालकता जो है, वो बदल जाएगा, तो इसका मतलब क्या समझे जितना जादा पाने डालोगेouch आयतन उतना ही बढ़ेगा और विश्ष्ट चालकता कमान कम होता जायगा तो अगर मैं यहांपर एक ग्राफ बनाओ बेटा यहां पर अगर मैं पानी डालोगे जिदना जाली करण करोगे जिदना जादा जली करण करोगे बहुता यह यहनी लिक क्टाउं यहां नीचे ही लिखा हूं इसका मतब क्या समझें इसका मतलब क्या समझे कि यहां पर विशिष्ट चालकता और आयतन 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 उपर नीचे हैं उपर नीचे मतलब विद्करमानुपाती उपर नीचे मतलब विद्करमानुपाती मतलब आयतन बढ़ाओगे तो विशिष्ट चालकता कम होगा आयतन बढ़ाओगे तो विशिस चालकता कम होगा तो इसका मतलब इस सूतर को बाद में इस सूतर को बाद में आप ऐसे भी लिख सकते हैं बेटा तो अब आपका जो सूतर है वो बदल के इस प्रकार का हो जाएगा तो क्या समझे आप अगर आयतन एक सेंटीमिटर क्यूब है और एलेक्टरलाइट ए ऐसा हो जाएगा तो प्लीज इसका स्क्रिंशॉट ले लेंगे यह बहुत इंपोर्टेंट है इस टॉपिक से पूछे जाते हैं इस स्क्रिंशॉट लेंगे बेटा इस साइंटिस्ट का नाम है तो जितना कठिन साइंटिस्ट का नाम है जितना कठिन इसका स्पेलिंग है उ मजने के लिए मैं आपके सामने एक एक बरता ले लेता हूं इसके अंदर मैंने यह देखो दो इलेक्ट्रोड लगा दिये ठीक है फिर उसके बाद मैंने यहां विल्लियन ले लिया और फिर उसके बाद यहां से मैं इलेक्ट्रिसिटी देने की विवस्था करूंगा या एक काम करते हैं एक काम करते हैं इसको इस तरह से बना लेते हैं यहां पर मैंने यहां पर मैंने एममीटर लगा दिया है यहां पर मैंने एममीटर लगा दिया है जो वैदुद्धारा प्रभाहित करने के छमता को जो है ग तो आपको क्या मिलेगे बटा आपको इसके अंदर पीन मौल सोडियम के आयन दिखाई देंगे और तीन मौल क्लॉराइड के आयन दिखाई देंगे अब जैसे मैंने यहां से वैदुधारा प्रवाहित किया मैंने इलेक्ट्रिसिटी दिया तो मैं क्या देखता हूं यह विल् इलेक्ट्रिसिटी कंड़कर और कुछ देर के लिए मान लो कि यह जो विल्लियन है यह कितना इलेक्ट्रिसिटी कंड़कर रहा है बैटा सपोज 2.5 सीमेन सेंटीमेटर स्कॉर प्रती मौल तो लीजिए इस वक्त इस विल्लियन का मोलर चालकता का मान कितना है यहां पर इस अब मैं आप impression रहा हूं कि यह जो बिल्लियन कितना चालकता दरशा रहा है यह विल्लियन कितना चालकता दरशा रहा है यह लोग यह जानते हैं कि बेटा ये विल्यन इसलिए चालकता दर्शा रहा है क्योंकि इस विल्यन में आयन है लेकिन आपको ये बताना है कि इन सभी आयन में से इन सभी आयन में से कौन सा आयन कौन सा आयन इलेक्ट्रिसिटी कंड़क्ट नहीं कर रहा है कि यह पूरा विल्यन कितना electricity गंड़क्ट कर रहे हैं टू पर अब आपको बताना है कि इन सभी आयन में से ऐसा कौन सा आयन है जो electricity कंड़क्ट करने में वैदियुद्धारा प्रवाहित करने में अपना योगदान नहीं दे रहा होगा बताओ, इसमेंस इसकोन से वाला आयन, electricity conduct करने में अपना contribution नहीं दिर रहा है, थोड़ा द्यमाग लगाईए, जो electricity conduct नहीं कर रहा है? आपके हिसाप से, बेटा, यहाँ पर ऐसा कोई भी आयन नहीं है, यहाँ पर ऐसा कोई भी आयन नहीं है, जो electricity conduct ना कर रहा हो सारे ions electricity conduct करेंगे याने कि आपको पता है इस billion का इस billion का जो कुल चालकता है इस billion का जो total conductance है इस billion का जो total conductance है यानि कुल चालकता वो किस पर depend करेगा बेटा तो आप सुनना इस billion का कुल चालकता कैसे निकारोगे तो आपको पता है बेटा, हर एक आयन, electricity conduct करते हैं और जब तुम इन सभी आयनों के चालकता का जो मान है उसका योग करोगे, उसे जोड़ोगे तब जाकि कुल चालकता निकलेगा टोटल कंड़क्टस निकलेगा मेरे कहने के मतला बेटा, इस विलियन में जो टोटल कंड़क्टस होगा इस इक्वल तुम आफ यह देखो, कंड़क्टस अफ सोडियम आयन प्लस कंड़क्टस अफ सोडियम आयन प्लस कंड़क्टस अफ सोडियम आयन प्लस कंड़क्टस अफ सी यल मैनस आयन प्लas conductance of Cal मैनस आयन प्लस conductance of Cl मैनस आयन आप देखो मैंने आपर क्या किया मैंने आपसे पूछा था इस billion का कुल चालगता तो आप कहेंगे इस billion का कुल चालगता इस billion में पाए जाने वाले हर एक आयन के चालगता पर निरभर करेगा मैं clear कर दूँ बैटा इसका मतलब होता है कुल चाल लगता और कुल मिलाके आप यहां देख सकते हो जब मैंने जब मैंने सभी आयनों के चालकता का योग कर दिया जब मैंने सभी आयनों के चालकता का योग किया तब जाके मुझे कुल चालकता मिला तो क्योंकि इस विलियन में कुल मिला के 6 आयन थे तो बैटा 6 आयन के चालकता का योग करूँगा तब जाके कुल चालकता मिल चलेगा आप इतना लंबा चौड़ा इसको ऐसे भी लिख सकते हैं तोटल कंड़क्टेंस is equal to sum of फिन लेकटे सबर्द हैं एनसा टीमोल्स आयाने कि याने के इतना लंबा चौड़ा ना लिखे शौट मिसकॉप ऐसे भी लिख सकते हैं और अगर आप इसका एक सामाने सूत्र बनाना चाहते हैं तो यह ऐसे बनेगे बिटा कुल चालकता किसके बराबर होगा योग के बराबर किसके योग के बराबर कुल के टायनों की संख्या प्लस कुल एनायनों की संख्या त कि किसी भी विल्लियन का जो कुल चालक्ता होता है वो उस विल्लियन के अंदर पाए जाने वाले हर एक आयन के चालक्ता के योग के बराबर होगा याने कि ये जो आयन है क्लोरीन ये वाला ये वाला ये थोड़ा सा चालक्ता दर्शाएगा ये थोड़ा सा चालक्ता दर्शाएगा ये थोड़ा सा चालक्ता दर्शाएगा ये भी दर्शाएगा ये भी दर्शाएगा ये भी दर्शाएगा फिर मैं इन सब के चालक्ता का यो के बड़ाबर होगा बस शर्थ एक है इसमें इसमें शर्थ है इसमें लिखा होगा किसी अ कि यह लिखा है क्या लिखा है अनंत तनूता यहां पर लिखा है अनंत तनूता अब इसका ज़रा मतलब समझ लेते हैं अनंत तनूता का मतलब ये है कि जब तुम किसी वैदुत अब घटे को पानी में डालते हो जब किसी वैदुत अब घटे को पानी में डालते हो तो उसमें डालने के बाद पहले ये सुनिश्चित कर लो ये फिक्स कर लो कि आपने जो वैदुत अब घटे लिया है वो पानी में जाने के बाद पूर्ण रूप से वियोजित हो चुका हो। मैंने कहा कि जब यह पानी में किसी वैदुद अपघट ये को डालोगे तो पहले आपको ये कंफर्म होना चीए कि वो साराक शाराक टूट गया होगा। साराक शाराक टूट गया होगा। यहां पर मैंने 3 mol एने लिया था और 3 mol एने लिया पानी में जाने के बाद पूर्ण रूप से टूट गया। तब तो मैं यहां पर 6 एने माफ कीजिए तीन एने और तीन सीयल का चालता के योग कर पाया। पर सोचो, सोचो अगर यह जो वैदुत अपगट यह आपने लिया है वो पानी में जाने के बाद, अगर ठीक से ना टूट पाए तो फिर तो परिशानी हो जाएगी। अगर सारे वैदुद अभघ्टिया पाणि में जाने की बाद वियोजित नहीं हो पाएंगे तो आपको सारे आयंस नहीं मिलेंगे और जब सारे आयंस नहीं मिलेंगे तो कॉलरस कर नियम काम नहीं करेगा। अब आप कहेंगे सर NACL तो प्रबल वैदूत अब घट्या है वो तो पानी में जाते हैं टूट जाता है पूर्ण रूप से टूट जाता है पर बेटा अगर आप गलती से जादा NACL मिला बैठे तो आपको पता है ना NACL पानी में घुल जाता है पर इसका ये मतलब थोड़ी है कि अब धेर सारा NACL डाल देंगे तो सारक सारक घुल जाएगा, सारक सारक तूट जाएगा, सारक सारक वियोजित हो जाएगा नहीं, तो याद रखना NACL भली प्रबल वैदूत अब घट्या है पर वो भी पानी में जाने के बाद ना तूटे, ऐसा हो सकता है कभी-कभी सांधरता जादा होने के कारण जो प्रबल वैदूत अब घट्या होते है, वो ठीक से तूट नहीं पाते तो बेटा, अगर आप के मन में ये शंका है कि मेरा जो वैदूत अब घट्या है, वो पूर्ण रूप से तूटा है, किने तूटा है जो शंका को दूर करने का एक ही तरीका है इस बरतन में, इस बरतन में इतना पानी डाल दो कि आपका जो वैदूत अब घट्या है, वो पूर्ण रूप से तूट जाए तो कोहलरस कहते है अब बटा अनंत तनुता मतलब इतने छोटे बरतन में इतना सारा पानी डाल देंगे ऐसा नहीं बोल रहा हूँ मैं बस मैं यह कह रहा हूँ कि पानी हमेसा ज्यादा रखने का पानी का वैल्यू मतलब पानी वॉल्यूम आयतन हमेसा ज्यादा रखना अगर आप अनंत तनूता लेंगे यानि कि धेर सारा पानी लेंगे तो आपका वैदुद अभगट हमेशा पुनरूप से टूटा हुआ ही मिलेगा और जब आपका वैदुद अभगट ये पूनरूप से टूटे और पूर्रूप से तोड़ने के लिए ही हम यहाँ पर क्या करते हैं बेटा अनंत तरूता और अनंत तरूता का मतलाब है खुप सारा पानी मिलाना है इसलिए इस सूतर में छोटा सा बदलाव आएगा आपको न यहाँ अनंत का चिन लगाना है यानकी इनफिनिटी का चिन लगाना है तो आप लोग दिमाग में यह बिठा लो कि जब भी मैं कोहलरस का नियम कहीं पर लगाऊंगा तो हम ऐसा उपर में अनंत तनुता का चिन लगाना है इंफिनिटी का इंफिनिटी का चिन मुझे लगाना है चलिए इसका स्क्रिंशॉट ले लिजिए बेटा फिर आप चलिए कोहलरस के नियम के कुछ अनूप्रियोग समझते हैं मतलब यह नियम क्यों आया यह नियम क्यों पढ़ना पड़ा तो तो प्रभल वैदुत अप घ्री होते हैं आपको मताने जारों वह बीटा कि कि इसके इसके अनूप्रियोग क्या है प्रभल वा fel माफ? दिखेगा दिखेए विल्यन चोन जो घुझा है को सबस्क्राइब करें यह बंदरी ले लिया इसके अन्दर लेक्टोर लगा दिए और इसके अंदर जानते मैं क्या लिए वे इसके अदर मैंने लिया है इसके अदर मैंने है तो मॉल आ लोखेसी infringement साथ हूं और ये बताओ ये विलियन ये विलियन जरमेने है्वा यहां उडिशिती दिया ज्यम विलिया कहसे हैं यहां सी या लगता दर्शा रहा है तो बिटा ये वाला विलियन चालकता दर्शा रहा है तो पहली बात तो ये कि इस बरतन में भी आपने 100 मोल एनसे लिया है और इस बरतन लिए पर आप देख सकते हैं कि एनसे ल के केस में चालकता का मान जादा है और एसेटिक अमल के केस में चालकता का मान कम है क्यों क्यों है जबकि यहां भी 100 मोल वहां वैदूत अब घट यह याने की वीक इलेक्ट्रोलाइट है यह वीक इलेक्ट्रोलाइट है और एनेसेल प्रबल वैदूत अब घट यह है याने की याने की यह इस्ट्रॉंग strong electrolyte है और आपको पता है ने बैटा strong electrolyte उसको कहते हैं जो पानी में जाते ही पूर्ण रूप से वियोजित हो जाते हैं यानि कि NCL पानी में जाते ही क्या बनाएगा बैटा 100 sodium ion और बनाएगा 100 chloride ion तो कुल मिला कि यहाँ पर 200 ion है पर acidic अमल दूर्बल अमल है और आपको पता होगा बैटा जो दूर्बल वैदुद अपघट यह होते हैं वो कुछ भी हो जाए कभी भी पूर्ण रूप से वियोजित नहीं होते यानि कि अगर यह पानी में जाएगा भी तो सारा का सारा acidic अमल टूटेगा नहीं माल लेते हैं कि 5 acidic माफ कीजिए 100 में से 5 acidic अमल टूटेगा तो अगर 100 में से मात्र 5 acidic अमल टूटेगा तो मिलेगा बैटा आपको 5 acetate ion और मिलेंगे 5 H plus ion तो कुल मिला के आपको कितने ion मिले 10 ion तो सुभाविक सी बात है न भई कि जादा ion होंगे तो वैदुट चालकता भी जादा होगा और कम आयन होंगे तो वैदुट चालकता भी कम होगा तो इतना तो हम समझ गये कि यहाँ पर चालकता का मान जादा क्यों है यहाँ चालकता का मान कम क्योंगे पहले ही पढ़ाया जा चुका है कि जो जो दूरबल वैदुत अब घट्य होते हैं वो पूढ़रू से कभी वियोजित नहीं होते तो अब एक कोशन आपके सामने है क्या आपको बताना है कि ये विल्लियन गौर से सुनना ये विल्लियन जो भी चालकता ये विल्लियन जो भी चालकता दर्शा रहा है वो कितने सारे आयन के वज़े से है मैंने कहा ये वाला विल्लियन जो भी चालकता दर्शा रहा है वो कितने सारे आयन के बज़े से है कितने 200 आयन 200 आयन हाँ जी 200 आयन 200 आयन आपको पता इस विल्लियन के अंदर 200 आयन है तो इस विल्लियन का जो भी चालकता है वो 200 आयन के बज़े से है पर बेटा आपको दिख रहा है क्या अंदर 200 आयन है अब यह मत कहते ना हां सर दिख रहा है यह नहीं दिखता है यह तो दिखता थोड़ी है यह तो मैंने बता दिया था यह तो मैंने बता दिया था कि बेटा इसमें 200 आयन होंगे पर तुम बताओ तुमको आयन दिखता है क्य फिर भी मैंने पूछा कि चलो बताओ कि इस विल्यन का जो चालकता है वो कितने सारे आयन के वजह से है तो आपने बीना सोचे बीना धीचक के आपने फटाक से आंसर दे दिया सर 200 आयन तो बेटा आपने तुरंद बता दिया कि ये जो चालक्ता का मान हमें दिखाई दे रहा है वो कितने सारे आयन के वज़े से है 200 आयन और आप इतने कहना चीए confidence से ये answer क्यों दे पाए क्यों ये आपको तो पता है कि ये तो प्रबल वैदुद अप घट ये है पानी में जाते ही पूर्ण रूप से तूट जाएगा है ना और आपने आल्रेडी 100 मोल लिया है तो सभाविक सी बात है 200 आयन ही बनेंगे पर यहाँ पर ये है एक वीक इलेक्ट्रोलाइट और मैंने पूछा इस केस में ये जो चालक्ता का मान आप देख पा रहे हैं वो कितने सारे आयन्स के वज़े से चलो बताओ आप आंसर नहीं दे पाओगे क्योंकि बेटा जो वीक इलेक्ट्रोलाइट होता है वो ठीक से तूटता नहीं वीक इलेक्ट्रोलाइट पानी में जाने के बाद ठीक से तूट नहीं पाता और जब तूटेगा नहीं ठीक से तो फिर परिशानी हो जाएगी ये पता लगाने में कि तूटा कितना तो याद रखना इस वीक इलेक्ट्रोलाइट के साथ दो बड़ी समस्याएं हैं एक एक तो वो 100% डिसोसियेट नहीं होता पूर्ण रूप से वियोजित नहीं होता और दूसरा कितना वियोजन होगा ये भी पता नहीं चल पाता हमको weak electrolyte कितना तूटेगा ये भी तो पता नहीं चलता तो अब problem कहा पर आया बेटा, एक प्रबल वैदुत अब घट्येका चालकता कोई भी ग्याद कर सकता है लेकिन एक दूर्बल वैदुत अब घट्येका चालकता ग्याद करना बहुत कठी नहीं क्योंकि हमको पता ही नी चाल पाता लोग कितना तूटेगा तो याद रखना प्रबल वैदुत अब घटे का चालकता कोई भी ग्याद कर सकता है कोई भी ग्याद कर सकता है क्योंकि प्रबल वैदुत अब घटे जो होते हैं ये पूर्ण रूप से वियोजित हो जाते हैं लेक सामने आये कोहलरस तो कोहलरस नाम के सैंटिश्ट ने इसका उपाय बताया कोहलरस ने बताया कि कैसे हम किसी दूरूबल वैदुत अभगट यह का भी चालकता सही सही ग्याद कर सकते हैं जबकि हमको पता है जो दूरूबल वैदुत अभगट यह होते हैं ठीक से टूडते नह कर सकते हैं कि कैसे किसी दूरबल वैदुत अपघट्य का चालकता ग्याद किया जाए तो बेटा चलिए मैं आपको कोहलरस के नियम के अनुप्रयोग बताने जा रहा हूं पहला अनुप्रयोग यह है कि हम कैसे किसी दूरबल वैदुत अपघट्य का चालकता ग्याद करेंगे मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ कि कैसे किसी दुर्बल वैदुत अब घर्टी का चालकता ग्याब करते हैं बेटा जब क्यों पूरा डिसोसियेट नहीं होता पूरा व्योजित नहीं होता फिर भी कैसे पता लगाओगे तो सुनना कोहलरस ने इसका नियम बताया एक तरीका बताया सुनना क्या किया उन्होंने एकदम गौर से सुनेंगे अगर आप लोगों को एक मिनट हाँ अगर आप लोगों को अगर आप लोगों को अगर आपको पता होना चाहिए कि यह एक दूर्बल यानि कि वीक इलेक्ट्रोलाइट है वीक इलेक्ट्रोलाइट तो अगर आपको एसिटिक अमलका चालकता ग्यात करना है तो फिर उसके लिए आपको इसी वैदुत अभघट्य से मिलता जूलता किसी दूसरे वैदुत अभघट्य का चालकता ग्यात करना है और ऐसा करने से इसका चालकता निकल जाएगा फिर से रिपीट करता हूँ मैंने क्या बोला बिटा कोहलरस कहते है कि अगर आप किसी दुरूबल वैद्यूत अपघटे का चालकता ग्याद करना चाहते हैं तो पहले आप इसी से मिलता जूलता किसी दूसरे वैद्यूत अपघटे का चालकता ग्याद करो रब कैसे करूंग यह देखना कैसे करूं यहां दिखना मैंने क्या किया मैंने तीन और बरतन्त ले लिए ऑर उसके बाद निका किया देखना उसके इन्दर ले लिया मैंने और असी आ मैय फेवरेट एक लेलिया मैंने हेल और एक की अंदर ले लिया बेटा मैं क्वचिती ऊओ एने ब्रत तीनों में क्या समान बात है तीनों में क्या समान बात है बेट इनसे यल प्रबल होता है धिकशvaluation सिस ही आपक्रमाण होता है। acetic aml भी प्रबल होता है और acetic aml भी प्रबल होता है और क्योंकि यह तीनों प्रबल हैं तो बेटा इनका molar चालक्ता तो कोई भी ग्याद कर लेगा इनका molar चालक्ता तो कोई भी ग्याद कर लेगा तो अब प्रस्ण ये उड़ता है कि इनके मोलर चालकता से इसका मोलर चालकता कैसे निकलेगा तो याद रखना ये तीनों प्रबल है और इनका मोलर चालकता कोई भी ग्याद कर सकता है इनका molar चालकता कोई भी ग्याद कर सकता है प्रस्ट न था इसका कौन ग्याद करेगा देखते हैं कैसे करेंगे बेटा सुनना एकदम ध्यान से मैं क्या करने वाला हूं तो आपको आपको पहले ये पता हो न चीए जो एसिटिक अमल है वो कैसे तूटता है बेटा CH3COOH कैसे वियोजित होता है CH3COO- और क्या बेटा H+, हाँ तो पहले आपको ये पता होना चीए कि एसिटिक अमल कैसे तूटता है मुझे मालू में आपको पता कि एसिटिक अमल ऐसे वियोजित होता है तो इसका ये मतलब हुआ बेटा कि अगर आपको मुलर चालकता पता करना है एसिटिक अमल का तो उसके लिए आपको ये पता होना चीए कि मुलर चालकता एसिटेट आयन का कितना होगा और मुलर चालकता H+, आयन का कितना होगा जरा गोर से सुनियागा बेटा अगर आप अगर आप acetic अमलका मोलर चालकता ग्याद करना चाहते हो तो पहले आपको ये पता होना चीए कि acetate iron कितना है आपके पास और H प्लस iron कितना है आपके पास पर परिशानी क्या है यह तो वीक इलेक्ट्रोलाइट है यह कितना तूटेगा हमको पता ही नहीं है तो अब चलो देखते हैं कि आखिर आखिर एसिटिक अमरका चालकता मैं कैसे ग्याद करूंगा तो बेटा आपको क्या चाहिए आपको CH3COO चाहिए और H चाहिए अब देख लगता CH3COOH का पता करने जा रहा हूं तो पहले मुझे क्या पता होना चीह है कि मेरे पास कितने CH3COO है और कितने H है तो बेटा CH3COO का मान कहां से मिलेगा यहां से मिलेगा तो इसका जो चाहिए लिक लो उसको यहां लिक लो किसका चालकता किसका चालकता यह वाला यह देखो मुझे CH3COO चाहिए CH3COO चाहिए वो यहां से मिल जाएगा प्लस अब आपको CH चाहिए CH CH चाहिए CH CH कहां से मिलेगा यहां से मिलेगा तो इसका चालकता यहां पर ले लो अब आप देख सकते हो बेटा कि आप लोगों को CH3COO चाहिए था CS3 COO चाहिए था वो यहाँ से मिल जाएगा फिर आपको H चाहिए था अपको H चाहिए था वो यहाँ से मिल जाएगा तो पुर पर A, N, A और C, L हमको नहीं चाहिए तो क्या करेंगे? हम A, N, C, L के मान को यहाँ पर घटा देंगे तो बस फिर क्या करना है बेटा बहुत आसान है आपको ये value प्रश्ण में दिया रहेगा ये value दिया रहेगा ये value दिया रहेगा बस उनके मान को यहां रखना है अपने आप आपको इसका value पता चल जाएगा तो देखिए किसी एक दूर्बल वैदुत अब घटी के चालकता को मदद लिया अब ये कैसे बनता है और उदारान बताओंगा चींता ना करो पहले इसका screenshot ले लो बेटा इसकी शॉट लो अभी एक उदारान और बताओंगा अपने आप अप समझ जाओगी कैसे करना है इसको इसक्रीन शॉट लो इसका चलो एक एक एक्जामपर और बताओंगा इसी के चलिए एक एक एक्जामपर और करते हैं ठीक है यह देखो एक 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 उदारान ही बना लेते हैं ठीक है मालो परिछा में प्रशन आया कि मोलर चालकता माप कीजिए मुणर चालकता अने सील का 20 सीमें सेंटीमेटर एस्काएर पर मूल है मोलर चालकता एन हे ओवेच का मालो फ्वान्टी सिक्स इसी में सेंटीमेटर स्काएर परमूल है माल लेते हैं बेटा NH4Cl का molar चालकता है 22 cm² पर mol और किसी ने पूछ दिया कि चलो molar चालकता ग्याद करो NH4OH का आपको NH4OH का molar चालकता ग्याद करना है और इन तीनों का molar चालकता प्रश्णे में दिया है तो बेटा मैं बता दू ये तीनों प्रबल होते हैं ना ये तीनों प्रबल वैदुत अबघटी हैं इसी लिए तो इनका मान दिया हुआ है क्योंकि प्रबल वाले का मान तो कोई भी निकाल सकता है कोई भी निकाल सकता है इसी लिए इसका मान दिया है और ये एक दूर्बल वैदुत अबघटी है इसलिए आपको इसकर निकालने बोल रहा है कैसे करोगे देखना तो अगर आपको अगर आपको NH4 OH का molar चालकता ज्याद करना है तो उसके लिए आपको ये पता होना चाहिए कि आपके पास NH4 का चालकता कितना है और आपके पास आपके पास OH का चालकता कितना है तो गौर्ड सुनेंगे बेटा इतना आपको पता ही है ना इतना तो आपको पता ही है ना कि NH4 OH कैसे तूटता है बेटा NH4 प्लस और OH माइनस है ना तो चलो वापस आते हैं तो अब तुम मुझे एक बात बताओ आप लोगों को आप लोगों को मोलर चालकता ग्याद करना है NH4 OH का तो बेटा उसके लिए आपको NH4 चाहिए कहां से मिलेगा यहां से मिलेगा चलो लिख ले उसको तो यहां पर लिख लो मोलर चालकता NH4 CL का प्लस NH4 चाहिए था NH4 चाहिए था NH4 चाहिए था, मिल गया अब आपको OH चाहिए तो OH कहाँ से मिलेगा OH मिलेगा second वाले data से तो उसको यहाँ लिक लेंगे बेटा यह देखो, क्या ले लिया मैंने NA OH, अब आप तुम देखो NH4 चाहिए था मिल गया NH4 CL के अंदर OH चाहिए था मिल गया NA OH के अंदर, पर आपको आपको बेटा आपको CL और NA तो नहीं चाहिए न आप समझे गया होगे, मैं क्या करने वाला हूँ तो बेटा, अब आप क्या करेंगे यहाँ माइनस कर देंगे, किसके value को NA CL के बस अब आपको क्या करना है, सारे values यहाँ पर इमानदारी से पुट अप कर देना है, तो NH4 OH के लिए NH4 CL कम किता दिया है, मान 22, प्लस NA OH कमान किता दिया है, बेटा 26, और NA CL कमान किता दिया है, बेटा 20, लिज़ यह कितना सरल है, इसको हल करना, तो प्रस्ट ने क्या था, कि इसका कि भई, इसका वैदूत, क्या कहते हैं, चालक्ता कैसे निकालेंगे NH4 OH का, तो जब भी किसी दूरुबल वैदूत अब घट्य का चालक्ता निकालने बोलता है, तो बेटा, उसी से मिलता जूलता, हम किसी और का चालक्ता ग्याद करते हैं, और उसके माध्यम से इसका पता करते हैं, तो सोचिए कोहलरस ने एक सिंपल तरीका बताया, ये पता करने का कि कैसे हम ये चालक्ता जो है वो ग्याद कर सकते हैं, प्लीज इसका स्क्रीन शॉट लेंगे बेटा, तो अब हमने कोहलरस के नियम पर ये समझा कि हम कोहलरस के नियम के मदद से किसी भी दूर्बल वैद्यूत अब घट्य का मोलर चालकता ग्याद कर सकते हैं देखिए कोहलरस का नियम था बड़ा सिंपल कि किसी भी विलियन में जो टोटल चालकता होता है वो उस विलियन में पाय जाने वाले हर एक आयन के चालकता के बराबर होगा लेकिन इस साधारन से परिभाशा के माध्यम से इस साधारन से फॉर्मूला के माध्यम से देखो कितना बड़ा एप्लिकेशन हमारे पास आ गया कि हमने कैसे एक दुर्बल वैदुत अफफगा ने का चालकता ग्याद कर लिया है लेकिन अब इसके और भी एप्लिकेशन है बेटा जैसे कि वियोजन की मात्रा ग्याद करना वियोजन की मातरा किसके वियोजन की मातरा गौर सुनेंगे बेटा जो प्रबल वैदुत अब घट्य होते हैं जो प्रबल वैदुत अब घट्य होते हैं वो तो पानी में जाने के बाद पूर्ण रूप से वियोजित हो ही जाते हैं और दिला घर smarter smile Mlaralo मैंने सो मोल एने डाल दिया सब को पता है कि यह प्रभल वैदुत अब है पानी बूंड रूप से व्योजीट हो जाएगा पूल रूपसे व्योजीट हो जाएगा पहुत क्या मिलेगा कर दो सोडियम आयन और मिलेगा बेटा सो सो क्लोराइड आयन तो आप देख सकते हैं कि एने सी एल पूर्ण रूप से वियोजित हो गया लेकिन यहीं पर अगर प्रस्ण आ जाए कि सो मॉल होगा तो मैं आपको बता दू बेटा है यह दूर्बल वैदुत अब घट यह है अगर इसको पानी में डालोगे तो यह कितना वियोजन होगा इसका कोई गारंटी नहीं हो सकता है सो में से पांच एच्चन तूट जाए या दस दस एच्चन तूट जाए पर यह तो आपको प पानी में जाने के बाद कभी भी पूर रूफ से नहीं टूटेगा हंड्रग पर्सन नहीं डिसोसियेट होगा तो प्रस नहीं पदार्त का जो मातरा है उसके तुल्ला में कितने सारे मॉलेक्यूल तूटेंगे वियोजित होंगे उसी बहुत हैं बेटा व्योजन की मातरा तो अब अगर कोई आपसे पूछेगा प्रबल वैदुत अब घट्य का व्योजन की मातरा ज्यात कीजिए तो क्या है इसकी वियोजन की होगी हनडेट पर्सेंट लेकिन, जो वीक इलेक्ट्रोलाइट होता है, वो पानी में जाने के बाद कितना % तूटेगा यही आपको ग्Xiात करना है तो कोहलरस ने बताया कि प्रबल वैदूत अफघका व्योजन की मातुरा क्या ग्यात करना है तो कितना तुटेंगे ये भी ज्याद करना आसान नहीं है पर कोहलरस अब इस चीज को आसान बनाने वाले हैं तो गौर सुरेंगे कोहलरस अब आपको अपने नियम के आधार पर ये सिखाने वाले हैं कि कैसे हम किसी दूर्बल वैदुत अब घटे का वियोजन की मातरा यानि कि परसेंटेज डिसोसियेशन हम कैलकुलेट करेंगे तो चलिए बटा मैं आपको दिखाता हूं कि कैसे परसेंटेज डिसोसियेशन कैलकुलेट होता है यह कैसे होता है जरा गौर से सुनिएगा तो मैं आप आपको यह बताने वाला हूं कि degree of dissociation कैसे निकालते हैं degree of dissociation बोलो या percentage dissociation बोलो तो याद रखेगा अब मैं आपको degree of dissociation calculate करना सिखाऊंगा यानि कि ये सिखाऊंगा कि वियोजन की मातरा कैसे ग्याद करते हैं वियोजन की मातरा को हम अलफा से दर्शाते हैं वियोजन की मातरा हो 17 अब अब कोहल्रस बता रहे हैं की कि से दूरबल वैद्धूत अब घट ये का जो वियोजन की मातरा होती है उसे ग्याद करने का तरीका है एक निश्चिस शांधरता में निकाला गया मोलर चालकता divided by अनंत तनुता में निकाला गया मोलर्चारक्ता यह देखें यह सूत्र यह सूत्र वियोजन की मातरा ग्याद करने के लिए वियोजन की मातरा ग्याद करने के लिए इस सूत्र में उपर क्या लिया है उपर लिया है मोलर्चारक्ता एक निश्चित सांधरता वाले के लिए और म इसका मतलब क्या मैं समझाता हूँ मैं आपको समझाता हूँ मतलब क्या है इस सूत्र में यह कहां से लाओंगा यह कहां से लाओंगा तो आप पिछले की मातरा कैसे ग्याद करोगे तो अब सुनों प्रश्ण में कैसे आएगा एक्जाम में कैसे प्रश्ण पूछे यह देखो बेटा मैं आपको उदारान बता रहा हूं मानलो प्रश्ण में आपको कापा का वैल्यू दे देगा जैसे मानलो और आपको बता देगा कि उस विल्यान का मोलरता है 0.01m मोलरता आने की सांधरता और बता देगा कि आपके पास एच्छ सी एन है एच्छी एन नाम का एक योगिक है जिसमें एचछ प्लस आयन का और सी एन मानस आयन का कंडेक्ट्स दिया गुए जैसे मालीज 1.6 सीमें सेंटिमेटर स्कॉर पर मोल आप सुनों करना क्या है आपको मैंने बोला मैंने आपको बोला कि HCN का वियोजन की मातरा ग्याद करो यानि कि यह ग्याद करो कि 0.01 सांधरता वाला HCN किस हद तक टूटा होगा किस हद तक उसका वियोजन हुआ होगा प्रश्ण में क्या पूछ रहा है बेटा कि हमने एक विलियन बनाया हमने एक विलियन बना जिसकी सांधरता है 0.01 तो 0.01 सांधरता वाला चलो पता लगा उसके अंदर जो HCN है वो कितने मातर में वियोजित हुआ होगा कैसे करेंगे बहुत सीम्पल है बेटा कापा का वैलू दिया है उसको यहां रख देंगे मोलर्ता का मान दिया है उसको यहां रख देंगे जिसके मदद से यह निकल जाएगा तो इसका वैलू यहां रख दोगे उसके बाद देखो यहाँ पर यहाँ पर दो अलग अलग आयनों का यानि की केटायन का और इनायन का चालकता दिया है तो केटायन का चालकता यहां रख देंगे इनायन का यहां रख देंगे तो केटायन का और इनायन का चालकता यहां रखते ही ये मिल जाएगा आपको इसको फिर यहां रख दो बस फिर आपको पता चल जाएगा वियोजन की मातरा कितनी होती है तो इस सूत्र के माध्यम से आप किसी भी किसी भी दूरबल वैदुत अब घट ये का वियोजन की मातरा ग्याद कर सकते हो इसका स्क्रीन शॉट लेंगे बेटा इस प्रकार से वियोजन की मातरा ग्याद की जाएगी यह मैंने आपको एक उदाहरान बता दिया इसका एक वास्तविक प्रस्ट थोड़े देर बात करेंगे तो वियोजन की मातरा के मतला बोता है बेटा कोई भी वैदुत अब घट ये कितने परसेंट में तूटेगा और आपको बता दू कि यहाँ पर अलफा जो निकलेगा यह तो वियोजन की मातरा है अलफा जो निकलेगा ध्यान देना यहाँ पर जो अलफा है इसको हम क्या बो त्रहां हुआ। पर को आपसे पूछेगा कि इतना परसेंड वियोजन हुआ। यानिë कि पर संट पूछे सहई पर सं segunda रहा अगर आपको प्रश्ट जी तो परसेंट निकल जाएगा सिर्फ अलफा निकालोगे मतलब वियोजन की मातरा निकलेगी और उस अलफा को सव से गुड़ा करोगे तो परसेंटेज वियोजन पता चल जाएगा याने कि आपका जो दूरबल वैदूत अब घट यह है वो कितने परसेंट में टूटा वो पत चल जाएगा लिजे इसके स्क्रीनशॉट फिर हम आगे बढ़ेंगे बेटा ओके तो चली यह था दूसरा यह था दूसरा अनुप्रियोग अब आते हैं तीसरे अनुप्रियोग में क्या किसी भी दूरबल वैद्यूत अब घट्यका वियोजन इस्थरांग पता करना तो य अधीजका स्वाँबन कई क्रहल मैनस अलफा तो इस सूत्र के माध्यम से आप आप वियोजन इस्थ्थरांग पता कर सकते हो तो ये हैं वीयोजन इस्थरांग तो वीयोजन इस्थरांग का यह सूत्र आप इसकत regenerated पर चूकर यह एक्दम डारेक्ट इसका प्रशन अएक इ क्या है सी यहां पर मोलर्टा है सी यहां पर मोलर्टा है जिसका मान जिसका मान प्रश्ण में दिया होगा ध्यान देना आपको सी सी मतंब मोलर्टा होता तो मोलर्टा का मान प्रश्ण में दिया रहेगा और अहीं बात अल्फा की तो बैटा अल्फा का मान कैसे निकालते हैं य प्रफ़ा कामान यहां से निकाल के यहां से निकाल के यहां रख देना और सांधरता का मान प्रश्णे में दिया रहेगा बस इस प्रकार आप किसी भी दुर्बल वैदुत अब घटे का व्योजन इस्थरांग पता कर सकते हो इसमें कुछ समझाने वाला चीज नहीं है करते हैं बेटा अभी कोहलरस का जो मैंने लौ बताया है चलिए उस पर आधारित कुछ प्रस्ण बना लेते हैं उस पर आधारित कुछ प्रस्ण बना लेते हैं प्रस्ण शुरू करने से पहले एक बार मैं सारे सूत्र आपको याद दिला देना चाहता हूं बेटा अब तक ह हम लोगों ने इस टॉपिक में इस टॉपिक में कौन कौन सा सूत्र पढ़ा है अब तक हम लोगों ने इस टॉपिक में कौन कौन सा सूत्र पढ़ा एक बार मैं आपको याद दिला देना चाहता हूं तो गौर सूनेंगे बैटा चलिए मैं आपके सामने आपके सामने मैं resistance जल्दी याद दिलाओ बेटा resistance को हम R से चक्रास आते थे और इसका सूत्र क्या था याद आपको R है ना है ना है रो L by A और इसकी इकाई क्या थी बेटा इसकी इकाई थी मैं आपको सारह याद दिला रहा हूं जीतना मैं specific resistance विसिष्ट चालक ता जिसको हम इस सूतर से ए स्वारी इस चीने से दरसाते थे और इसे गढ़ना कैसे होती थी बेटा इसको हम निकालते थे आर ए बाई एल इस सूतर से इसकी हम गढ़ना करते थे और इसकी इकाई क्या होती थी इसका इकाई थे बेटा ओम सेंटीमीटर आपको ना इकाई एकदम अच्छे से याद रखना है इकाई एकदम अच्छे से याद रखना है इसके मदद से आप प्रस्ण आसानी से बना पाएंगे फिर हमने क्या पढ़ा थे बेटा फिर हमने पढ़ा था तीसरा पढ़ा था चालकता फिर हमने तीसरा पढ़ा था चालकता याने की कंड़क्टेंस कंड़क्टेंस को हम इस चीनने से दर्स आते थे C से और बेटा कंड़क्टेंस विदक्रम था किसके resistance के ये aracy protocol होता है और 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 इसकी इकाई क्या थी ohm inverse जिसको capital S से भी दर साथ सीमन बहुते है सीमन उसके बाद हमने क्या पढ़ा उसके बाद हमने पढ़ा विशिष्ट चालकता याने कि specific conductance एक बार मैं याद दिलाज रहा हूँ ना प्लीज थोड़ा सहयोग करेंगे मैं सारे सूत्र आपको अभी निमेरिकल बनाने वाले हम लोग इसको कापा से दर्शाते हैं और कापा की गड़ना कैसे की जाती है बिटा 1 by R into L by A और मैंने आपको बताया था इस सूत्र में L by A को सेल इस्थरांग बोलते हैं और इकाई क्या थी इसकी इसका था ओम इनवर्स सेंटिमेटर इनवर्स याने की सीमेन प्रती सेंटिमेटर ये इसकी इकाई थी ये इसकी इकाई थी आगे बढ़ते हैं बेटा उसके Moller conductance, Moller conductance इसको हम इसको हम दर्शाते हैं इस चीन शे इस चीन से और इसे कैसे घृत करते हैं और इसय़ा कापा इन्टू थाउजन अपन मॉलारेटी और इसकी इकाई क्या थी सिमें सें। सेंटिमेटर स्क्वाइर पर मोल ध्याँ दूस्थी मिटां ओम इनुवर्स भी लिए हैं ओम सें। सेंटिमेटर इसक्वाइर मोल यह जो इकाईय है यह बहुत इंपोरटेंट रहे गए इसके मदद से अपनी मेरिकल ज्यादा आसानी से बना पाएंगे उसके बाद पर जने क्या पढ़ा बेटा उसके बाद हम ने पढ़ा कोहल्रस का नियम और कोहल्रस की नियम में हमने कौन सा सूत्र देखा था तो यह सूत और अनद तनुता के लिए दिया गया चालकता, फिर हमने के देखा बेटा, कैसे निकालते हैं, C अलफा स्क्रीन शॉट लीजिए, अभी मैं जितने प्रश्ण बताऊंगा, सारे प्रश्ण इनी सूत्रों से बनेगा, तो प्रीज इसक्रीन शॉट ले लो बेटा, फिर चलिए कुछ प्रश्ण भी बना करके देख लेते हैं, कुछ प्रश्ण भी इस टॉपिक क्यों पर बना करके देख लेते हैं, ओके, चलो फिर स्टार्ट करें, तो मैं आपके सामने कुछ प्रश्ण रखना चाहता हूं बेटा, लीजिए, ये पहला प्रश्ण है, कुछ-कुछ आप भी बनाईएगा कुछ कुछ मैं बनाऊंगा बेटा एक बार मैं नीवेदन करता हूं कोशिस करो एक बार खुछ इसको ट्राई करो मैं तो बताऊंगा ही सारे सूत्र में बता दिये और सूत्र में किस किस चीज को क्या क्या बोलते हो भी मैंने बता दिया ठीक है तो चलो फिर एक पर ट्राइ करो इस प्रश्ण को मैं भी बताऊंगे आपको अब इतना प्रहाने की बाद मुझे लगता है आप कोशिस कर सकते हैं कि ट्राइ कीजिए इस प्रश्ण को बनाई है पहले बताई यह प्रश्ण क्लियर दिख रहने बेटा की बड़ा करना पड़ेगा बैभाव नेटर्क इशू है कोई बात नहीं बेटा आप वीडियो देख लेना शाम को समय निकालके बन गया आरिया ने उत्तर दिया है कि यह बन गया राजेश जी बस बेटा एक दो दिन और समय दीजिए आपका इस चेप्टर कर नोट्स मिल जाएगा पहले ता मुझे ब मैं भी अपने तरफ से कोशिस करता हूं ठीक है इसमें क्या किया गया था मोलरता दिया है के सील का और बोल रहे है कि उसका विस्ष्ट चालकता याने की कापा का मान दिया है और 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 प्रस्टर में क्या पूच रहे बिटा मोलर चालकता आपको ग्याद करना है मोलर च प्रिश्ट चारकता किता दिया थ्री पॉइंट सेवन टू टेंट पावर माइनस वन इंडू थाउजेंड मोलारिटी कमान किता दिया जीरो पॉइंट थी बस इसको हल करना उत्तर आपके सामने होगा बन गया सबका चले ठीक है ठीक है अब अगला अगला प्रश्ण देखते है जो बना रहे हैं उनको बनाने देते हैं अची बात है अपको शिस कर रहे हैं हमको तो वहीं चाहिए ना आप अगर प्रश्ण बना ले रहे हैं तो हमारा जो प्रयास है वह सफल हो गया और क्या नहीं बनता है कोई बात नहीं हम तो बताई रहे हैं चलो इसको यह जो प्र प्रश्ण में क्या बोल रहा है गौर से सुना बेटा इस प्रश्ण में बोल रहा है कि हमारे पास एक विलियन है उस विलियन में लिया गया है उसमें लिया गया है इसमें लिया गया है इसमें लिया गया है 0.1 सांधरता वाला के सियल ठीक है अब प्रश्ण में क्या बोल रहा इस विलियन का रजिस्टेंस है 100 ohm अब प्रस्ट में क्या बोल रहा है इस विलियन को अगर इस विलियन को खाली कर देते हैं, अब उसी बरतन के अंदर, अब मैंने क्या ले लिया? बेटा उसी बरतन के अंदर अब मैंने ले लिया 0.02 मुलरता वाला KCL मुलरता वाला KCL और और इसका जो रजिस्टेंस है उसका मान दिया हुआ है कितना दिया हुआ है बेटा पाँच सो बीस पाँच सो बीस ओम अब प्रश्ण क्या कह रहा है चलो पता लगाओ इस विलियन का मोलर चालकता कितना होगा आपको इसका मोलर चालकता ग्याद करना है अब आप कैसे करेंगे अच्छा और यह देखो प्रश्ण में आख्री में क्या लिखा है कि 0.1 मोलर वाले का विश्ष्ट चालकता दिया यानि कि इस विल्लियन का विश्ष्ट चालकता दिया किता दिया है बेटा 1.29 1.29 10 दिपावर क्या है जी माइनस टू ओम इनवर्स याने के सीमेन पर सेंटिमीटर यह देखिए तो आपको इस विल्यान का धा सुनना इस विल्यान का आपको सांधरता दिया है रजिस्टेंस दिया है और विशिष्ट चालकता दिया है और इस विल्यान का भी सांधरता दिया है रजिस्टेंस दिया है और आप से क्या पूछ रहा है बेटा मोलर चालकता आप कैसे करोगे सुनना ध्यान से अरे भाई आपको मोलर चालकता ग्यात करना है इस विल्यान का कै इसे करूंगा बेटा सूतर आपको पता है ना लिग देता हूं चलो ठीक है कापा इन्टू थाउजन अपॉन मुलारेटी ओके जी तो अब बताओ बेटा आपको मुलार चालकता घ्याद करना है इस विल्लियन का तो मुलारता किता दिया है मुलारता किता दिया है 0.02 पर 1 by R L by A तो आपको कापा का मान निकालना है आपको कापा का मान निकालना है कैसे करोगे 1 by R आर मतब रजिस्टेंस कितना दिया है रजिस्टेंस पांच सो बीस पर अब दिक्कत यह है कि L और A का मान नहीं दिया है आपको इसको हल करना है लेकिन आपको कापा चाहिए था पर कापा निकालते वक्त एक परिशानी आ रही कि हमको L भाई A नहीं दिया है तो बेटा आप उझे बताओ ये वाला बरतन और ये वाला बरतन दोनों एक ही था ना बस मैंने विलियन बदला है अंदर का सॉलूशन बदला है तो ये वाला बरतन और ये वाला बरतन एक ही है याने कि इस बरतन का लंबाई और छेतरफल जितनी होगी इस कभी उत नहीं होगा इसकी लंबाई और 6 तरफल उत नहीं होगा है ना है ना है ना तो इस डेटा से मैं L और A कमान निकाल लूँगा कैसे निकालूँगा यहाँ देखना कैसे निकालूँगा कापा 1 by R L by A अब जड़ा गौर से देखो गौर से देखो बेटा आपको रजिस्टेस का मान दिया है कापा का मान दिया है किसका इस विल्यन का तो इस विल्यन का कापा इस विल्यन का रजिस्टेस दिया है L by A निकाल लूँगा अब इसी L by A के मान को यहाँ रखूँगा तो फिर इस विलियन के कापा निकल जाएगा और कापा का मान फिर यहां रखूंगा तो फिर इस विलियन का मुलर चालकता पता लग जाएगा तो मैंने क्या किया है बेटा इस विलियन से L by A का मान निकालके यहां रखा, क्योंकि यहां पर इसका मुझे L by A नहीं पता था अब दोनों बरतन तो सेम है ना, तो उसका L by A और इसका L by A सेम ही होगा, लीजे इस प्रकार से इस William का मुलर चालकता निकलेगा, एक बार हल किजे, ट्राइ किजे आंसर आना चाहिए, बहुत ही बॉर्ण कोशन है, प्लीज 123 आया है, अच्छा किसने आंसर लिखे 123 आया है, विकास चलेगा बेटा, कोई दिकत नहीं है चल जाएगा, पवन जी बन गया पवन जी ने बुला बन गया है और कोई अरे, L भाई A कामान कैसे निकालना है भाई इसको यहां रखो, गुड़ा करो इन दोनों को L भाई A निकल जाएगा अब इसी L भाई A को यहां रखना है आपको यहां से L भाई A निकालके यहां रखना है, जब यहां L भाई A आ जाएगा तो कापा निकल जाएगा उस कापा को यहां रख देना तो मुला चारता निकल जाएगा बास तो करना है बैटा अब इसे कह रहे हैं 124.5 आ रहा है ठीक है भीकाजी हो गया आरिया ने कहा कि बन गया निक्खिल भी बन गया वैस्ण भी क्या बो रहें बैटा चलिए राम क्रिष्णा जी कभी बन गया वेरी गूड आगे बढ़ें बैटा यह बहुत इंपॉर्टन प्रस्ण यह जब भी जब भी बोर्ड इक्जाम में आया है तो तीन नंबर से कम नही बैटा यह बहुत इंपॉर्टन प्रस्ण है यह सब ऐसे प्रस्ण होते हैं यह हर कोई बच्चा इसको हल नहीं कर पाता तो आपको इसी काबिल तो बनाया जा रहा है बैटा कि प्रस्ण जितना कठीन हो आप उसको सम्हाल सकें ठीक है आगे बढ़ते हैं चलो एक अगला प् सबस्क्ति यूद्र मेर चलता हम पिर यह ह चलो व डॉट्राइज करो तो प्रांइक करो मैं तो बता हुं मैं आप खुझ से फ्र correlated koopoli को आप इसको बना लेंगे ट्राई करो ट्राई करो बन जाएगा बिल्कुल बनेगा बिल्कुल बनेगा मैं भी पीछे पीछे बनाओं गहीं आपके आरिया वेरी गुरु बिटा बनाओ और पीता आप लोग कोसिस करेंगे बिटा तब तो मज़ा आएगा हमारे तरफ से भी बनाने में करना क्या था इसमें चलिए आपके पिछे-पिछे मैं भी बताता हूं बेटा ठीक है ओके क्या पूछा इसमें सोडियाम क्लॉराइड नापका एक बिलियान है उसका निकालना हैं अरे वाह तो बहुत पीजी है क्या फॉर्मूला है और बैटा अल बाई एक को ही तो सेल इसतरांग बोलते हैं यानि कि लगाइड निकालना है आपको सेल इसतरांग निकालना है बस फिर क्या है कापा का मान किता दिया है कापा मतब विशिष्ट चालक था 92 इंटू 10 पौर माइनस 4 और रजिस्टेंस का मान किता दिया है बेटा 247.8 ओम बस तो डारेक्ट प्रश्ण था बन गया क्या वेरी गूड अंकीत जी ने बना लिया बहुं सरल है राम कृष्ण जी कह रहे हैं वेरी गूड बेटा ठीक है आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्ण देखते हैं लीजिए इस प्रश्ण को अनंत तनुता का चिन है तो लीजिए प्रश्ण में क्या बोला है कि सांधरता दी गई है किसकी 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 अशिटिक आमलकी विसिष्ट चालकता कमान दिया गया है और आपको क्या निकालना है वी मोलर चालकता वियोजन की मात्रा और वियोजन इस्थ्रांग तो ट्राई करो बेटा एक बड़ कोशिस कीजिए मैं भी बनाऊंगा ही पिछे-पिछे आपके एक बड़ा ट्राई करो मुझे लगताब बन जाए यह थोड़ा सा लेंदी कोशन है कठीन नहीं बस थोड़ा नंबा ही यह प्रश्ण है सबढ़ है है और है विकास कह रहे हैं पहला कांसर आ गया वेरी गुड़ बेटा अंकीता बन गया साबास और कोई बना मैं भी पीछे पीछे आपके साथ चलता हूं ठीक है आपके साथ में भी चलता हूं पहले क्या नहीं चलता सågirl टो मोलर चालता कापा in 2000 अपॉन ёт मौलार टी है जी सब्सक्राइब कामान किता दिया है बेटा कापा ये कि सालकता 1.65 इंटो 10 पर माइनस 4 इंटो 1000 मुलरता किता दिया है 0.01 बस यह हो गया पहला पार्ट अब आगे बढ़ते हैं दूसरे पार्ट के तरफ फिर क्या पुछा है बेटा वियोजन की मात्रा वियोजन की मात्रा तो अलफा निकाल ला है अलफा तो उसके लिए यह सूत्र हम लगा प्लस एयन का छा लगता है ना आन्त तनूता पिया यह वालव यो यह वाल वैल्यू आप निकाल चुको किता है यह इसको हल करने से हल करने से 16.5 ए शुंछ पर पर इसका मिंजा मान आप निकाल लिए उसको यहां पर रख दो कित्ता है बटा 16.5 और केटायन यह है केटायन यह है इनीन इनका चालगता दिया है किता दिया बटा 349 केटायन का है और अनिन का किता दिया है बटा 41 बस भीण किता आद कर 되면 म मैश offer निकल जयेगा लीजिता अब थी 0.01 और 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 अलफा कमान तो आप निकाल चुके होगे तो अभी के लिए यहां से देख लेते हैं बैटा तो अलफा कमान इतना आएगा हल करने से यह आएगा 0.0423 बस इसको यहां पर रखना है 0.0423 का स्क्वाइर करेंगे और यहां पर 1-0.0423 हाँ थोड़ा कैलकुलेशन ट रखना पर प्रशन बनना चांगे में मुद्धा है एगाजी ने बोला कि बन गया वर्रीर गूड अभी शेक ठीक है अगला प्रस्ञ लिजिए अगला एक और प्रसन के सामने है कि एकभर चलो उसको भी ट्राई करो एक बार इसको भी ट्राई करो सबादेष इस चले चले च यहाँ पर प्रती रोधक्ता और चालक्ता दोनों ग्याद करना है प्रती रोधक्ता याने की specific conductance और चालक्ता याने चालक्ता आपको यह दोनों चीज़े निकाल ली है आपको यह दोनों चीज़े निकाल ली है सबसे पहले हम क्या करेंगे बेटा तो विशिष्ट प्रती रो किता दिया है रोजिश्टेस कमान दिया होगा कहीं दिया है क्या है है यह प्रतिरोध दिया हुआ किता दिया है बैटा दिया है 5.55 इंटू 10 दिपार माइनस 3 पर अब समस्या यह है कि एल कमान और एक मान आपके पास नहीं है याद रखिए विशिश्ट चालाकता ग्याद करना है पर एल और ए नहीं है तो प्रश्ट में लेंथ दिया है कितना दिया है बैटा तो लेंथ दिया हुआ है लंबाई दिया हुआ है 50 सेंटीमीटर लेकिन इसमें व्यास दिया है व्यास यानि कि डाइमीटर दिया है डाइमीटर दिया है ए यहाँ पर आपको यहां पर एरिए निकालना है तो यहाँ पर आपको ढम पर आफ करना है तो यह cylindrical होता है इसलिए area क्या होगा पाई रिसक्वार चलो पहले ए निकालो length दिया है ए निकालो उसके बाद यहाँ put up करके कापा निकारेंगे और बताएंगे आपका अंसर की तार है प्रीज बनाएंगे बटा इसको यह cylindrical object होता है यह जो है यह चोली cylindrical होता है इसलिए पाई बनाएं कि तारा बेटा area कमान कि तारा है बनाएंगे आप लोग प्लीज ए त्री पॉइंट वन फोर रेडियस कितना है हाफ याने की 0.5 ले सकते हैं 0.5 का स्कॉईर करेंगे माफ कीजे इसका स्कॉईर करेंगे तो area तकरीबन आ रहा है बेटा 0.785 सेंटिमिटर स्कॉईर तो मैंने आपको बता दिया कि लेंद कितना है और एरिया कितना पस आपको इसको पूट अप करना है कैसे करोगे कापा वन अपान 5.55 इंटो 10 पावर माइनस 3 लेंद किता दिया है बेटा 50 cm और एरिया आपने क्या निकाला 0.785 हल करते ही कापा यानि कि विसिष्ट चालकता आ आपको पता चल जाएगा बताइए ऐसे कि आप लोग भी तो बेटा आपने कापा निकाल लिया आपने यहां पर कापा निकाल लिया यहां पर चालकता लिखा पर चली यह मूलर चालकता है यह जो है नहीं मूलर चालकता है तो चलो आप मूलर चालकता निकाल लेते हैं कैसे करोगे papa in 2000 अपॉन मोलारिटी तो कापअ तो आप निकाल चुके हो गे है कापा तो आप निकाल चुके होगे उसको यहां पर रख देना बाकि मोलर्ता का मान दीया है उसको यह पर रखेंगे तो मोलर याने की मुलर चाल अगता जो है वो पता चल जाएगा ट्राइब करो इसको भी बनाएए विकास नहीं बना लिए ठीक बेटा तो अब सिपल सी कहानी है कोई भी ऐसा इस्ट्रुमेंट कोई भी ऐसी वेवस्था जो केमिकल्स के मदद से जो केमिकल्स के मदद से इलेक्ट्रिसिटी पेदा करें वेडुट पैदा करें वह बैटरी कहिलाता है फिरसर करता अब कोई भी ऐसा इस्ट्रुमेंट क्यों किमिकल्स की मदद से बिदीध उड़ा करता है इलेक्ट्रिस्टी सब्ट हुम बैटरी मो 생일 Self was behind the manky PARK चला उसके बार हम बात करते हैं तो आम तोर पर जो बैटरी होता है वह तीन तरह के होते हैं एक जिसको हम बोर्ते प्राइमरी सेल यानिकी प्राथमीक सेल दूसर्ज्च निसरे से कि बैटरी क्या है ये बताने क्या वशक्ता नहीं इसके बारे में थोड़ा बहुत हर कुई बच्चा जानता है हर कुई जानता है पर हमें यहाँ पर समझ्जा है कि बैटरी कितने प्रकार के होते हैं तो मैं आपको सिखाऊंगे बैटरी होते हैं वो कितने टाइप के होते हैं और उसके example क्या है तो पहले बात करते हैं हम लोग पहले बात करते हम लोग बेटा प्राथमिक सेल की जो चलिए एक एक करके मैं सारे बैटरी साथ को समझाता हूँ पहले कुछ चीजों को सब क्लियर कर दूँ मैं असल में यह जो यह जो प्राइमरी सेल होता है यह नौन रिचार्जबल बैटरी होते हैं यह नौन रिचार्जबल होते हैं मतलब एक बार कोई बैटरी प्रेवक में आया Year अगया यूज हुआ यूज वहने के बाद उसको फैक दिया जाता हो कोई काम का नहीं रह जाता उसको दुबारा आप रिचार्ज नहीं कर सकते या charge नहीं कर सकते तो वे battery जो एक बार प्रियोग में आने के बाद फैक दीए जाते हैं वो दुबारा कोई काम कर नहीं रहता उसको बोलते है बठा हम लोग primary cell primary cell और कि प्राथमिक cell और जो माधमिक cell होते हैं यानिकि जाने कि वह बैटरी जिसको आपने यूज किया यूज होने के बाद बैटरी डाउन हो गया आप दूबारा उसको चार्ज कर सकते हो जो काम करते अगर उसका पोटेंशल負म हो जाए वो काम करना बंद कर दे तो दुबारा चार्जिंग में चड़ाके उसको रिचार्ज्व किया सकता है ऐसे बैटरीज को हम क्या बोलते हैं माध्धमिक सेल या सकेंडरी सेल बोलते हैं और इंधन सेल होता है इंधन सेल जिसको हमनों फ्यूल सेल भी बोलते हैं तो बैटा फ्यूल सेल इसले कहा जाता है क्योंकि इन बैटरीज के अंदर कुछ इंधन जो है प्रयोग में लाया जात हम फ्यूल या इंधन का प्रयोग करेंगे चलिए एक एक करके इन सभी बैटरी को समझ्य कुछिस करते हैं यह जो तीनों टॉपिक में बताने वारा हूं यह बहुत आसान है यह बहुत आसान है बस आपको यह समझना है कि जब हम किसी बैटरी के बारे में सुनते हैं धासुरं करेंगे बेटा माल लो मैं किसी बैटरी के बारे में सुनता हूं तो एक बैटरी के बारे में सुनते ही दिमाग में एक ही चीज आता है कि जरूर इस बैटरी के अंदर कुछ केमिकल्स होंगे और उसी केमिकल के माध्यम से उसी केमिकल के माध्यम से हम विदुत उत्पन करें यानि के अलिएचरी जुआ है वह पैदा करेंगे तो बेटरी का मतल्साइटा है केमिकल्स कड़ा इल्एक्ट्रिश्य पैदा करना और मैं बता दू बेटरी होते हैं जितने भी बैटरी होते है एकटी समान है यह सारे यह सारे ऐसे docks reaction पया जाते है ऊसे और कोई electron करता हूँ आपको तो पता है ना कि redox जो यह दो शब्दों से बना है रिडोग जहाँ फर आपको पता है बेटा जहाँ पर आपको पता है कि रैड मतलब होता हुटा रिडक्ष्ण यानिकी अप्चयन अपचयन और आक्स मतलब होता ऑक्सीडेशन यानिकी ऑक्सीकरण और आप भी पता होगा कि अपचयन मतलब होता इलेक्ट्रॉन ग्रहन करना ग्रहन करना और ऑक्सीडेशन मतलब होता इलेक्ट्रॉन दान करना तो कहानी यह है कि हम जब भी किसी बैटरी के बारे में सोचते है तो आप सब अपने दिमाग में एक बाद भी ठालो कि बैटरी वो निकाय है, वो इस्टूमेंट है जिसके अंदर डॉक्स रियक्षिन होने वाला, याने की बैटरी के अंदर कोई तो है जो इलेट्रॉन दान करेगा, और कोई तो है जो इलेट्रॉन गरहन करेगा, तो कीसी भ में पर एक और जन्रल बात में आपको बत जैसे मान लो कि मैंने एकत्तवलिया एक दूसरा तथ वह लिया बी जूर ये दोनों आपस में मिल करके सपोरज सीब डी बना रहे हैं मैं आपको ये बताना चाहता लहूं कि प्रामरी सेल और साएंडरी सेल में क्या फ़रक है तो मा बीजे मैंने एकत्त्त luley लिया अब क्योंकि मैंने पहले बता दिया है कि जीतरेनां भी घृत हुते हैं इन में रेडॉक्स अभी क्रिया होता है मतलब कोई दान करेगा होता है तो क्या यहां पर कोई है जो इलेक्ट्रॉन को ग्रहन करना चाहता है तो यह दान करने के लिए और यह ग्रहन करने के लिए इनके बीच मेंने एक रास्ता बना दिया एक सर्किट ले लिया एक सर्किट ले लिया जिसमें मैंने एक बल्ब लगा दिया जिसमें एक बल्ब लगा दिया तो बैटा दान करने वाला इलेक्ट्रॉन को दान कर रहा है और ग्रहन करने वाला इलेक्ट्रॉन ग्रहन कर रहा है य जब भी इलेक्ट्रानों का लेन देन, गौर से सुनना, जब भी इलेक्ट्रानों का लेन देन किसी सर्किट के थुरू होता है, तो बेटा, वहाँ electricity जनरेट होना ताय है, वहाँ पर आपके बल्ग जलता वह दिखाई देगा, तो redox अभिक्रिया, तो हमने कच्छा 11-V में भी पढ़ा है रिडॉक्स अभिक्रिया हमने कच्छा 11 वी में भी पढ़ा है हमने कई ऐसे अभिक्रिया है देखे जिसमें कोई दान करता है ग्रहन करता है पर अब सुनना अब सुनना लोगों ने क्या ध्यान दिया कि रिडॉक्स अभिक्रिया उस अभिक्रिया को कहते हैं जिसमे सोचो इले ट्रॉं दान करने वाले को और ग्रहन करने वाले को हम दूर-दूर कर दें औरर उनकी बीच में एक सर्कुट लगा दें तो अभ इले ट्रॉं जो दान किया गया है वो circuit से move करेगा और जब circuit में इले tron move करता है तो current move करता है याने कि ये bulb आपको जलता हो दिखाई देगा तो लोगों ने जो redox अभी क्रिया है उसी का अनुप्रियोग जो है वो सामने लाया और उने कोशिस की एक काम करते हैं इले tron दान करने वाले को और ग्रहन करने वाले को एक circuit से अगर जोड दिया जाए तो इले tron भागेगा और सबको पता था जब इले tron भागता है तो बिजली उसमें उत्पन होता है तो बस कहानी यहीं से शुरू ही बैटरी की तो बैटा मैंने कहा redox का मतलब होता है electron down करना और gain करना लेकिन electron down और ground करने का जो process है वो circuit के थुरू हुआ तो फिर जाना वहाँ battery बनेगा ठीक है लेकिन primary cell और secondary cell क्या होता है primary cell और secondary cell में फरक सी बितना है कि बैटा primary cell में कोई एक electron करना करता है कोई एक electron grind करता है उसके बाद reaction खत्म हो जाएगा और battery down battery down battery कराब लेकिन secondary chest जो होते है secondary cell में खास बात यह है secondary cell में खास बात यह है कि जब battery प्रयोग में होता है इस वक्त बेट्री प्रयोग में है यूज हो रहा है यूज हो रहा है एक इलेक्ट्रॉन करेगा दूसरा ग्रहन करेगा और एक समय ऐसा आएगा कि इलेक्ट्रॉनों का लेंद धेन खतम हो जाएगा बैटरी डाउन लेकिन जब दुबारा हम इस बैटरी को चार्जिंग में चढ़ाते हैं तो फिर से रियक्शन तेकल ल्टा भागेगा मतब इस तरफ इस तरफ कोई एलेक्ट्रां दान म् causes haven करेगा मतब इस करेगा मतब देखने मिलेगा तो एकदम सिंपल सा लॉजिक है, कोई भी redox reaction जो एक ही दिशा में चल सकता हो वो पाया जाएगा primary cell के अंदर और कोई भी redox reaction जो दोनों दिशावां में चल सकता हो, इधर से उस तरफ और उस तरफ से इस तरफ समझ जाना ऐसे अभी क्रियाव का प्रयोग होता है secondary cell में ये तो मैंने आपको अभी hypothetical example बताया है, कालपनिक example बताया है, जब हाँ वास्तविक example देखेंगे, आप अपने आप समझ जाएंगे, मैं क्या बोलना चाहता हूँ, बस इतना याद रखना, जितने भी बैटरी होते हैं, उनमें redox अभिक्रिया होता है, याने कि कोई दान करेगा, कोई ग्रहन करेगा, बस आप नया क्या है, दान करने वाले और ग्रहन करने वाले की बीच में हमने wire लगा दिया, circuit लगा दिया, अब circuit से इले ट्रॉन जाएगा, और जब circuit से इले ट्रॉन जाएगा, तो बिल्ली उत्पन होगा, बन जाएगा battery, हाँ, वो बात अलग करता, चलिए अप शुरू करते हैं, बेटा, एक एक करके मैं सारी चीजों को आपके सामने रखता हूँ, तो लीजिए, सबसे पहले, आपके सामने आगया, बेटा, primary cell, सबसे पहले आपके सामने आगया, primary cell, और primary cell के अंदर, पहला उधारण है, लेकलेंसी cell का, पहला उधा आसानी से देख सकते हो, वो जो आपके घर में पैंसिल सेल नहीं होता है, बेटा, ऐसा दिखता है जो, ऐसा टाइप का, इसी को तो बोलते हैं, इसी को तो बोलते हैं, क्या, ड्राइज सेल, सॉरी, हाँ, जैसे एकजाम तक तोर पर मालो निप्पो का बैटरी ले लिया आपने, निप्पो का बैटरी ले लिया, तो वो रिमोट में लगने वाला बैटरी, घड़ी में लगने वाला बैटरी, दिवाल घड़ी में लगने वाला बैटरी, यह सब जो होते हैं, यह बटा, यह इनको हम लोग बापरे चाहूंगा इनको हम लोग प्राइमरी सेल बोलते हैं इनको हम लोग प्राइमरी सेल बोलते हैं चलिए अब मैं आपको दिखाने वाला हो की मैं आपको दिखाने वाला हो की घड़ी में लगने वाला बैटरी या रिमोट में लगने वाला बैटरी काम कै को इसको इसको क्या βोते एक्तल्वनें सेल नाम दिया गया है लिальное originally एब उनके चलिके मैं आपको दिखाने चाहरों यह बैटरी बनता प्रैसे यह बैटरी बनता कैसे है और खाली उसके बारे में बात करते हैं तो अब जो बैटरी है this इसको समझने के लिए मैंने क्या किया बेटा अब इस बैटरी को मैं थोड़ा बड़ा ऐसे बड़ा बना लेता हूं एक देखिए मैं इस बैटरी को थोड़ा बड़ा बड़े रूप में बना लेता हूं ताकि मैं इसके अंदर होने वाली अभिक्रिया को समझा सकूं ताकि मै इसके अंदर होने वाले अभिक्रिया को समझा सकूँ लीजिए ये बड़ा सा बैटरी है यही बैटरी है इसको मैंने बना लिया है अब यह जो बैटरी होता है यह बाहरी तौर पर यह बैटरी जो आप देख पा रहे हैं दरसल यह बाहरी तौर पर जिंक से मना होता है ये जो बैटरी है ये जो बैटरी है बेटा ये जिंक से मना होता है ये जो बाहरी आवरन आप देख पारे हैं बेटा ये जिंक से मना होता है और इसके अंदर इसके अंदर यहां पर इसके अंदर यहां पर ग्रेफाइड का इलेक्ट्रोड लिया जाता है आप सबने देखा होगा कभी अगर आप battery को तोडएंगे तो अंदर में आप लेक्ट्रोड रहता है एक रोड जाइसा होता ग्रेफाइड का बना होता है तो यहां पर यहां पर ग्रेफाइड का एक व्मधर होता है और इस बैट्री के अंदर कुछ chemicals रखे जाते हैं इस battery के अंदर में मैने कहा इस battery के अंदर में कुछ chemicals होते हैं और वो chemical होते हैं बेटा Admin O too इस बेटरी जो किनारा है इस battery का ये जो किनारा है वाटा ये की एनोड है यह जो यह जो आप आवरान देगा ना बाहर का आवरान यह जो बाहर का आवरान है बेटा यह एनोड है जो की जिंक से बना हुआ है और अंदर में अंदर में जो ग्रेफाइड है जो ग्रेफाइड है यह ग्रेफाइड जो होता है यह पॉजेटिव की नारा होता जिसको हम लोग क्या बोलते हैं कैथोड और आपको याद है ना मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि एनोड वह जगा होता है जहां पर इलेक्ट्रॉन दान किया जाता है और कैथोड वह जगा होता है जहां इलेक्ट्रॉन ग्रहन किय जाता है बाद सबको याद होगा तो अब कहानी यह है कि इस बैटरी में कौन को से केमिकल्स होते ही यह मैंने आपको बता दिया अब मैं आपको यह बताने वालों बैटरी काम कैसे करता है यह बैटरी काम कैसे करता है अब यह बैटरी काम कर रहा है कि नहीं यह चेक करने के लि यह देखिए उर बीच में कि और बीच में आने यहाँ पर यह देखो बीच में आप आ यह से पुर्णा करूंगा जैसे बटन करूंगा ये जो बल्ब है ये जलने लगा ये जो बल्ब है ये ग्लो करने लगा तो मैं समझ गया बैटरी काम कर रहा है मैं समझ गया कि ये जो बैटरी है ये काम कर रहा है तो चलिए अब हम ये तो जान गए कि इस बैटरी के अंदर कौन कौन सा केमिकल होता है और जैसी मैंने button on किया तिये bulb जलने लगा मतब ये battery काम तो कर रहा है पर अब चलो ये समझते हैं कि battery के अंदर ये जो chemicals लिए गए हैं आखिर ये chemical कैसे काम करते हैं जिसके कारण यहाँ पर electricity उत्पन हो रहा है तब जरत गोर से सुनेगा बेटा अब यहाँ पर क्या होता है सबसे पहली बात मैं आपको कुछ देर पहले ये बता चुका हूँ कि एक बैटरी में हमेशा Redox अभिक्रिया पाया जाता है मतलब आपको ये समझना है कि इस बैटरी के अंदर कौन electron donate कर रहा है और कौन electron gain कर रहा है कौन दान कर रहा है और कौन गरहन कर रहा है चलो समझते हैं पहली बात अब मैंने ये तो कह दिया कि ये एनोड है ये एनोड है और आपको पता है ने बैटर एनोड में जो भी होता है electron down करता है और जल्दी बताईए एनोड क्या चीज से बना है जिंक से बना है और आपको तो पता ही है जिंक electron down करने के लिए ही जाना जाता है तो गौर सुरेंगे बैटा अब मैं आपको यहाँ पर अभिक्रिया क्या होगा ये बता रहा हूं यहाँ पर जो अभिक्रिया होंगी वो बता रहा हूं थोड़ा इसको छोटा कर देता हूं हाँ जरा एक मिनट पीटा है हाँ यह थोड़ा छोटा कर देता हूं ताकि मैं इसके अंदर होने वाले अभिक्रिया को समझा सकूं हाँ चलिए तो अब मैं आपको ये बताने जा रहा हूं कि इस बैटरी के अंदर जो रियक्शन होता है वो कैसे होता है जल्दी बताओ एनोड में ध्या सुनेंगे बेटा एट एनोड याने की एक मिन रुको है एनोड में ऐनोड में किया अभ़िक्रिया होगा मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि इनोड में हमेशा ईयनोड में हमेशा एनोड में हमेशा इलेक्ट्रों डान करने की घटना होती है अब जल्दी बताओ एनोड क्या चीज़ से बना था? जिंक से बना था, और जिंक ही असल में fian करता है, बेटा, और whatever he does GnD2+. तो हुआ क्या होगा, हुआ क्या होगा? यह जो जिंक का बाहर ही आवरण है, असल में उसको आपने एनोड नान दिया है। इसका ये मतलब निकला कि तुमने यहाँ पर जिंक लिया है वो इलेक्ट्रॉन दान करेगा तुमने यहाँ पर जिंक लिया है वो इलेक्ट्रॉन दान करेगा बस फिर क्या था जिंक ने लेक्ट्रॉन दान किया और वही इलेक्ट्रॉन आपको यहां से भागता हुआ खुला है तो आज के course में हम यही तो सीख रहे हैं कि इलेट्रौण देने का काम और एक सर्कुरू की तो रहा है तो जिब मैंने क्या पता था जब इलेट्रौन देने का काम और एके प्ररोण लेने का कि अब करने क्या होगा क्या होगा अब आपको यह जो हूव हमेशा इलेक्ट्राउन गरहन किया होता है गौर से सुन्येगा यह जो अमन ओंटु होता है बेटा वो इस अमोनया मायन की उपस्धिती में गाउर таким करτα सूनेंगे यहाँ से इलेक्टराण जा रहा है यहां से जो इलेक्टराण या यह यह 4Cl में जो NH4 है एमोनियम आयन मैंने कहा है एमोनियम आयन के उपस्थिती में इधर से आने वाले इलेक्ट्रॉन को ग्रहन करता है और इलेक्ट्रॉन ग्रहन करते ही वहाँ एक रियक्शन होगा और उसमें ऐसा कुछ बनेगा बेटा यहाँ बनेगा NH3 तो क्या हुआ इधर से जो इलेक्ट्रॉन गया वह सीधा कहां पहुँच गया एमोनियम आयन करता है तो आपको बस इतना ही याद रखना है कि इलेक्ट्रॉन ग्रहन किस ने किया और कैसे किया तो आप देख सकते हैं जिंग ने इलेक्ट्रॉन दान किया और MnO2 ने इलेक्ट्रॉन ग्रहन किया अब बस आपको यही लिख देना है बेटा कि इस बैट्री में इस बैट्री में जिंग इलेक्ट्रॉन दान करने का काम करता है और MnO2 इलेक्ट्रॉन ग्रहन करने काम करता है और यह लिजे बैट्री इस प क्यों लिया तो सुना इस घटना में देखो एमोनिया बना है एमोनिया बना है और जिस निकलने कुछ करता है यह यहाँ से गैस है वो अंदर नहीं रह सकता तो निकलने कुछिस करेगा और अगर वो निकलने कुछिस करेगा तो यहां पर वो गैप बना देगा और गैप अगर बन गया बैटरी में अगर गैप बन गया तो बैटरी के जो विभाव है जो पोटेंशल उसमें कमी आ सकती है बैटरी जो ह है बेटा कि कभी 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 यह जो ammonia है उसके production के कारण यहाँ पर leakage हो जाता है इसको voltage leak बोलते हैं इसको voltage leak कहा जाता है तो गौर से सुनिएगा कभी कभी बैटरी समय से पहले क्यों खताम हो जाता है वहाँ जो ammonia बन रहा होता है वह गैसी अवस्था में होने कारण बाहर निकलने कुछ इसके करता जहाँ पर जिसको voltage leak होता है याने की gap बन जाता है जिसके कारण बैटरी का छमता कम हो जाता है तो हम चाहते हैं यह ammonia बाहर ना निकले तो इसको फसाने के लिए zinc chloride लिया जाता है उसको फसा के रखने लेगे लेगे जिंक क्लोराइड लिया है वह एमोनिया को पकड़ लेगा एमोनिया को पकड़ लेगा और पकड़ के एक complex compound बना देगा कुछ इस तरह का दिखने वाला जेडेन नहीं थ्री होल इस तरह का पेचीदा complex बना देगा तो एमोनिया जो है वह complex के रूप में यहीं कहीं पर जम जाता है जम जाता है वह निकल नहीं पाता तो आप पूछेंगे कि सब्सक्राइड लिया है तो बैटा एमोनिया बाहर ना निकल जाए जिससे बैटरी को नुक्सान ना हो जाए इसल प्रकार से प्राथमिक सेल का पहला एक्जामपल आपको यहां पर मैंने बता दिया तो बस आपको इसमें क्या याद रखना है मैंने तो बहुत सारी बाते बता दी यहां पर मैंने बहुत सारी बाते बता दी पर आपको सिर्फ यह याद रखना है अगर परीच्छा में आए पढ़ें तब भी क्लास 12 में बहुत दिक्कत नहीं आगा बेटा बस आप हर दिन क्लास अटेंड कीजिए जब जब क्लास होता है आगे बढ़ते हैं तो बेटा अभी मैंने प्रात्मिक सेल के अंदर पहला उदारन बताया है किसका उदारन था लेकलेंसी सेल बहुते हैं इसको लेकलेंसी सेल कहा जाता चलिए अब प्रात्मिक सेल के अंदर ही अब दूसरा एकजामपंगां देखते हैं है पर flash yang mercury battery अब 구lis alsowodha esto button cell people button button देख्यों कभी वह आप देखने बहुत आसानी से हां गड़ी में उपियोक होता है यह दिखनी में आता है हुआ है क्याश ह den 믿ám पतला सकाहरा में एक हां सीन prophecy में हाघ गड़ी में को जो बैटरी प्रयोग में आता है वैटा उसी बहुत है बटन सेल वह ऐसा कुछ धिंतर दहुंद यह ऐसा पतला सेरता है इसको बटन सेल कहा जाता है तो यह जो प्रात्स् violation में मर्क्यूरी सेल है a वो जो बटन सेल होता है वो मर्क्यूरी सेल होता है तो चलो अब मैं आपको बताता हूं बैटा कि इस तरह के सेल में कौन-कौन से कैमिकल होते हैं और और वो कैमिकल कैसे काम करते हैं वो जो कैमिकल है वो कैसे काम करते हैं उसके बारे में बात करते हैं ठीक है तो चलो अब इत को रियक्षन समझा सकूं तो मैंने इस बैटरी को थोड़ा बड़ा बना दिया पर ध्यान दीजेगा यह बैटरी मैं सिर्फ इसले बड़ा बना रहा हूं ताकि मैं इसके अंदर होने वाले अभिक्रियाओं को समझा सकूं अंदर होने वाले अभिक्रियाओं को समझा सकूं ब बाए में बात करते हैं असल में उसमें होता क्या है यह जो बाहरी और आप देख पा रहे हैं उस बार फिर आई से पिन लेकिन यह सुद्ध जिंक का नहीं बना होता है बलकि जिंक के साथ मर्क Crown को मिला करते हैं इसके पहले वाले उधारण में सिर्फ जिंक था इसके पहले वाले उधेराण में बाहर का जो आवरान था हो जिंक बना हुआ था पर इस बैटरी में जिम के साथ मर्कूरी को मिला करा है मर्कूरी मेन डगते हैं याने工作 जिंकॉरी का लाय responds कि इलाय क्या होता है यह बताएं यह मेरे को एलाई क्या होता है सब्सक्राइब प्लीस कि यह यह अधा आप लाए धातु मिस्ट्र द्हातु कहते हैं यह द्हातु मिस्ट्र धातू एलाई कि और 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 हो है मर्क्यूरी का बना हुआ कि अमल्गम का लाता है इसको हम लों जिन्क अमल्गम कहते हैं तो ये एक यलाय है पहला प्रस्पन यह यानी कि मिश्या थातु क्यों बनाया जाता है बिटा एलोय बनाने के पीछे उद्देश होता है ज्यादा इस्थाई ठोस बनाना ज्यादा इस्टेबल मजबूत ज्यादा मजबूत ठोस बनाना ये बताओ जो रेल की पट्री होती है जो रेल की पट्री होती है वो लोहे की बनी होती है पर वो कई साल से वो ऐसी पड़ाई खराब नहीं वो मिस्र धउर्डातु बनाने के पिछ ए चीजों को ज्यादा मझबूती दीघा सके तो यहाँ पर भी गहानी हुए։ कि यहाँ पर यह पर जिंक और मर्क्यूरी को मिला करके एक रआ बनाया गया और उस एल आयर का बाहरी आवरं लीआ जाता है ताकि जाता मजबूत रहे और और जल्दी किसे क्रिया न करे आपको पता होगा कि यह जो बैटरी होता है यह छटा वाला बैटरी जो भार मिलता चलिए iennentड़ नंडर जाता है अकिसी क्रियाशील होता है और उतना इस्थाई नहीं होता उतना इस्थाई नहीं होता लेकिन लेकिन जो जिंक और अमलगम का जो एलोई है आप देखना आपके हाथ घड़ी में जो बटन सेल लगा होता है उसमें जंक नहीं लगता वो बहुत इस्थाई होता है आसानी से वो खराब होता है जिंक और मर्क्यूरी से अब इसके अंदर इसके अंदर कौन सा इलेक्ट्रोड रहता है तो फिर से इसके अंदर यह जो इलेक्ट्रोड लिया गया है यह ग्रेफाइड का ही रहता है बेटा इसके अंदर भी ग्रेफाइड का ही इलेक्ट्रोड होता है और इसके अंदर कौन कौन सा कैमिकल होता है तो इनके अंदर कैमिकल होता है हजी ओ इसके अंदर HG होता है, एक मिनट इसको यहालिक लेते हैं, इसके अंदर HGO होता है, इसके अंदर KOH, छार, छार की उपस्थिती होती है, इसमें इसमें छार रहता है, और साथी साथ ZNO रहता है, तो इसके अंदर कौन कौन सा केमिकल यह मैंने बता दिया, तो सबसे पहले आप बैटरी में फिर से ये जो बाहरी आवरण है ये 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 एनोड है और ये जो आप देख पार है ये कैथोड है ये जो आप देख पार है ये कैथोड है अब सुनो ये तो आपको पता है ना कि एनोड में हमेशा इलेक्ट्रॉन दान किया जाता है और कैथोड की आसपास कुर्म करेगा और गरहन को यहाँ पर सिर्फ यह याद करना है कि लेक्ट्रोन दान कुरी गरहन कुरेगा चेक करते हैं बेटा कुछ हद तक आप समझ गया होंगे कि यहाँ पर बाहरी आवरण में है तो जिंक ना बाहरी आवरण में हैं तो जिंक तो असल में वही जिंक वही जिंक इलेक्ट्रॉन को दान करता है बेटा यह देखो जिंक ने इलेक्ट्रॉन दान किया जिंक ने जिंक है उसने इलेक्ट्रॉन दान किया और उसी इलेक्ट्रॉन को हम एक बाहर सरकीट से एकटो यहाँ पर और यहाँ पर मैंने इक बल्ग भी लगा दिया तो अब आप देख सकते हो कि जींक ने इलेक्ट्रॉन निकाला है और वही यह वही इलेक्ट्रॉन यहां से इस तरफ जा रहा है और आपको और आपको यह बल्व भी जलता हुआ दिक रहा है ओके तो इलेक्ट्रॉन करने वाला कौन था और उसने कैसे दान किया यह समझना कठिन नहीं था इलेक्ट्रॉन ग्रहन कौन करेगा यह इंपॉर्टेंट है तो अब सुना बटा इलेक्ट्रॉन यहां पर ग्रहन कौन करता है यहां पर इलेक्ट्रॉन ग्रहन कौन करेगा तो इस उदारन में असल में होता क्या है कि यह जो इलेक्ट्रॉन इस तरफ से आ रहा है यह जो इलेक्ट्रॉन इस तरफ से आ सब्सक्राइब करें यह से जाने वाले को एयसे जी ओ ग्रहन करने वाला है पर जाब करता जब वो इलेक्ट्रोन अच्छा एक शी बताना भूल गया बेटा असल में एक मिनट ना एक मिनट यहां जो अभी क्रिया होता है वो थोड़ा इस प्रकार का होता है मैं एक पर दुबारा इसको बना देता हूं आप लोग के लिए एक मिनट थोड़ा सा शायोग करेंगे थोड मिनट हाजी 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 असल में होता क्या है यह जो जिएक है यह जिनक रबेटा वो इलेक्ट्रॉन डान तो करेगा लेकिन इस बार यह जो क्यूंक पास घो लिए वह जो उफश्थीति में Ö यह smiling मैंnे बडियर तो कि जब् करता हैना इसके आज-पास जो ऑर इस तो जो ङड़ान करता है तो दान करते ही वो बन जाता है बेटा H2O और ZNO वो बन जाता है H2O और ZNO तो गौर सुनना इस बार इस बार जिंक ने ऐसे ही इले टॉन दान नहीं किया बलकि जिंक ने अंदर लिये गए छार के उपस्थिती में छार के उपस्थिती में इले टॉन दान किया और जब इले टॉन दान यह जो HGO है अंदर में बने हुए H2O के उपस्थिती में अंदर में H2O बना है तो यह जो HGO है वो अंदर में बने हुए H2O के उपस्थिती में इलेक्ट्रॉन को ग्रहन करता है यह जो electron यहाँ से आ रहा है यह electron कौन लेने वाला है HGO पर वो HGO अंदर में बने हुए H2O के मदद से electron को लेता है और जब वो electron को लेता है और जब वो electron को लेता है तो कुछ इस तरह का अभिक्रिया वहाँ पर होता है यहाँ बनेगा बेटा HG और साथ में बनता है OH- तो आपको यहाँ पर सिर्फ अभिक्रियाओं को याद करना है अंदर में यह जो पेचिदा पन है इसको लेकि जादा परशान नहीं होंगे बस आपको यह याद रखना है कि इस बैटरी में किसने दान किया किसने ग्रहण किया तो बस आपको यह लिखना है कि एनोड में एनोड में जिंक ने OH के माध्यम से इलेक्ट्रॉन दान किया और अंदर में H2O बनाया और इलेक्ट्रॉन जब इस तरफ जाता है तो इलेक्ट्रॉन सीधे पहुंशता है HGO के पास या सारा का सारा HGO अंदर में खतम हो जाएगा और जब HGO अंदर में खतम हो जाएगा तो बैटरी काम करना बंद कर देगा यह बेटा प्रामरी सेल के अंदर दूसरा मर्क्यूरी बैटरी प्लिस इसका स्क्रीन शॉट लेंगे आप लोग अगर बारवी बोड में आया तो बारवी बोड में यह तीन नंबर का आता है बारवी बोड में यह तीन नंबर का आता है प्राथमिक सेल से अगर प्रशन आया अगर प्राथमिक सेल से प्रशन आया तो आम तोर पर यह बोड एक्जाम में तीन नमबर में आता है लेकिन अगर सकेंडरी से राया इसमें थेवरी क्या लिखे बस बेटा नोट्स बनके रेडी हो गया अगले क्लास में आपको नोट्स दिया जाएगा तो लिखना कैसे आपको पता चल जाएगा या पूस्ता खोल पहले आपको क्या करना है सबसे पहले बैटरी क्या होता है यह परिभाशा आपको लिखना रहेगा पहले मैं आपको लिखने का तरीका या नोट्स बनाने का तरीका सीखा रहा हूं पहले बैटरी क्या है आप वो लिखेंगे फिर लिखेंगे कि बैटरी कितने प्रकार के हो दाना mercury battery को बनाने की विधी या mercury battery के अंदर क्या-क्या होता है तो पहले explain करना लिखना point wise कि भी mercury battery जो होता है उसका बाहरी आवरण जिंक और mercury के लाइस से बना होता है अलाय के रूप में इसले लेते हैं ताकि इसके क्रिया शिल्टा बाहरी शिल्टा कम हो जाए वह इस्थाई हो जाए और खराब ना हो अंदर में ऐसा ऐसा chemical लिया जाता है यह सब explain करके एक सुंदर सा डागराम बना देंगे उसके बाद उसके बाद लिखेंगे इस battery में होने वाली अभिक्रिया ऐसा लिखके लिखना पहला पॉइंट में होने वाली अभिक्रिया बस उसके बाद यह लिख देना फिलिकना कैथोड में होने वाली अभिक्रिया ऐसा लिखके इसको लिख देना बस यह अंदर में जो क्या होचपोच चल रहा है यह सब आपको नहीं लि पर तीन नंबर में यह आता है आरिया बेटा इसलिए चैट नहीं देख पाता है अगर मैं आप सब के चैट अकर देखूंगा तो थोड़ा क्लास डीले हो जाता है बहुत सारा मुझे एक्स्प्लेइन करना और मुझे दो मुझे आम तो पर पता है कि एक बच्चा क्या जनरल क क्या क्या में पूछ सकता है क्या डौड पूछ सकता पढ़ाते पढ़ाते ही में उपकी घ plastic में देखने तो फिरց 할म आकि APP कि में सभी बच्चों कहरै करता हम करता ही हूं टीन दो दिन गदर अदर लग भक सभी बच्चे को कमेंट कर रप्लाइह मैं और ने करता है। नहीं क्या डाउट है आपको आप पूछनी रहें कि क्या डाउट है ठीक है अब कहानी को चलो आगे बढ़ाते हैं प्रदूम एक बच्चा है वो प्रश्ण पूछ रहा कि पूछतक में जो चीज बाद में दिया रहता है उसको पहले क्यूं पढ़ाते हो एशा कुछ नहीं है जर्म मैं समझाता हूं कहानी क्या है कि जब भी हम किसी चैप्टर को पढ़ते हैं मुझे पता है कि कई राजियों में फूस्तकों में शैद ये टौपिक पहले दिया है किसी-किसी राजियों में यह topic पहले दिया है तो पेटा अगर एक topic को पढ़े बिना दूसरा topic नहीं पढ़ सकते अगर ऐसा कोई condition होता तो सभाविक सी बात है कि पहला topic ही में पहले पढ़ाता फिर उसको पढ़ाता लेकिन सारे topic independent हैं किसी को किसी से मतलब नहीं है अगर मैं इसको पहले पढ़ा हूँ तब भी आप समझ जाएंगे इसको पहले पढ़ा हूँ तब भी आप समझ जाएंगे तो ऐसा कुछ भी नहीं कि पुष्टा के topic का sequence को मैं बिगाड रहा हूँ ऐसा कुछ भी नहीं है मैं बढ़ा आम तो पर 20 साल हो गया मुझे पढ़ाते हुए sequence इस तरह से disturb हुआ कि मुझे लगता था कि इस topic को अगर बच्चा पहले समझ जाएगा तो अगला topic उसको जादा अच्छे से समझ में आएगा सोचिए अगर मैं battery पहले पढ़ा देता हूँ तो battery में kई Redox अभिक्रिया आये हो रही है और आप Redox अभिक्रिया पढ़ह रही हो तो इसलिए यह वै SMS के अंदर भी बहुत सारे Redox अभिक्रिया बर सबसे जादा भिक्रिया इस topic में था अब ओप के पुस्तक में हो सकता है ये topic पहले दिया हो ये topic पहले दिया हो पर मैं ये क्यों पढ़ाया क्योंकि मुझे पता है इस chapter में रिडॉक्स अभिक्रिया का उप्योग सबसे ज्यादा होने वारा तो क्यों न हम पहले रिडॉक्स अभिक्रिया कोई अच्छे समझ ले तब चिंता ना करें उसके लिए topic कुछ छूट नी रहे सब चीज हो रहा है हाँ topic उपर नीचे है उसे कोई फरग नहीं पढ़ता बेटा अगर मैं एक topic का sequence बना के आपके सामने लाता हूँ तो मुझे लगता है कि ये topic पहले मैंने इसलिए पढ़ाया ताकि ये topic आप अच्छे समझ सकें तो उसके आप चिंता बिल्कुल ना करें सारे topic हो रहे है और आपको समझ में भी आ रहा है मुझे मालूम है अगर आपको समझ में नहीं आता कि सर पता नहीं क्या पढ़ा रहे तो फिर समस्या हो जाती पर क्योंकि मैं रोज आप comment पढ़ता हूं आपको समझ में आ रहा है कोई फरग नहीं पढ़ता क्योंकि कई बुक में यह topic पहले आप देखना और कई राज्यों के बुक में यह topic पहले है इंग्लिस मीडियम में किसी पुस्ता में मैं देखा था यह topic पहले है तो आप कैसे करोगे तू आप बस यह देखो कि अंत में अंत में सारा topic cover हो रहा है क यह ज्यादा इंपॉर्टेंट रहे हैं हमारे लिए तो मैं आल्रेडी आपको यह बता चुका है बैटरी क्या होता है बैटरी एक ऐसा एक क्यूप मेंट होता है जो अपने अंदर रखे हुए रसायनों के मदद से केमिकल्स के मदद से विदूत उत्पन करता है यानिकि इल जो बैटरी होते हैं बैसिकली वो तीन तरह के होते हैं इसके बारे में हम लोगों ने पिछले क्लास में थोड़ा बहुत डिसकस किया भी था बैटरी जो है जो मार्केट में बिखते हैं या कॉमर्शल लेवल पे बिखते हैं वो बैसिकली तीन तरह के होते हैं क्या-क्या प पिछले क्लास आपने अटेंड किया होगा तो आपको याद है आपको याद है पिछले क्लास में हम लोगों ने प्राथमिक सेल याने कि लेकलेंसी सेल कैसे काम करता है वो पढ़ लिया है इसके अंदर हम लोगों ने इसके अंदर हम लोगों ने मर्क्यूरी बैटरी देखा थ था दो यह दो दो चीजे हो चुकी है एक बर बस में आपको याद दिला दू कि यह जो प्राथमिक सेल होता है और जो माधमिक सेल होता है इसमें फरक क्या है बेटा याद आप लोगों क्या आपको याद है कि यह जो प्राथमिक सेल होता है यह नौन रिचार्जेबल होता है नौन चार्जेबल होता है और जो आज आज के क्लास में हम जिस बैटरी की बारें पढ़ेंगे बेटा वो चार्जेबल बैटरी होगा चार्जेबल बैटरी होगा तो पिछले क्लास में हम लोगों ने ये देखा था कि जो बैटरी एक बार उपयोग में आ जाते हैं फिर उप जो एक बार काम में आए फिर उसके बाद वो काम करना बंद कर देता है उसको बोलते हैं प्रैमरी सेल लेकिन आज के क्लास में हम सेकेंडरी सेल पढ़ने वाले हैं और सेकेंडरी सेल उस सेल को बोलते हैं जो यूज होने के बाद दोबारा चार्जिंग में चड़ाओगे तो वो यूज होने लायक बन जाता है, डिस्चार्ज होने के बाद दोबारा चार्जिंग में चड़ाया जाए, तो वो काम करने लायक बन जाता है, और थोड़ा पहुत आइडिया तो मैंने आपको देही दिया है, क्या बेटा, चार्जेबल बैटरी और नौन रिचार्जेबल होता है उसमें जो reaction होता है जो चार्जेबल बैटरी होता है जैसे मालो A और B की बीज में क्रिया हुआ C और D बना तो बेटा जो चार्जेबल बैटरी होता है एम आफ कीजे नॉन चार्जेबल बैटरी होता है उसी कहानी ये थी कि जो non chargeable battery होते हैं उसमें जो अभिक्रिया होता है जो reaction होता है वो एक ही दिशा में चलता है वो चलता जाएगा चलता जाएगा चलता जाएगा और battery खतम उसके बाद कोई दूसरा उपाय नहीं है लेकिन जो chargeable battery होते हैं इनमें क्या खास बात है कि अगर कोई battery काम कर रहा है वो चल रहा है वो चल रहा है वो चल रहा है और battery अगर down हो गया तो दोबारा charging में चढ़हाने से हम reaction को विप्र favor दिशा मिला सकते हैं याने दोबारा उसको charging में चढ़हाने के बाद उपयोग लाइक बना सकते हैं तो non-chargeable battery और चार्जबल बैटरी में इसी बात का फरक होता है कि जो नॉन चार्जबल बैटरी होता है उसकी अभिक्रिया बस एक ही दिशा में चलती है और एक बार खतम तो खतम पर जो चार्जबल बैटरी होता है उसकी अभिक्रिया दोनों दिशा में चलती है याने की याने की एक ब क्लास में जो मैंने बैटरी आपको पढ़ाया था उसमें आपने ऐसी अभिक्रियाएं देखी थी जो एक ही दिशा में चल रहा था जिसको रिवर्स हम नहीं कर पा रहे थे नहीं कर पा रहते हैं अज क्लास में आपको एक ऐसे बैटरी के बारे बताऊंगा जिसके रियेक्षन को आप reverse ला सकते हैं चले बिटा चुनाश शुरू करते हैं और चुरू करेंगे आज हम देखने वाले हैं माधमिक cell यानकी secondary cell और मैं बता चुका है secondary cell कally secondary cell जो होता है ये वो cell है जिसको charging किया जा सकता है अब बैठा charging वाले cell है हैं जहोंति सारे होते चोटे वाले cellший भी होते हैं बड़े वारसनी होते है रिकिन इसका चलान है वह बड़े batteries में होते हैं जैसे आप आपने वह ध्यान दिया होगा वह इस तरह से 2 इलेक्ट्रोड होते हैं उसके अंदर इस तरह से इलेक्ट्रोड बाहर के तरफ निकले होते हैं इस में एक यहाँ पर iOS teаг 7 यह यह जाना इंवर्टर में लगता है यह वो बैटरी यह यह बैटरी काम कैसे करता है यह बैटरी काम करते हैं अपसको पता है इन्वर्टर में जो बैटरी लगता है या गाड़ियों में जो बैटरी लगता है बेटा वो यूज होने के बाद दुबारा चार्जिंग करने पर चार्ज हो जाते हैं तो आखिर बैटरी कैसे काम करते हैं यह चार्जेबल बैटरी से ध्यान देंगे यह चार्जेबल बैटर उसके बारे बात करेंगे सबसे पहले में आपको बता दूँ यह बैटरी अंदर से कैसा दिखता है अगर आप इस बैटरी को खोलेंगे तो आपको यह अंदर से कुछ इस परकार का दिखाई देगा यह देखो मैं आपको बताने जा रहा हूं कि यह बैटरी जो है वह अब घो होता है एक मिनट पर होता है इसके अंदर से ऐसा है इसमें आपको ना ऐसे प्लेट लगे हुए मिलेंगे इन विट आपको इसमें ऐसे अंदर में प्लेट लगे हुए मिलेंगे अब प्लेट क्या चीज़ को बना भी आगे बताऊंगा आपको अंदर में ऐसे प्लेट लगे हुए मिलेंगे यह अगलग अलेक्ट्रोड के होते हैं इसको हमने नेगेटिव छे मा लिया और माली जी इसको पॉजिटिव एलेक्टोड और इसके अंदर इसरा रहता है इसके अंदर डूलियर में डूबा रहता है यह acid के solution में डूबा रहता है तो यह देखिए बैटरी अंदर से इस प्लेट दिखाई देंगेगे अगर्डर एस बैटरी कूल के देखिए न जो घर में रहता है वो अंदर से आपको इस प्रकार होते वक्त कैसे काम करता है उसी इक बारे में बात करें देख काम करें बेटा पहले न इसका एक screenshot ले लो फिर में इसको explain करता हूं इसका फिर explain करता हूं तो चलिए अब मैं आपको इस बैटरी को explain करके बताने वाला हूं बेटा तो चीजों को आसान करने के लिए देखो यहाँ पर तो बहुत सारे आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे इलेक्ट्रोड हैं यहाँ पर बहुत सारे इलेक्ट्रोड हैं पर मैं इसके अंदर के दो इलेक्ट्रोड को एक्स्प्लेंड करूंगा ठीक है मैं इसके अंदर के किसी दो इलेक्ट्रोड को explain करूंगा मेरे कहने के मतला भी बेटा मान लेते हैं कि इसके अंदर का इसके अंदर का मैं एक blue color वाले इलेक्ट्रोड को और एक green color वाले इलेक्ट्रोड को explain करने जा रहा हूँ तो कैसे होगा चलो समस्ते हैं तो अब ये कैसे होगा एकदम ध्यां से देखिएगा मैं आपको ये सिखाने जा रहा हूँ बैटरी काम कैसे करता है तो लीजिए अब मैं आपके सामने इस बैटरी को दोबारा बनाने जा रहा हूँ इस बैटरी को मैं आपके सामने दोबारा बनाने जा रहा हूँ गौर से देखेगा तो लीजिए इस बैटरी को कुछ इस प्रकार से मैं बना लेता हूँ, simple तरीके से, हाँ यही कर लेते हैं, चलेगा, यह लीजिए, यह मैंने बैटरी को बना लिया, ऐसा, ठीक है, इसके अंदर यह दो इलेक्ट्रोड लगे होंगे, और सपोज कि मैं इसके अंदर के एक बैट देखो, यह जो इलेक्ट्रोड है, यह मैंने बना लिया, और यहाँ पर, यहाँ पर एक इस इलेक्ट्रोड को मैंने बना लिया, ऐसा, और यह बैटरी काम कर रहा है कि नहीं, यह बैटरी काम कर रहा है कि नहीं, वो चेक करने के लिए, आप इसको बाहर एक बल्ब से देखना क्या होगा जैसे मिस बल्ब को जैसी इस बल्ब को मैंने इस बैटरी में जोड़ा तो मैं क्या देखता हूं यह बल्ब गलो कर रहा है यह बल्ब गलो कर रहा है मतलब यह बैटरी काम तो कर रहा है यह बैटरी काम कर रहा है याने की याने की इस वक्त यह जो बैटरी ह वो धिरे धिरे डिस्चार्ज होगा बेटा यह जो बैटरी है वो धिरे धिरे डिस्चार्ज होगा क्योंकि एक मिनट इसको मैं हाँ मैंने कहा अब यह जो बैटरी है वो धिरे धिरे डिस्चार्ज होगा क्योंकि बल्ब जल रहा है तो पहले मैं आपको यह सिखा दू कि जब बैटरी डिस्चार्ज हो रहा होता है यानि कि डाउन हो रहा होता है उस समय किस परकार की अभिक्रिया इसके अंदर पाई जाती है सबसे पहली बात सब सबसे पहली बात तो बहुत छोटे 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 चेद और जानते इस ये एक थैले की तरह एक बैग की तरह होता है ये एक थैले की तरह या एक बैक की तरह होता है पर याद रखना इसमें जो छोड़ी छोड़ी गैप बने हैं भली मैंने थोड़ा बड़ा गैप बना दिया पर इतना बड़ा गैप इसमें नहीं रहता अब सुनना इनके अंदर क्या रखा जाता है जरत गौर सुनना बेटा ये जो जाल है, इसके अंदर रहता है बेटा लेड, और ये जो जाल है, इस जाल के अंदर रहता है बेटा लेड औकसाइड, इसके अंदर रहता है लेड औकसाइड, यानने कि पीबी ओटू, जरत गौर सुनना, इस जाली के अंदर, इस जाली के अंदर पीबी ओटू रहता ह और इस जाली के अंदर PB होता है पर ध्यान देना ध्यान देना यह जाली इतना बारीक होता है कि PB O2 बाहर नहीं निकलेगा यह जाल इतना बारीक होता है कि PB यानिकि लेड बाहर नहीं निकलेगा इस बात को ध्यान रखना याद रखना इसके अंदर से PB O2 बाहर नहीं हुँ यह यह जो लिया है कौन से congratular 지금 अगर यह भैटरी काम कर रहा है मतलब इस सर्किट में कर रहा है अगर ये battery काम कर रहा है मतलब इस circuit में electron flow कर रहा है एकदम ध्यान समझना इसको ये अगर परिच्छा में आएगा तो बेटा ये सीधा 3 number का आता है और कभी-कभी ये 5 number का भी आता है इसलिए इस topic को थोड़ा ध्यान से समझेगा इस topic को थोड़ा सा ध्यान समझेगे अब इतना तो आपने पिछले class से समझ लिया है कि एक battery तभी काम करता है जब कोई एक electron निकालता है और जब कोई एक electron गरहन करता है तो किसी भी battery में बस एक ही चीज तो आपको याद रखना होता है कि कौन electron दान करेगा कौन electron गरहन करेगा बस इतनी सी बात आपको याद रखनी है चलिए दिखाता हूँ मैं आपको कि इस battery में कौन electron दान करेगा और कौन electron गरहन करेगा शुरुआत करते हैं इस वक्त battery discharge हो रहा है ये battery discharge हो रहा है मतलब बैटरी काम कर रहा है बैटरी काम कर रहा है अब बल्ब जलेगा तो battery down हो रहा है मतलब कि battery जो हो डिस्चार्ज हो रहा है हम बात करेंगे बैटा during discharging यानि कि battery जब discharge हो रहा होता है बैटरी जब discharge हो रहा है यानि खतम हो रहा है उस समय क्या reaction होगा तो बैटा मैं आपको बता दू ये जो है न ये वाला ये एनोड है ये जो आप देख पा रहे है ये एनोड है और ये इस तरफ का जो हिस्सा है वो cathode और मैं तो इस chapter में शुरू से यही पढ़ा रहा हूँ कि एनोड में हमेशा कोई तो है जो electron loose करेगा की दिवा में छप गया हो ना जाने कितने बार हम लोगों ने इस बात को आपके सामने रखा है चलिए तो अब देखते हैं बेटा कि एनोड में सब कि क्या हो रहा है तो यहाँ देखते हैं ए-ई-णोड में और के दोल मैं क्या होगा एनोड में और cathode में क्या होगा? सूना ध्यां से एनोड में ये जो तुमने LED लिया है न अंदर में दर असल वही इलेक्ट्रौन को दान करता है LED जो है वह इलेक्ट्रौन को दान करता और क्या बन जाएगा? PB2+. तो इस जाल के अंदर इस जाल के अंदर जो PB है बेटा वही इलेक्ट्रोन निकाल रहा है यह दो को PB जो है वह इलेक्ट्रोन निकाल रहा है और उसने जो इलेक्ट्रोन निकाला वह आप देख सकते हैं बेटा यहां से आगे भाग रहा है इलेक्ट्रोन आगे भाग रहा है तो बेटा इलेक्ट्रोन इस दिशा से इस और में जा रहा है और आपको तो पता है कि जहां जहां इलегда प्ट्रोण कि вдacz किया तो फिर वहां विद्धुत्पन हो और आप उसी वज़ा से इस बल जलते में देख पाए तो तो चलिए हम ये तो समझ गए कि इलेक्ट्रॉन किस ने निकाला और इलेक्ट्रॉन कहां जा रहा है अब देखते हैं कि ये जो इलेक्ट्रॉन है जो निकला गौर सुनेंगे बेटा ये जो इलेक्ट्रॉन निकला अब वो जाएगा कहां जो इलेक्ट्रॉन निकला वो क्या होता है इधर से आने वाला इलेक्ट्रॉन को पीबी ओटू ग्रहन करने वाला है मैंने कहा इधर से आने वाले इलेक्ट्रॉन को पीबी ओटू ग्रहन करेगा अमले के माध्यम से सुनना क्या होगा उधर से जो इलेक्ट्रॉन आया उसको पीबी ओटू ग्रहन करने वाला है है एज़ाइट पलस और एसोफोर के मदद से यहां पर बैटा जो है और जो इसमग प्लस एंद है उसके मदद से कुछ इस तरह की अभिकरिया होगी यहले सल्थ बिचें यहां पर बनेगा पीबी में अ the super और साथ में बनता बेटा ट्टो डिजीया मैंने आपको बता दिया मैंने आपको बता दिया कि किसने इलेक्ट्रॉन दान किया किसने इलेक्ट्रॉन ग्रहन किया तो आपने क्या देखा यहां से लेड ने इलेक्ट्रॉन निकाला और यहां पर PbO2 ने H प्लस और S4 के माध्यम से आट इसे ग्जाली के अंदर सारा led खतम हो जाएगा तो बैटरी डाउन हो गया, हम कहेंगे बैटरी डाउन हो गया, गोर से सुनना जब, अच्छा एक प्रस्ण ये उठता है कि ये जो PB है PB है, PB है, PB ने जब इलेक्ट्रोन दान किया, गोर सुनने बहुत important बात है, रहे भई, यहाँ से PB ने इलेक्ट्रोन दान किया तो PB क्या बन चुका है यहाँ पर जो PB था वो क्या बन चुका है बैटा PB 2 प्लस PB 2 प्लस अब प्रस्ण है इस PB 2 प्लस का क्या हुआ यहाँ पर जो PB 2 प्लस आप देख पा रहे हैं इस PB 2 प्लस का क्या हुआ तो असल में होता क्या है कि यह जो PB2 प्लस है यह भी SO4 के साथ जुड़ जाता है तो बेटा PB2 प्लस SO4 के साथ जुड़ के PBSO4 बना लेता है तो आपको याद रखना है न कि यहाँ पर यह जो PB था इसने जब इलेट्रॉन निकाला तो वो PB2 प्लस बन गया पर वो PB2 प्लस गया कहा तो PB2 प्लस SO4 के साथ कंबाइन करके PB2 प्लस SO4 के साथ कंबाइन करके PBSO4 बना लेता है तो कुल मिला के कहानी यह है कि यहाँ पर जितना PB था जितना PB था सारा का सारा PB क्या बन चुका है बेटा पीबी एस फोर यहाँ पर जितना पीबी था सारा का सारा पीबी क्या बन गया है पीबी एस फोर और जब और जब यहाँ पर पीबी नहीं बचेगा तो इलेक्ट्रॉन फ्लो नहीं होगा तो बल्ब जलना बंद कर देगा लीजिए बैटरी डाउन हो गया लीजिए बैटरी ड अब चार्जिंग के दावरान क्या होता उसको देखना अब चार्जिंग के दावरान क्या होता उसको देखेंगे लिजिए मैं फिर से इस बैटरी को मना रहा हूं अब चार्जिंग करने वाले हैं अब इस बैटरी को हम लोग चार्जिंग करने वाले हैं और देखते हैं जब चार्जिंग करेंगे उस समय क्या होता है कहानी अब यह बताओं इस बैटरी में जहां सुनोंगे बटा इस बैटरी में यह जो जाल था इस जाल के अंदर सारा का सारा पीबी क्या बन चुका है अब यह बन चुका है बैटा पीबी एसो फोर मैंने क्या बताया सारा का सारा पीबी क्या बन गया पीबी एसो फोर आप देख सकते हैं इसके अंदर जितना पीबी था अब पीबी एसो फोर बन गया है और यहां पर यहां पर जो पीब बैटरी को चार्जिंग में चढ़ाओंगा याने कि मैं यहां से इलेक्ट्रिकित दूँगा यहां से electricity दूँगा और आप देखते हैं कि अब यहां पर जैसे आप electricity दोगे तो क्या होगा अब बेटा इतना तो आपको पता है न कि बैटरी में बैटरी में cathode anode उल्टा होता है याने कि यहां पर अगर यह anode था तो बेटा अब यह anode बन जाएगा और अब यह क्या हो जाएगा cathode जब हम electricity देंगे तो यह वाला बनेगा anode और यह वाला बनेगा cathode और जब बैटरी काम करेगा तो यह हो जाएगा anode और यह हो जाएगा cathode आपको तो पता न बैटरी मुल्टा रहता है अच्छाई चलिए अब मैंने बैटरी को चड़ा दिया चार्जिंग में लीजिए बैटरी चार्जिंग में चड़ गया अब धिरे धिरे बैटरी चार्ज होगा charging का मतलब समझ लो battery को charge करने का मतलब समझ लो बेटा यहाँ PB था न? PB वो electron निकाल रहा था जब तक PB electron निकालेगा battery काम करेगा और जहाँ PB खतम हो जाएगा electron निकलना बंद कर देगा और battery down और वैसे भी battery खतम हो गया कहां गया PB? PB सारा का सारा PB क्या बन गया PB SO4 तो अब सोचो अगर किसी तरीके से मैं दोबारा PB SO4 को PB बना दिया दिमाग लगाओ अगर मैंने फिर दोबारा PB SO4 को PB बना दिया तो फिर से electron निकालना चालू हो जाएगा और battery काम करना चालू कर देगा तो अब दूसरे फेस में पहले चरण में क्या हुआ? PB electron निकाला जितना निकाल सकता था अब सारा का सारा PB PB SO4 बन गया है अब battery को charging में चढ़ाएगे देखते हैं क्या होने वाला है बेटा तो अब battery को charging में चढ़ाएगे तो अब देखते हैं during यह discharging था अब रिखेंगे पटा charging during charging तो पहले हमने यह देखा था कि battery अब discharge हो रहा था तब कैसा अभिक्रिया हुआ और जब battery charging में चढ़ेगा तब क्या अभिक्रिया होगा तो एकदम simple सा logic है सब कुछ उल्टा हो जाएगा अब देखना क्या होगा बेटा अब यहाँ सब कुछ उल्टा होने वाला है देखते क्या होगा अब anode में और cathode में किस तरह की अभिक्रिया होने वाली है अब मैं आपको यह पूरा का पूरा reaction अब मैं यहाँ पर पूरा का पूरा reaction चोरी जए वह उल्टा करें दिखाता हूं सुना बेटा अब गया epti है जो अभिक्रिया अं lingu आप अ आब कैर नुए यहाँछा अब आण कम में होगा क्यूं क्यूंकि अत श्रिस्टम बदल गया है जो ita cu Maßolow सर गया है सुने में इस यह देखो एक मिनट इसी को उल्टा लिग रहा हूँ न तो पीबी-स-O4 है आइज्टो एसाथ कमबाइन करके क्या बनाएंगा बैटा ॥ीपी ऐँ टू H plus iron और SO4 2 minus iron क्या समझे ये जो PBSO4 है अब वो दोबारा क्या बन गया PbO2 ये जो PBSO4 है दोबारा क्या बन गया PbO2 अब देखते कैफोड में क्या होगा तो कैफोड में इस reaction कुल्टा लिखो बिटा अब यहां भी तो PBSO4 है आपने क्या देखा ये वाला PBSO4 अब PbO2 बन चुका है अब हमारा अगला target क्या है इस PBSO4 को PB बनाना है अब इस PBSO4 को PB बनाना है ये सब कहाँ चल रहा कैफोड में है तो अब देखोड में क्या होगा तो बढ़ा कैफोड में और गेट डिसोसियेट इन्टू PB2 प्लस आयन एंड एस ओफोड टूबाइस आयन और उसके बाद यह जो PB2 प्लस आयन बना है वो इलेक्ट्रॉन ग्रहन करेगा उल्टा लिग रहा हो इरेक्शन को बैटा वो इलेक्ट्रॉन ग्रहन करेगा और क्या बंजा एका पीबी वो पीबी ओट बना यह जो पी बी ऐसो फोर था यह वाला पी बीऐसोफोर यह पीबी you to फोर को जब आप पीवी एसो फोर को दोबारा पीवी और पीवी ओटू बनाते हैं तो हम कहांगे बैटरी जो है वो चार्ज हो चुका है अब लीज यह फिर से रियेक्शन चालू होगा फिर से बल्ब जो हो गलो करेगा अब इतना लंबा चोड़ा कहानी मैंने सुनाया अब परिक्षा में आपको क्या लिखना है सिर्फ आपको माधमिक सेल की परिभाशा लिखनी है और उसके बाद सुन्दर सा डाइग्राम बनाएंगे और बस आपको यह रियेक्शन लिखना है प्लिस कोपी करेंगे इसको यह बहुत इंपोटेंट है क्लियर नहीं दिख रहा है टुकुडे में बढ़ा कर देता हूं टीक है पहले डिस्चार्जिंग वाले को स्क्रीन शॉट ले लिजिए पहले डिस्चार्जिंग वाले को स्क्रीन शॉट ले लो फिर चार्जिंग वाले को स्क्रीन शॉट लेंगे बस आपको यह reaction याद करना है बेटा खर फोड़ी राइटिंग भी मेरी खराब है यह भी एक मुद्दा है ठीक है ठीक है अब जो charging हो रहा था उसको लिख लो charging वाले अभी क्रिया का screenshot ले लो हाँ दीव्यांस जी जैसे मैंने समझाया वैसी आपको एक्जाम में लिखना है बस आपको यह बताना है कि बैटरी जब डाउन हो रहा था उस समय में reaction कैसे होगा और जब charging हो रहा है तब reaction कैसे होगा और उस समय यह दोनों डाइग्राम जो है वह आपको बनाना होगा तो बस आपको यह याद रखना है कि बैटरी बैटरी जब डिस्चार्ज हो रहा था तो यह डाइग्राम बनाएंगे और वाला reaction लिखेंगे और जब ब कि अगे बढ़ते हैं लीजे अब हम पहुँच चुके हैं तीसरे सेल की तरफ इंधन सेल में बताया था ने कि बैटरी जो है वह तीन प्रकार का होता है प्रात्मिक सेल जो ऐसा बैटरी था जो उप्योग में आने के बाद दुबारा चार्जिंग नहीं होता पिर आपने प कि reaction जब होता है तो charging करके दुबारा reaction को reverse ले आते हैं अब तीसरा है इन्धन सेल चले इसके बारे बात करते हैं अब इनधन सेल क्या होता है आप इनधन सेल सुन की आप समझ गये कि इसमें किसी प्रकार का इंधन यानि कि फ्यूल का प्रेयोख होगा यह फ्यूल सेल है फ्यूल सेल है यह बहुत इजी है बस आपको इसमें भी रियक्शन याद करना है बेटा सुनना चलो मैं आपको दिखाता हूं कि अब यह फ्यूल सेल कैसे काम करता है लीजिए तो अब आपके सामने मैं फ्यूल सेल जो ह है यह फ्योल सेल कि इसको इंधन सेल भी कहा जाता है यह जो इलेक्ट्रोड है यह भी जाली दार रहता है यह जो लेंगे लीजे अब यहां पर इसको ले दे से हाजी अब यहां पर में एक मिनुट को यह यह जो मैं डायराम बना रहे हुं पिटा यह करे डंग र autor आग पक्र बनाया है ये सिर्फ एक मतलब होता है र DefLE a כे a practical में दिंगता कैसा है आप Google में सब्सक्राइब मैं इसका आपको ये सिखा रहूं कि बैटरी काम कैसे करता है उसके अदर जो अभिक्रियान होती है जो येक्षन होता है वो कैसे काम करता है अब बार big एक ही बात मैं बोल रहा हूं, आपके दिमाग में भी ये बात बैट गया होगा, कि एक बैटरी को पढ़ने के लिए, एक बैटरी को पढ़ने के लिए हमें बस दो ही बाते समझनी होती हैं, इलेक्ट्रॉन दान कोन करेगा और इलेक्ट्रॉन गरहन करेगा, है ना, एक बैटर दान कोन करेगा चलिये अब मैं आपको दिखाता हूं कि यह बैटरी कैसे काम करता है यह बैटरी कैसे काम करता है जड़ा गौर से सुने का सबसे पहले आपको यह बता दू कि यह जो जालीदार structure देख रहे हैं बैटा completely carbon कप पोर्स इस च्छ चोटे चोटे च्छेड होते हैं अब सुनने क्या होता है एक एक मिनट न Su इसको थोड़ा सा, क्लियर बना दूँ और, हाँ, लीजिए, लीजिए, तो अब मैं कहानी शुरू करता हूँ बिटा, अब आपको ये बताने जा रहा हूँ, कि ये बैटरी कैसे काम करता है, अब मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ, कि ये जो बैटरी है, वो कैसे काम करता ह इसमें भी आपको बस एक ही बात समझना है कि इलेक्ट्रॉन दान कौन करेगा और इलेक्ट्रॉन ग्रहन कौन करेगा चलिए जड़ा गौर से सुनेगा बेटा सबसे पहले मैं आपके बता दूँ इस बैटरी के अंदर यहां पर यहां पर ना के ओट रखा जाता है और साथ मे वाटर आदस्थ सेंदर में के औप और लाइँ आप क्या होता है अब घंधन इसका नाम क्या है इंधन सेल और आप यहां देख सकते हैं इस सेल का नाम है एच त्टू ऑटू सेल पहले क्लियर कर दूँ यह एनोड यह चैन यह और यह कैठोरा जैसे ही आपने यह सुना अपने आप समझगे होंगे तो है झो इलेक्ट्रॉन करेगा और यहां पर यहां पर कोई तो है जो इलेक्ट्रॉन ग्रहन करेगा इतनी सी बात आपको समझ में आ चुकी है अज्छा जी और बाहर अगर में से जोड़ दूँ अदेखो यहां बीच में एक बल्ब लगा दिया है मैंने पीछ में बल्ब लगा दिया गो बॉल जहां ज़लेगा थौदा से इसको ना दूर में बनाइता हुआ उच यहां एक बल्ब लगा दिया और अब चेक करना है कि यह बल्ब काम कर रहा है कि जैसी मैंने बल्ब जोड़ा तो मैं क्या देखता हूं कि हाजी यह बल्ब जो है वो गलो कर रहा है यह बल्ब गलो कर रहा है अब बैटरी काम कर रहा है मतलब आप इतना समझ गया होंगे कि कोई और कोई तो है जो यहां से से में जा रहा है तो बस आपको यह समझना है कि यहां पर कौन करेगा कौन इलेक क्रहन करेंगा तो यहां से अंदर बेजा जाता है hydrogen सबसे पहले क्या होता है यहां से रा रहा है वह इस जालीदार कार्बन से अंदर जाएगा जालीदार कार्बन से अंदर जाए कौन हाइड्रोजन हाइड्रोजन अंदर आया और यहां से इस जालीदार कार्बन से अंदर घुसा और अंदर घुसते ही यह जो OH है यह जो OH है इस OH के माध्यम से इस OH के माध्यम से यह जो हाइड्रोजन है बेटा वो इलेक्ट्रॉन निका साल देगाँ अब यहां रियक्शन कैसे होगा यहां से ऑने वाला एच यहां से ओट गरेंगा और बेटा एच बनाएगा है और वो तो बनाएगा और साथ की साथ इलेक्टरों निकालेत और वह लोगह से आने वाला हैb OH-Ion से combine करके H2O बनाएगा और electron निकालेगा वही electron इस्तरब गया अब कैसे हुआ चलो मैं आपको reaction करके दिखाता हूँ पहले बात करते हैं बेटा एनोड में क्या हुआ तो एनोड में क्या हुआ उधर से आने वाला hydrogen उधर से आने वाला hydrogen हाइडरोजन उधर से आने वाला hydrogen ही बेटा electron निकाल रहा है और और माफ कीजे और वो क्या बन जाएगा 2H plus क्या बन जाएगा 2H plus इधर से आने वाला hydrogen ही electron निकालता है और क्या बन जाता है 2H plus अब जो 2H plus बना है ये 2H plus अंदर में रखे हुए OH माइनस के साथ कमबाइन करके क्या बना जाएगे बेटा 2H2O तो मैंने क्या बोला था यहाँ पर क्या बनता है बोला था H2O बनता है तो आपको पता होना चाहिए H2O कैसे बना फिर से रिपीट करता हूँ इधर से आने वाला hydrogen H plus बन गया और वो H plus OH के साथ कमबाइन करके H2O बना दिया और इन सब चक्करों में क्या निकला भाई इलेक्टरॉन निकला तो कुल मिला के एनोड में इस तरह से अभिक्रिया हुआ और बेटा यहाँ पर hydrogen ने जो इलेक्टरॉन निकाला वही इलेक्टरॉन यहाँ से होते हुए आगे जा रहा है अब आपको पता करना है कि इलेक्टरॉन जो इस तरफ जा रहा है वो गया कहा अब सुनना उधर से जो इलेक्टरॉन आ रहा है उधर से जो इलेक्टरॉन आ रहा है अब वो क्या होगा जैसे ही electron यह पहुंचता है यह देखिए electron पहुंच चुका है ठीक उसी समय हम यहां से oxygen अंदर भेज देंगे सुना बेटा अब यहां से मैं oxygen अंदर भेज रहा हूँ यहां से oxygen अंदर भेज रहा हूँ नाम क्या है cell का H202 cell तो यहां से आपने hydrogen भेजा, यहां से आप oxygen भेजेंगे, अब क्या होता सुनना, इधर से आने वाला oxygen इस जालीदार कार्बन से अंदर घुसेगा, और इस H2O के साथ combine करेगा, देखो कौन कौन combine कर रहे हैं, इधर से आने वाला electron, इधर से आने वाला oxygen, और इधर से H2O, यह त इनों आपस में combine करके, बना देंगे बेटा, OH-ion, फिर से repeat करता हूं, इधर से निकलने वाला electron अंदर आया, और वो electron किसके किसके साथ reaction किया, इधर से आने वाला O2, यहां से H2O के साथ combine करके OH बना, अब कैसे बना, मैं आपको दिखाता हूं, तो आप बात करते हैं बेटा, कि Cathode में क्या हुआ, अब आपको समझे रहा है, कि यहां पर Cathode में क्या हुआ, तो बेटा, आपने हापने लिया था? Oxygen, वो Oxygen किससे combine कर रहा है producto के साथ हूं, और किसके साथ combine कर रहा है इधर से आने वाले electron के साथ, तो बेटा, यह तीनों आपस में जैसे ही मिलेंगे, तो यह आपस में मिलते ही यहां बनाएगा बेटा ओएच मायनस आयन क्या बनेगा ओएच मायनस आयन का क्या होगा आपने कुछ देर पहले ओएच का प्रयोग किया था कुछ देर पहले ओएच का प्रयोग हुआ था तो ओएच खतम हो गया था अब फिर ओएच बना तो इस प्रका अंदर के OH के साथ कंबाइन करके H2O बनाता है और electron निकालता है मैंने कहा H2O बनाता है और electron निकालता है वही electron यहां से आगे जाता है अब इधर से जो electron आ रहा है वो इधर से आने वाले oxygen के साथ और अंदर रखे हुए water के साथ कंबाइन करके OH बना देता है, OH का फाइदा क्या हुआ, कुछ देर पहले तुमने OH का खपत किया था, तो OH की मातरा लगातार बरकरार रहता है, OH का मातरा गड़ बना नहीं होता, वो जितना पहले था उतना फिर बन जाएगा, तो इस परकार से लगातार इलेक्ट्रोनों का लेंदें चलता बस आप यहां से हाइडरोजन देते रहो, यहां से ऑक्सीजन देते रहो और बिजली बनता रहेगा, तो यह एक ऐसा बैटरी है, जिसमें जब तक आप इंधन डालते रहोगे, यह बैटरी कंटीन्यू काम करता है, तो यह बैटरी तब प्रयोग में लाते हैं, जब हमें कह बैटरी पर लगातार बिना अठके, लगातार बिना अठके बिजली उत्पन करना है, तो इस बैटरी का प्रयोग उन जगों पर किया जाता है, जहां पर बस इंधन डालते रहो और बैटरी काम करता रहेगा, इंधन डालते रहो बैटरी काम करता रहेगा, तो यह जो बैट है इसको इंधन सेल क्यों बहुत है बता कि बस इंधन डालते रहे है बिजली बनता रहे है अब इसका प्रयोग कहा हुआ थे मैं बता हुआ। बहुत को इसको इसको क्रीशाट लेंगे इसका है लिए निटिक तो साथ दिसंबर 1972 यह दिन था अपोलो मिशन का आपको पता ने बटा अमेरिका दोरा जो पहला अपोलो मिशन फ्लाइट जो चांद पे उतरा था उस समय वो जिस रॉकेट से वो गय थे उस रॉकेट में इसी फ्यूल सेल का यूज किया गया था ध्या सुनना यह जो फ्यूल सेल आप देख पा रहे हैं जो अपोलो सेटलाइट मिशन था अमेरिकी दोरा जो 1972 में किया गया था उस अपोलो मिशन में इसी सेल का प्रयोक किया गया था इस सेल में खास बात यह है बेटा कि बस आप इंधन डालते रहोगे तो बिना अठके हाई इफिसेंसी के साथ यह बैटरी आपको बिजली बनाके देगा और लगातार बनाके देगा इसमें बिजली लगातार बनता है बस इसमें आपको बस इंधन आपके पास होना चाहिए है तो बस लिखान देते रहेए क्योंकि देखो क्योंकि देखो एक बैटरी को ले जाना आसान नहीं था बैटरी को फिर चार्जिंग करना डार सब्सक्राइब करना अगर वजुँट किये समय वाल एक साधारन तो इस बैटरी में खास बात क्या है बैटा कि इंधन तो ले जाया जा सकता है ना तो हाइट्रोजन और ऑक्षिजन साथ में ले जाया गया और उसी के माध्यम से इलेक्ट्रिसिटी लगातार जनरेट हो रहा था तो अपोलो मिशन जो था उसमें इसी बैटरी का प्रयोग किया गया था और ये जो है ये लगातार बिजली बना के देने वाला सेल है अगर परिच्छा में आएगा तो बस आपको जो मैंने यहां पर बताया है बस आप जाए क किसने इलेक्टरां दान किया और कै expelled में किसने इलेक्टरां ग्रहन किया देखो आपने अब तो रहा yoketry जो है वह पूरा कंप्लीट करा दिया बर आपको याद इला दु बेटा इस इस चेप्टर में जितने टॉपिक हमको करने थे यह सारे टॉपिक मैंने कवर कर दिया कुछ चोटी मुड़ी चीजे अगर आपको पुस्तक में दिख गई तो परिशान मत हो ना इतना पढ़ने के बाद मुझे लगता है कि आप बहुत आसानी से कुछ चोटा मुड़ा चीज से रह भी गया होगा उसका आसानी से समझ लेंगे तो बेटा आज क्लास में हम इतना ही करते हैं अब सो मुआर को आप क्लास लगेगा उस दिन तयार रहेगा हम इस चैप्टर की निमेरिकल और एम से क्यूश करने वाले हैं तो उमीद करूंगा कि आप थोड़ा पढ़के आ टेकनिकल जो चीज़े थे वो नहीं हो पारे थे नोट्स पूरा रेडी हो गया है पर मैं आपको यह आसा दिलाता हूं कि आज शांता क्या फिर कल तक इस चैप्टर कर नोट्स आपको मिल जाएगा हमारे एप्लिकेशन के थुरू तो चिंता ना करें आपको नोट्स मिल जा रहेंगे तो चले फिर आज के क्लास में इतना ही करते हैं बटा तब तक पढ़ते रहें खुब पढ़िए अगर कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो